हाथ बांधे क्यों खड़े हो हादसों के सामने, हाथ बांधे क्यों खड़े हो हादसों के सामने, और हादसे भी कुछ नहीं है तुम्हारे हौसलों के सामने। समझ रहे हैं मेरी बात भैया? मैं आपका मेंटर, मैं आपका कोच हरिओम तिवारी, और आज हम सब न्यू लाइटियंस आपके लिए एक बहुत प्यारा सा session लेकर आए हैं, जो है आपका आज का bio topic test, all India test topic आप टेस्ट सीरीज T07। आज हम बायोलॉजी में दो चैप्टर्स जो है हमारे, cell the unit of life, digestion and absorption, इन दो चैप्टर्स का हम लोग रैपिड फायर रिवीजन करेंगे और साथ में प्रीवियस ईयर्स के आए हुए questions की प्रैक्टिस करेंगे। और फिर अपन लोग आज नून में, आफ्टरनून में बढ़िया से इन चैप्टर्स की धज्जियां उड़ाएंगे, है ना? बोलो भाई। तो आप सभी का स्वागत करता हूं मैं हाथ जोड़ करके। मैं हरिओम तिवारी, आपका, आपका दोस्त, आपका शुभचिंतक, और हमारे साथ साथ आपके, आपके लिए session में हमारे बहुत ही प्यारे से सर अविनाश सर और डॉक्टर मनीष सर और हमारे प्यारे संगम सर, ये सारे लोग आपको बहुत ही अच्छे से, बहुत ही मेहनत के साथ आज का रिवीजन कराएंगे, आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स बताएंगे, कुछ गुरुमंत्र देंगे जिससे आप हादसों के सामने हाथ बांध कर ना खड़े हो, है ना भाई? आपको ये neet exam जो है ना, इसके लिए आप हाथ बांध कर ना खड़े हो, आप अपने हौसलों से इसके साथ लड़िए, है ना? का चुप साध ही रहो बलवाना, है ना? और कौन सो काज कठिन जग माही, इस दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जो तुम्हारे लिए कठिन है। कौन सो काज कठिन जग माही, और जो नहीं होत तात तुम पाही, है ना? तुम्हारे, तुमसे कोई ऐसा काम नहीं है जो तुम नहीं कर सकते। तो उठ जाओ, जग जाओ और आज के इस प्यारे से एनर्जेटिक session के साथ जुड़ जाओ। अभी तक जितने बच्चे, जितने बच्चे हैं यहां पर, सारे बच्चों का एक, एक <clears throat> रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप इस लिंक को थोड़ा सा शेयर करिए, थोड़ा सा अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, है ना, इंस्टाग्राम पे लगाइए, ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को जो इसका बेनिफिट है वो मिल सके, है ना? ताकि हमारे जो सर कहते हैं ना, सवाई पढ़ाई सबके लिए है ना, तो हम सारे लोग जो मेहनत कर रहे हैं उसका बेनिफिट सारे बच्चे, हमारे भारत देश के सारे बच्चे उसका बेनिफिट उठा सकें। तो अपनी बात को मैं स्टार्ट करता हूं सर, और मेरी बात को ध्यान रखिएगा, का चुप साध ही रहो बलवाना, चुप नहीं बैठना है, है ना?
मेहनत करते रहना है। तो सर जी आज के इस प्यारे से session में आज का मेरा जो टॉपिक है cell the unit of life, बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है। हमारी 11th NCERT का 8th chapter है सर, और ये यूनिट नंबर थर्ड का जो 8th chapter, जो पहला चैप्टर है, इस चैप्टर को आज हम आपके सामने लेकर के आए हैं। कोशिश करेंगे कि आपको सारे के सारे जो आपके पॉइंट्स हैं वो क्लियर हो, आपके रिवीजन हो सके। इस मेहनत के साथ, इस जुनून के साथ हम यहां पर कोशिश करेंगे, हम किस्मत के बदले, हम किस्मत के लिए नहीं बैठेंगे, है ना, किस्मत के भरोसे नहीं बैठेंगे। समझ रहे ना सर मेरी बात को? सर जीत हासिल करनी हो तो काबिलियत बढ़ाओ, जीत हासिल करनी हो तो काबिलियत बढ़ाओ। काबिलियत बढ़ाएंगे आज हम लोग, है ना, और ज्यादा बढ़ाएंगे, क्योंकि भाई साहब किस्मत की रोटी तो कुत्तों को भी, कुत्तों को भी मिल जाती है, है कि नहीं भैया? तो हम, हम लोग इंसान है ना, किस्मत के बदौलत नहीं बैठेंगे, मेहनत करेंगे। तो आज के इस प्यारे session में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका दोस्त हरिओम तिवारी, और सर सभी लोगों को very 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 good morning. East और द वेस्ट, आप सभी लोग हैं वेस्ट। नारायण सेगर जी, भैया आशीष, आशीष बेटा, सभी लोगों को, सभी लोगों को वेरी गुड मॉर्निंग। चलिए इसी बात पे मैं आज आपके लिए आपके इस session की शुरुआत करता हूं। All boys and girls and my प्यारे प्यारे बच्चा लोगों, बताइए क्या आप तैयार हैं? तैयार हैं? Are you ready guys? Are you ready? क्या आज के इस session का पहला क्वेश्चन आपके लिए लाया जाए? बताइए जल्दी से, कम ऑन कम ऑन, जल्दी से मुझे रिस्पॉन्स करें। यस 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 यस, आपके बहुत प्यारे प्यारे मैसेज मिल रहे हैं। रेडी, ओके रेडी है आप, यस ओके सर। लेकिन सर प्रेजेंस बढ़ाइए, प्रेजेंस बढ़ाइए, I want to presence here, है ना sir? 1000 student within the 1 minute. ए जल्दी से, फास्ट, जल्दी से sir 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 Singh sir, हाँ singh sir करने वाले थे इस क्लास, इस session को हमारे सर singh sir करने वाले थे, बट सर को थोड़ा सा काम पड़ गया, इस वजह से हम उनके सहायक बनकर के यहां पर आए हम सारे लोग। और अगले session में सर आपको बिल्कुल मिलेंगे सर, बिल्कुल बेटा जी। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। लव यू आशीष मंडल बेटा, love you very much, love you very much, बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के इस session में मैं आपके लेकर आया हूं cell the unit of life. चलिए तो आज के क्वेश्चन का, आज के session का पहला क्वेश्चन आपके लिए, आप बताइए सर, पहला क्वेश्चन आपके लिए हम जो लेकर आए हैं आपका रिडक्शनलिस्ट बायोलॉजी क्या होता है? What is the reductionist biology? Reductionist biology क्या है, जल्दी से बताइए, जल्दी से इस session का पहला क्वेश्चन बताइए सर। सर रिडक्शनलिस्ट बायोलॉजी क्या है? What is reductionist biology sir, जल्दी से बताइए बच्चा लोगों, रिडक्शनलिस्ट बायोलॉजी क्या है बच्चा लोगों? जिस बायोलॉजी के जिस ब्रांच में हम फिजिक्स और केमिस्ट्री का इन्वॉल्वमेंट करें और उसकी हेल्प से हम बायोलॉजी की स्टडी करें, उसे हम कहते हैं रिडक्शनलिस्ट बायोलॉजी। बिल्कुल सही बात है, मोहम्मद साही, साही साहब ने बिल्कुल सही बताया, बिल्कुल वेरी गुड बेटा जी, I salute to you. Next question, प्यारा सा क्वेश्चन आपके लिए, बताइए बेटा जी, किसने, किसने कोलेजन का स्ट्रक्चर, कोलेजन प्रोटीन का स्ट्रक्चर और किसने प्रोटीन का सेकेंडरी स्ट्रक्चर, अल्फा हेलिक्स और बीटा प्लेटेड स्ट्रक्चर जो है उसकी खोज किसने की? वो कौन सा हमारा, हमारा पूर्वज है, हमारा जो हमारे देश का साइंटिस्ट है जिसने, जिसने इसको भैया क्या बात है भाई साहब, भाई साहब क्वेश्चन बाद में आया, आंसर पहले आ गया। यस, बिल्कुल सही बात है। जीएन रामचंद्रन साहब हैं हमारे, वो बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छा सा रिस्पॉन्स किया आपने, मैं बहुत ज्यादा खुश हूं आपकी इस बात से। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चा लोगों, अच्छा आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए बेटा जी, बताइए स्ट्रक्चरल फंडामेंटल यूनिट हमारा लिविंग और नॉन लिविंग के बीच बेसिक डिफरेंस किस चीज में है? बेसिक डिफरेंस, ऐसी कौन सी चीज है जो लिविंग के पास है और नॉन लिविंग के पास नहीं है? जल्दी से बताइए वो बेसिक चीज क्या है, डिफरेंस सेल। क्या बात है बेटा जी। चलिए बताइए इस दुनिया में वो पहला कौन सा साइंटिस्ट है जिसने लिविंग सेल देखा? लिविंग सेल, मैंने सेल नहीं बोला, मैंने कहा साइंटिस्ट का नाम बताइए जिसने पहली बार लिविंग सेल देखी। लिविंग सेल किसने देखी बेटा जी? हां जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए बच्चा लोगों, क्या बात है। यस बिल्कुल, हुसैन साहब का आंसर आ गया है, नारायण सेंगर का आ गया, नारायण भाई वेरी गुड, बिल्कुल सही बात है। आदित्य पटेल, अहमद विजय, बिल्कुल हुक नहीं है, गलत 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 गलत। आलिस आ, आशीष मंडल, आपका आंसर गलत हो गया, हुक नहीं है बेटा इसका, रॉबर्ट हुक इसके आंसर नहीं होंगे, इसका आंसर होगा बेटा Antonie van Leeuwenhoek. Antonie van Leeuwenhoek is the scientist who first see the, जिन्होंने सबसे पहले देखा पहली जिंदा सेल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए बच्चा लोगों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेगा मेरी बात बेटा जी। उस साइंटिस्ट का नाम बताइए जिसने पहली बार न्यूक्लियस खोजा, who discover the nucleus. Cell के अंदर जो केंद्रक है, केंद्रक की खोज बच्चा लोगों किसने करी, न्यूक्लियस की खोज किसने की, जल्दी से बताइए किसने न्यूक्लियस का खोज किया बेटा जी, जल्दी से बताइए, जल्दी से फास्ट फास्ट आंसर करिए, किसने न्यूक्लियस की खोज करी है बच्चा लोगों, न्यूक्लियस की खोज किसने की है? Robert Brown is the right answer. बहुत अच्छे, बहुत अच्छा आप रिस्पॉन्स कर रहे हैं, ऐसे ही रिस्पॉन्स करते रहिए। I clap for you, very good बेटा जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए बेटा जी, 18 मेरा क्वेश्चन है आपके लिए, आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चा लोगों, ध्यान से मेरी बात को सुनेगा। सर आप एक बात बता दीजिए, 18, 18 बेटा जी ध्यान से सुनेगा मेरी बात, 18, 1838 में वो साइंटिस्ट जो रहने वाला जर्मनी का था, रहने वाला जर्मनी का था और एक बॉटनिस्ट है जिन्होंने सेल, जिन्होंने बताया कि प्लांट, जिन्होंने बताया कि प्लांट बना होता है कोशिकाओं का, उस साइंटिस्ट का नाम बता दीजिए। Just write down that name of the scientist. बिल्कुल सही सही, क्या बात है, आंसर पहले ही दे देते हैं आप और हमारा दिल खुश हो जाता है आपकी इन बातों से ही, आपकी इन अदाओं से एकदम मन ग्लैड हो जाता है भाई साहब, गार्डन गार्डन हो जाता है। चलिए साइंटिस्ट का नाम है मैथ्यू स्लेडन और सारे बच्चा लोगों ने लगभग सही आंसर दिया है। Next question to all of you, please tell me बेटा जी, एक ईयर मैं यहां पर लिख रहा हूं, 1 ईयर, भैया ध्यान से देखिएगा, 1839, 1839 में एक साइंटिस्ट है जिसने बताया cell wall is the unique character of plant cell. Cell wall, cell wall is the unique character of plant cell. Scientist name जल्दी से, fast, come on, come on, quick fast. Scientist का नाम स्वान था। क्या बात है, वेरी गुड। क्या बताओ, क्या इन्होंने प्लाज्मा मेम्ब्रेन की डिस्कवरी करी कि नहीं करी? प्लाज्मा मेम्ब्रेन की डिस्कवरी इन्होंने की या नहीं करी, जल्दी से बताइए। प्लाज्मा मेम्ब्रेन खोजी इन्होंने, यस, बिल्कुल सही बात है। तो एक बात मुझे आप ये बता दीजिए, क्या सेल थ्योरी किसने दी? सेल थ्योरी, सेल थ्योरी किसने दी? जल्दी से बोलो भाई, सेल थ्योरी किसने प्रपोज करी? सेल थ्योरी प्लाज्मा में, बिल्कुल सही बात है। स्लैश सेल थ्योरी किसने दी बेटा जी? जल्दी से, जल्दी से। बोथ किसने? बोथ भैया, बोथ कौन है भैया? भैया भैया क्या बात है, स्लेडन एंड स्वान ने। चलिए बताइए, सेल हाइपोथेसिस किसने दी? सेल हाइपोथेसिस किसने दी? स्लेडन ने दी कि स्वान ने दी? जल्दी से बोलो, सेल हाइपोथेसिस किसने दी? I wait for your comment, जल्दी से बोलो भाई, किसने दिया है? किसने दिया है बेटा जी, किसने दिया है सेल हाइपोथेसिस? गलत है, मोहम्मद सादिक बोल रहे हैं रोडल्फ विर्चो, गलत है, नहीं, स्वान ने दी है, बिल्कुल सही बात है। देखो सेल थ्योरी दी थी किसने? स्वान साहब ने। Cell theory, sorry, cell theory दी थी रोडल्फ विर्चो, सेल थ्योरी दी है स्लेडन और स्वान ने, और सेल हाइपोथेसिस दी है हमारे स्वान साहब ने। मैं एक बार फिर से बोलता हूं sir, cell hypothesis, cell hypothesis जो है वो दी है स्वान ने, ठीक है सर, और जो हमारी सेल थ्योरी है वो दी है स्लेडन और स्वान ने मिलकर के। अच्छा, इन्होंने जो सेल थ्योरी दी थी स्लेडन और स्वान ने, वो किस बात को एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे? ये दोनों साइंटिस्ट किस बात को एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे? जस्ट टेल मी, जल्दी से बताओ भाई, ये किस बात को एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे? फास्ट, ये किस बात को एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे? जल्दी से बोलो भाई, come on come on quick fast, जल्दी से बोलो भाई, ये किस बात को एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे? जल्दी से बोलो, किस बात को, किस बात को एक्सप्लेन नहीं कर पाए? बिल्कुल, कैसे बनती है एक सेल से नई सेल? क्या बात है बच्चा लोगों। Next question to all of you, ऐसे ही पार्टिसिपेट करिए, अच्छा लगता है जब आप, आप क्विकली रिस्पॉन्स करते हैं सर। चलिए नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन, एक बात बताइए बच्चा लोगों, फिर ये किसने बताया ओमनी सल्ला और ई सल्ला? उस साइंटिस्ट का नाम क्या है? ओमनी सल्ला और ई सल्ला। New cell arise from pre-existing cell. New cell arise from pre-existing cell. कौन बोला, कौन बोला, कौन बोला, कौन बोला? जल्दी बोलना भाई, कौन बोला? बिल्कुल सही है, क्या बात है, very good, very good, well done बेटा जी। कौन था? Rudolf Virchow is the right answer. अच्छा एक बात बता दो, इन्होंने जो बताया कि इस ओमनी सल्ला और ई सल्ला, ये किस ईयर में बताया? ईयर बताओ जल्दी से, ऑप्शन दे देता हूं मैं, ऑप्शन दे देता हूं, 1838, 1839। बेटा जी ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा बेटा जी, थर्ड ऑप्शन आपके पास है 1855, फोर्थ ऑप्शन है आपके पास बेटा जी 1890। चलिए बताइए आंसर क्या होगा, व्हाट इज द आंसर, जल्दी से, किस ईयर में बताया, किस ईयर में, किस ईयर में, वाह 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 क्या बात है, very good, I salute to all of you. Answer is 1855 is the right answer, 1855 is the right answer. बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे, हमारी एनसीईआरटी का एक एक पॉइंट कवर होगा, डोंट वरी। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सर। सर जी ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। तो सेल थ्योरी जो आई, modified cell theory, modified cell theory किसने किया, सेल थ्योरी को मॉडिफाई किसने किया, just name that scientist. Modify किसने किया सेल थ्योरी को, सेल थ्योरी को मॉडिफाई किसने किया, Rudolf Virchow, Shashank Trivedi, Shashank Trivedi very good morning, Rudolf Virchow, Shivam, Shivam Chaurasia ji, Aman Srivastava ji, Priya दीदी, सभी का बहुत बहुत स्वागत है जो अभी अभी ज्वाइन किए हैं, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जल्दी से आइए, चलिए सेशन को कंटिन्यू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। एक, चलो भाई देखो भाई, अपनी नींद को भगा दो, उठ जाओ भाई साहब, है ना, और चाय की चुस्कियों के साथ मेरे क्वेश्चंस का आंसर देते जाइए, है ना, मजा आ जाएगा। आज के पेपर को फाड़ के रख देना है। अब फाड़ने का मतलब ये नहीं भाई, कहने का मतलब है भैया आउट ऑफ 100, आउट ऑफ 100 आपको क्वेश्चंस करने भाई साहब, पूरा 100% पेपर करना है। चलिए अगले, अगला क्वेश्चन बताइए बेटा जी, प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल, ये जो नामकरण किया गया है कि आपकी ये एक सेल प्रोकैरियोटिक है और एक यूकैरियोटिक है, ये किस बेसिस पे कैटेगराइज किया गया, मेन बेसिस इसका क्या है, what is the main basis, basic क्या है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक के बीच क्या डिफरेंस है, किस बेसिस पे नामकरण किया गया, जल्दी से बोलो भाई। Nuclear membrane, yes nucleus, Shashank Trivedi very good, बिल्कुल बिल्कुल रहमान बेटा बिल्कुल सही है, जानकी गौतम, महादेव के भक्त भैया शिवजी, बिल्कुल सही बात है, क्या बात है। चलिए भाई साहब ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, एकदम सही कह रहे हैं सर, जिनके पास, जिनके न्यूक्लियस के पास न्यूक्लियर एनवेलप है वो आपके यूकैरियोटिक, और जिनके पास नहीं है वो प्रोकैरियोटिक। सर प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में ध्यान से मेरी बात को सुनना, कहीं मत जाना प्लीज, मेरी बात ध्यान से सुनना please, please stay attention, please मेरी बात को ध्यान से सुनो बेटा जी। एक बात बताइए, मेरी बात ध्यान से सुनेगा, मैं ये कह रहा हूं यार भैया जी कि तुम्हारा जो प्रोकैरियोटिक सेल है उसका यूनिक कैरेक्टर क्या है, वो यूनिक कैरेक्टर जो यूकैरियोट में नहीं है प्रोकैरियोट का है, जो प्रोकैरियोट का एक कैरेक्टर है जो यूकैरियोट में नहीं है। जल्दी से बोलिए भाई, characteristic feature, characteristic feature, very good, 147, 147 हो गया, जल्दी से व्यू बढ़ाना है भाई साहब। और अभी तक जिन्होंने लाइक नहीं किया लाइक करिए सर, और जिन्होंने जल्दी से भैया, और जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया वो शेयर करेंगे। मीसोसोम्स कह रहे हैं, सेल वॉल कह रहे हैं, नहीं सेल वॉल नहीं होगा, mesosome is the right answer, mesosome. Shivam, Shivam बेटा, शिवम चौरसिया ऑफिशियल का राइट आंसर है, क्या बात है साहब, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। Mesosome is the characteristic feature of prokaryotic cell, और मैं इस बात से बहुत ज्यादा खुश हूं कि आप सारे लोग बहुत अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं। चलिए, और ये हमें एनर्जी देता है। आगे बढ़ते बेटा जी, आगे का नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे हम डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा sir, membrane bound organelles, membrane bound जो ऑर्गेनल्स है बेटा जी ध्यान दीजिएगा, जो मेम्ब्रेन बॉन्ड ऑर्गेनल्स हैं वो प्रोकैरियोट्स में कि यूकैरियोट में, जल्दी से बताइए।
मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स किसमें होंगे, प्रोकैरियोट्स में होंगे कि यूकैरियोट में? Fast come on, eukaryote is the right answer. चलिए भैया प्रेजेंस बढ़ानी है, घटानी नहीं है, है ना, ऐसे जल लगे रहना। चलिए आगे बढ़ते बेटा जी, चलिए fast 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 fast, come on come on. चलिए अच्छा एक बात बता दिए बेटा जी, एक बात बता दिए, राइबोसोम, राइबोसोम आपकी यूकैरियोटिक सेल में सेवेंटी एस होता है कि एट्टी एस होता है? जो यूकैरियोटिक सेल है बेटा जी ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, जो हमारी यूकैरियोटिक सेल है, हमारी जो यूकैरियोटिक सेल है उसमें राइबोसोम सेवेंटी एस है कि एट्टी एस है? जल्दी से बोलो भाई, सेवेंटी एस और एट्टी एस, इनमें से कौन सा है? इनमें से कौन सा है? सेवेंटी एस है कि एट्टी एस है? यूकैरियोटिक सेल में सेवेंटी एस की एट्टी एस, जल्दी से बोलो भाई, सेवेंटी एस की एट्टी एस दोनों होता है। क्या बात है भाई साहब, साइटोप्लाज्म में एट्टी एस और माइटोकॉन्ड्रिया प्लास्टिड में कैसा होता है? सेवेंटी एस, यस, यही है राइट चॉइस बेबे, बिल्कुल सही बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए बेटा जी, हमारे पास जो यूकैरियोटिक सेल या कोई भी सेल है, सेल ध्यान दीजिएगा बेटा, हमारे पास जो सेल्स है उनको हम फंक्शन के बेसिस पे वेरिएशन उनमें मिलता है कि शेप के बेसिस पे मिलता है कि साइज के बेसिस पे? जल्दी से बताइए। हमारी जो सेल्स है उनमें जो रेंज है, एक रेंज शेप के बेसिस से मिलती है कि साइज के बेसिस से मिलती है कि भैया एक्टिविटी के बेसिस पे, किस बेसिस पे सेल्स में रेंज मिलती है? सबके बेसिस से मिलती है। क्या बात है। तो इसी बात पे मुझे एक बात बता दिए, स्मॉलेस्ट नोन सेल जो माइकोप्लाज्मा है, स्मॉलेस्ट जो नोन सेल है कौन है? माइकोप्लाज्मा। इसका भाई साहब बता दीजिए कितना है, कितना है साइज इसका, जल्दी से बताइए, इसका लेंथ कितना है? माइकोप्लाज्मा का length write down, write down करो बेटा जी। और भैया मोहम्मद साहिद, मोहम्मद साहिद बेटा आपने सबसे पहले आंसर दिया, come on, very good, I clap for you, I clap for you, very good बेटा जी। पॉइंट थ्री, क्या बात है, आंसर आ गया point three micrometer, point three micrometer is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए बेटा जी, बैक्टीरिया, बैक्टीरिया बेटा जी, बैक्टीरिया, बैक्टीरिया बताइए, बैक्टीरिया का, बैक्टीरिया का लेंथ बताइए, जल्दी से बताइए, बैक्टीरिया का, बैक्टीरिया का कितना होगा? क्या बात है, जल्दी से मैं, मैं देख रहा हूं, एक क्या बात है, नारायण सेंगर जीत गया भाई, नारायण सेंगर जीत गए इस बार, इस बार नारायण भाई जीत गए, नारायण साई सबसे पहले नारायण ने आंसर दिया, और सारे लोग देखे क्या दे रहे हैं, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, राइट आंसर आ रहा है, राइट आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही सही, क्या बात है भैया, three two, three to five micrometre right, right answer. Next question, next question, ए जल्दी से देखो, जल्दी से देखो, बताओ largest cell, largest, largest cell कौन सी है, लार्जेस्ट सेल कौन है, जल्दी से, ostrich egg is the right answer, ostrich egg is the right answer. चलिए बताएं, ह्यूमन आरबीसी, ह्यूमन आरबीसी जो बाइकॉनकेव होती है, कैसी होती है? बाइकॉनकेव, मैच्योर ह्यूमन आरबीसी जो डिवाइड ऑफ न्यूक्लियस होती है, इसका डायमीटर जल्दी से बोलो भाई, इसमें ह्यूमन आरबीसी बोलो जल्दी से, जल्दी से डायमीटर बोलो इसका, जल्दी से diameter, I want answer, I want answer, वाह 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 वाह, क्या बात है, ए पॉइंट सेवन जो बोल रहे ना, कूटेंगे अभी फोन में घुस के घूसा मार रहे बता रहे हैं हम, हाँ गलत बात है भाई, हाँ बहुत कूटेंगे, गलत बात है, ये बहुत ही गलत बात है, पॉइंट सेवन नहीं, seven micrometer, seven micrometer is the right answer, yes यस, जागो जाओ यार, सोना नहीं है, उठो, चलो उठो उठो उठो, जल्दी ब्रश करते जाओ, ब्रश कर लो भाई, हाँ कर लो कर लो, हाँ हाँ गलत बात है, चलो जल्दी साफ सुथरे होकर पढ़ो, पढ़ाई करो। हाँ या इशिता शुक्ला, इस इशिता शुक्ला क्यों रो रही बिटिया, कोई दिक्कत? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए एक बात बता दीजिए बेटा जी, typical eukaryotic cell, typical eukaryotic cell, जल्दी से बोलो भाई, typical eukaryotic cell, come on quick fast, typical eukaryotic cell, a typical eukaryotic cell, क्या बात है। नितिन राजपूत ने सबसे पहले आंसर दिया, पांच बजे का उठा हूं, अरे क्या बात है महादेव शिव जी, अरे ठीक है आपके लिए नहीं, जो अभी अभी उठे सर उसके लिए, चलिए चलिए बहुत आप आपके लिए नहीं बोला सर, चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। कितना है? Ten to ten to twenty micrometer, ten to ten to twenty, अरे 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 ten to twenty micrometer is right answer, बिल्कुल सही बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, next typical bacteria, typical bacteria आपके एनसीईआरटी अकॉर्डिंग में क्वेश्चन पूछ रहा हूं sir, typical bacteria, typical bacteria कितना होगा? One to two micrometer, one to two micrometer is the right answer, बिल्कुल सही बात है। चल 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 भाई, ए next question, next question, next question, चलो बताओ वायरस, ए वायरस बोलो भाई, वायरस, वायरस का वायरस, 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 वायरस बोलो भाई, वायरस, वायरस ए वन टू टू कौन बोला है? गलत बात है। नितिन राजपूत का आंसर आ गया, नितिन भाई, नारायण सेगर, उषा, उषा, अविनाश, अनु, अंशिका, यस यस, अनन्या, चलिए चलिए चलिए, वेरी गुड बेटा। जो वायरस है हमारा, अगर हम वायरस के साइज की बात करते हैं तो point G, point zero two two, two two point two micrometer होता है, बिल्कुल सही बात है सर। और भैया अगर हम पीपीएलओ की बात करें, किसकी बात करें? पीपीएलओ बोलो, जल्दी से बोलो, पीपीएलओ, प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, जल्दी से बोलो भाई। Point one micrometer, point one micrometer is right answer, point one micrometer is right answer, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, point one micrometer is right answer. चलिए next question, next question to all of you. चलिए जल्दी से देखिए, ए बच्चा लोगों जल्दी से देखो, fast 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 fast, जल्दी से देखो। अगर, अगर हम बात करें प्रोकैरियोटिक सेल की, तो प्रोकैरियोटिक सेल शेप के बेसिस पर कितने टाइप है, जल्दी से बोलो। शेप के बेसिस पर प्रोकैरियोटिक सेल का टाइप कितना है? How many? Monika, Monika दीदी जल्दी से बताओ। बिल्कुल अंशिका का आंसर आ गया, अंशिका वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, वेरी गुड अंशिका, क्या बात है। फोर टाइप की, चलिए बताइए, ऐसा, ऐसा बैक्टीरिया, ऐसा प्रोकैरियोटिक सेल जो बेटा स्फेरिकल होता है, बताइए स्फेरिकल का शेप, स्फेरिकल शेप की जो होगा उसका नाम क्या है? स्फेरिकल का जल्दी से बोलो, स्फेरिकल बोलो, स्फेरिकल, स्फेरिकल बोलो, स्फेरिकल, स्फेरिकल बोलो, कोकस, बिल्कुल सही बात है। चलिए बताइए, चलिए बताइए, चलिए बताइए, स्फेरिकल। अच्छा बताइए rod shape, rod shape, rod shape का बताइए, रॉड शेप का, रॉड शेप, रॉड शेप देखिए कौन सबसे पहले देता है, रॉड शेप, रॉड शेप कौन होगा? Rod shape, rod shape bacillus, बिल्कुल सही बात है, rod shape, rod shape bacillus. अच्छा बताइए comma shape, comma shape, comma shape, comma shape, comma shape, comma shape, comma shape क्या है, जल्दी से बोलो, कॉमा शेप बोलो बेटा, कॉमा शेप, Vibrio, Vibrio is the right answer. अच्छा बताइए, spiral shape, spiral shape, spiral shape, spiral shape बेटा जी, स्पाइरल शेप बेटा जी, स्पाइरल शेप जल्दी से बोलो भाई, जल्दी से बोलो, स्पाइरल शेप क्या होगा, जल्दी से बोलो बेटा, स्पाइरल शेप बोलो बेटा जल्दी से, spiral shape fast, spiral shape बताओ भैया। अगर कुछ लोग अपनी जिंदगी में इसलिए बैठे हैं ना कि उन्हें, उन्हें अगर आप इंसान को, उस इंसान को ढूंढ रहे हैं जो आपकी जिंदगी बदल दे, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, अगर आप उस इंसान की तलाश कर रहे हैं जो आपकी जिंदगी बदल दे, तो सबसे पहले एक काम करिए, आप आईने को देख लीजिए। यही वो इंसान है जो तुम्हारी जिंदगी बदल सकता है, यह इंसान नहीं बदल सकता, समझ रहे हैं? मां बाप नहीं बदल सकते, आप, आपकी वो केवल हेल्प कर सकते हैं। आपका, आपको अपनी जिंदगी अगर बदलनी है तो वो केवल सिर्फ आप हैं, केवल खुद तुम हो जो अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हो, बस ओनली यू। समझो ना मेरी बात, मेरी बात समझिएगा सर, मैं क्या कह रहा हूं, समझे भैया, भैया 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 भैया। तो भैया आगे बढ़ते हैं। मैंने आते आते बोला था हाथ बांधे क्यों खड़े हो हादसों के आगे, भैया हाथ बांधे क्यों खड़े हो हादसों के आगे, समझ रहे हो ना, हादसे कुछ भी नहीं है हौसलों के आगे। हौसले तुम्हारे जो है ना वो उन वो हादसों को मिटा देंगे, हमारे हौसले बुलंद होने चाहिए। चलिए भैया आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, हौसले बुलंद रखना है भाई साहब। इधर देखो बेटा जी, फास्ट क्विक फास्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए। अच्छा एक बात बता दीजिए, हमारी जो प्रोकैरियोटिक सेल होती है, जो हमारी प्रोकैरियोटिक सेल है, उसका जो, उसका जो क्रोमोसोमल डीएनए है वो नेकेड होता है, लेकिन जो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए है ना सर, जो सेल्फ रेप्लिकेटिंग होता है, इस डीएनए का नाम क्या है? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए जो यहां पर है, जो एक्स्ट्रा है, जो एक्स्ट्रा है वो क्या है? जल्दी से बोलो, जल्दी बताइए, जल्दी से द्विवेदी साहब, जल्दी से बताइए द्विवेदी साहब। Come on come on come on, plasmid, very good, plasmid is the right answer. चलिए एक बात बताइए, प्रोकैरियोटिक सेल, बेटा जी जल्दी से बोलेगा भैया, प्रोकैरियोटिक सेल, प्रोकैरियोटिक सेल में सेल एनवेलप कितने होते हैं? How many cell envelope in the prokaryotic cell? जल्दी से fast, come on quick fast, come on quick fast. Prokaryotic cell के पास सेल एनवेलप कितने? आई वांट आंसर, जल्दी से बोलो भाई। प्रोकैरियोटिक सेल में, प्रोकैरियोटिक सेल में बेटा जी कितने होते हैं cell envelope? Fast fast fast, देखिए जल्दी से बोलो भाई, जल्दी से बोलो मेरे बच्चों, मेरे बच्चों जल्दी से बोलो बेटा लोगों, कितने सेल एनवेलप हैं? तीन है, क्या बात है। चलिए सबसे बाहर का ग्लाइकोकैलिक्स, सबसे बाहर का ग्लाइकोकैलिक्स, और बेटा जी जो सबसे बाहर ग्लाइकोकैलिक्स है वो कितने टाइप का हो सकता है, जल्दी से बताइए। जो सबसे बाहर की तरफ सेल एनवेलप है जिसका नाम है ग्लाइकोकैलिक्स, क्या नाम है बेटा? सबसे बाहर जो सेल एनवेलप है इसका नाम क्या है? इसका नाम है ग्लाइको ग्लाइकोकैलिक्स। और हमें एक बात बताइए, जो ग्लाइकोकैलिक्स है, ये जो ग्लाइकोकैलिक्स है कितने टाइप का होता है? How many type? Two type is the very good. एक तो स्लिमी हो सकता है और एक कैप्सुलेटेड हो सकता है। Slimy and capsulated, very good बेटा जी, slimy and capsulated is the right answer, very good very good, done. चलिए और बेटा जी जो सेकंड लेयर है, सेकंड लेयर का नाम क्या है? What is the name of second layer? जल्दी से बोलिए, फास्ट कमाल, बहुत बहुत तेजी से रिस्पॉन्स करिए प्लीज, मैं हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे, जल्दी से बताइए क्या होगा sir? Cell wall is the right answer. क्या बात है, क्या बात है, cell wall is the right answer. और बेटा जी एक बात बताइए, इस सेल वॉल के फंक्शन राइट डाउन करो, इस सेल वॉल के फंक्शन मुझे चाहिए अभी का अभी, मुझे आपके कमेंट बॉक्स में इस सेल वॉल के फंक्शन चाहिए, जल्दी से बोलो इस सेल वॉल के फंक्शन, जल्दी से बोलो सेल वॉल के फंक्शन। सेल वॉल रिजिड होती है वो तो उसका करेक्टर हो गया, सेल वॉल डेड होती है ये उसका करेक्टर हो गया। मैं कह रहा हूं सेल वॉल का फंक्शन क्या है, सेल वॉल का क्या यूज है बैक्टीरिया के अंदर? बिल्कुल शेप देती है, प्रोटेक्शन देती है, कोलैप्सिंग से बचाती है, बस्टिंग से बचाती है। यस यस यस, क्लियर आया कि नहीं आया? चलिए इनर मोस्ट लेयर, कौन सी लेयर बोली मैंने? इनर मोस्ट लेयर। बताइए इनर मोस्ट लेयर जो बनाती है ट्यूब लाइक, कैसी बनाती है? ट्यूब लाइक, लेमिला लाइक, कैसा? Lamella like, vesicle like structure. इस इनर मोस्ट लेयर का नाम क्या है? इस इनर मोस्ट लेयर का नाम बोलो जल्दी से बोलो भाई। ये जो थर्ड लेयर इनर मोस्ट, इसका नाम क्या है? इसका नाम है सेल मेम्ब्रेन। भैया रहमान साहब सबसे पहले आंसर कर रहे हैं, क्या बात है साहब, क्या नाम होगा इसका? इसका नाम होगा मेरे बच्चों क्या होगा? प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन सेलेक्टिवली परमेबल की semi permeable? Just write down, page number 128 पे दिया गया है, पेज नंबर 128 पे दिया गया है भाई साहब, लास्ट पैराग्राफ लास्ट लाइन, और फिर पेज नंबर 29 पे बताइए कितने आपकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये कैसी है? सेलेक्टिवली परमेबल है। जितने लोगों ने शिवम चौरसिया सेमी बता रहे हैं, सेमी बता रहे हैं, और जितने लोग सेमी बता रहे हैं हम आकर के फोन में कूट देंगे, फोन में घुस के कूटेंगे ऐसे करके, समझे? सेमी नहीं है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसी है? सेलेक्टिवली परमेबल है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसी है? सेलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन होती है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसी होती है सीता शुक्ला? सेलेक्टिवली परमेबल होती है मेरे बच्चों। चलिए, और इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के काम है cell wall formation, daughter cell distribution, आपका DNA replication, respiration, secretion, and increase the surface area of the plasma membrane, and इसकी वजह से बढ़ता है एंजाइमेटिक कंटेंट बढ़ता है। आप मेरी बात पे ध्यान से सुनेगा, अगर इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो मीसोसोम्स बना रही है, बताइए इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे अगर क्लोरोफिल्स पाए गए तो उस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? उस स्ट्रक्चर का नाम क्या है? मैं देख रहा हूं, मैं आपका कमेंट देख रहा हूं, बताइए। गौरव सिंह, गौरव सिंह, अंशिका, अविनाश पटेल, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं भाई साहब।
अविनाश पटेल साहब ने एकदम सही बताया, chromatophore is the right answer. और ये क्रोमैटोफोर्स कहां पाए जाएंगे? साइनोबैक्टीरिया में पाए जाएंगे बेटा जी। कहां पाए जाएंगे? Cyanobacteria is the right answer, cyanobacteria is the right answer. Yes, बहुत अच्छे, क्या बात है, आप, आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए पेज नंबर, पेज नंबर 129 से है मेरा आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन। बताइएगा जो फ्लैजिला है प्रोकैरियोटिक सेल का, flagella of cell, flagella of prokaryotic cell, ध्यान दीजिएगा, फ्लैजिला ऑफ जो प्रोकैरियोटिक सेल है बेटा जी, बताइए सेल मेम्ब्रेन का, सेल मेम्ब्रेन का मॉडिफिकेशन है कि सेल वॉल का मॉडिफिकेशन है? जल्दी से बताइए, सेल मेम्ब्रेन का मॉडिफिकेशन कि सेल वॉल का? जल्दी से बताइए, सेल मेम्ब्रेन का मॉडिफिकेशन है कि सेल वॉल का? सेल वॉल का है, बिल्कुल। अविनाश कटियार जी का आंसर आ गया, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, आपकी जो, आपकी जो यूकैरियोटिक सेल है उसमें जो फ्लैजिला है वो किसका मॉडिफिकेशन है? सेल वॉल का है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन का है? यूकैरियोटिक सेल में, यूकैरियोटिक सेल में फ्लैजिला किसका मॉडिफिकेशन है? जल्दी से बताइए किसका एक्सटेंशन है यूकैरियोटिक सेल में? बिल्कुल सही बात है, विशाल, विशाल कुछ भैया बता रहे हैं सेल मेम्ब्रेन, और cell membrane is the right answer. बहुत अच्छे बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, जल्दी से बताइएगा मेरी बात को। बताइए पिलाई और फिम्ब्री, पिलाई और फिम्ब्री जो पाई जाती हैं इनका फंक्शन, पिलाई और फिम्ब्री का फंक्शन लोकोमोशन होता है कि सरफेस से अटैच होना होता है? जल्दी से बताइए पिलाई और फिम्ब्री का फंक्शन क्या है? जल्दी से बोलो बेटा, पिलाई और फिम्ब्री का फंक्शन क्या है? सरफेस से अटैच होना या लोकोमोशन होना? बिल्कुल सही बात है, अटैचमेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, बताइए जो हमारी, हमारी जो प्रोकैरियोटिक सेल होती है, हमारी जो प्रोकैरियोटिक सेल होती है उसमें जो 70 एस राइबोसोम पाया जाता है, इस 70 एस राइबोसोम का लेंथ कितना है? जल्दी से बताइए लेंथ कितना है 70 एस राइबोसोम का? इस 70 एस राइबोसोम का लेंथ बताइए, साइज बताइए, साइज बताइए, साइज, साइज क्या है इसका? साइज बोलो बेटा, साइज बोलो बेटा, साइज बोलो। 15 से 20 nanometre, 15 to 20 nanometre the size of the size होता है किसका? प्रोकैरियोटिक सेल के राइबोसोम का। बिल्कुल सही बात है। अच्छा एक बात बताइए, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, जब प्रोकैरियोटिक सेल में एमआरएनए बनता है, क्या बनता है? एमआरएनए बनता है बेटा जी, क्या बनता है? एमआरएनए। जब प्रोकैरियोटिक सेल में एमआरएनए बन गया, ये क्या बन गया बेटा? एमआरएनए। तो एमआरएनए से बननी है प्रोटीन। तो यहां पर जो राइबोसोम है, राइबोसोम की स्मॉलर सबयूनिट पहले आकर के इससे बाइंड होगी और फिर लार्जर सबयूनिट यहां पर बाइंड होगी। तो बताओ लार्जर सबयूनिट और स्मॉलर सबयूनिट जब बाइंड होगी तो यहां पर आकर के और भी बहुत सारे राइबोसोम बाइंड हो जाएंगे, और यहां पर ये जो स्ट्रक्चर बनता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं, या फिर इसको हम लोग पॉलीराइबोसोम बोलते हैं। बोलो क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? पॉलीराइबोसोम की रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, पॉलीराइबोसोम। और पॉलीराइबोसोम जो होता है बेटा जी, ये क्या होता है? ये पॉलीराइबोसोम जो होता है ये ट्रांसलेशन का यूनिट है। किसमें बताओ? पॉलीराइबोसोम प्रोकैरियोट में कि यूकैरियोट में? बताइए, पॉलीराइबोसोम प्रोकैरियोट में कि यूकैरियोट में? जल्दी से बोलो भाई, पॉलीराइबोसोम प्रोकैरियोट में बेटा जी कि यूकैरियोट में? जल्दी से बोलो भाई।
पॉलीराइबोसोम का है प्रोकैरियोट में, वेरी गुड। अच्छा एक बात बता दीजिए, इंक्लूजन बॉडीज, इंक्लूजन बॉडीज जो प्रोकैरियोट में वो कितनी है और उनका नाम बता दीजिए। How many numbers and name, how many numbers and name, मुझे दोनों चीजें चाहिए। इंक्लूजन बॉडीज का नंबर और उनका नेम, इंक्लूजन बॉडीज का नंबर और उनका नेम। क्यों चक रहे हो भैया, सो क्यों रहे हो, जल्दी से बोलो भाई। भैया इंक्लूजन बॉडीज का नंबर बताइए और उनका नेम बताइए, जल्दी से बोलो भाई। इंक्लूजन बॉडीज का नंबर है नेम, फास्ट फास्ट फास्ट। बिल्कुल विदु बेटा ने सबसे पहले बताया, क्या बात है भैया, बिल्कुल सही बात है। चलिए अच्छा एक बात सुनेगा सर, जो हमारी यूकैरियोटिक सेल है, यूकैरियोटिक सेल बताइए कितने कितने किंगडम है जिनमें यूकैरियोटिक सेल है? अकॉर्डिंग टू विटेकर फाइव किंगडम है, और उन फाइव किंगडम में से Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia में इनमें से किसमें यूकैरियोटिक सेल है? कितने हैं सर? चार हैं। बिल्कुल सही बात है, जिन्होंने तीन बोला है बहुत गंदी बात है, बहुत गलत बात है भाई साहब। चार है, कौन कौन सा? प्रोटिस्ट, मोनेरा को छोड़कर सब में क्या है? Eukaryotic. Protista unicellular eukaryote, Fungi, Plantae, Animalia multicellular eukaryote होते हैं। और यूकैरियोटिक सेल जो यहां पर हम पढ़ रहे हैं वो प्लांट और एनिमल की पढ़ रहे हैं, और जो प्लांट सेल होती है उसके पास पाई जाती है सेल वॉल, प्लास्टिड और लार्ज सेंटर वैल्यू वैक्यूल, जो नहीं पाया जाता है किसमें? एनिमल सेल के पास। और एनिमल सेल के पास सेंट्रियोल पाया जाता है जो कि प्लांट सेल के पास पाया नहीं जाता है। बहुत अच्छे, चलिए नेक्स्ट बेटा आपसे हमारा जो क्वेश्चन है सेल मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन जो प्रोकैरियोट और यूकैरियोट दोनों में पाई जाती है, बताइए सेल मेम्ब्रेन में जो मेजर कंपोनेंट है वो क्या है? लिपिड है कि प्रोटीन? लिपिड की बनी कि प्रोटीन की? थैंक यू मंडल साहब, लव फ्रॉम द बंगाल। अरे क्या बात है साहब, आशीष भाई बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपके बहुत सारे इतने सारे प्यार के लिए हम बहुत बहुत आभारी हैं। चलिए चलिए लिपिड, लिपिड और प्रोटीन ये दो मेन कंपोनेंट हैं हमारे, बट लिपिड बाई लेयर होती है। अब बताइए लिपिड कौन सा लिपिड, यहां पर प्लाज्मा मेम्ब्रेन में बेसिकली कौन सा लिपिड, स्फिंगोलिपिड यूज होता है कि फास्फोलिपिड यूज होता है? जल्दी से बताइए। जो हमारी सेल मेम्ब्रेन है इसमें मेजर लिपिड कौन सा है, इसमें लेबर मेजर लिपिड कौन है, स्फिंगोलिपिड कि फास्फोलिपिड? जल्दी से बोलो भाई, फास्फोलिपिड्स, क्या बात है। अच्छा जो लिपिड बाई लेयर है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की जो लिपिड बाई लेयर होती है भैया, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो हमारी लिपिड बाई लेयर होती है, इसमें जो लिपिड मॉइटी है, इसमें जो हेड रीजन है, जो हेड रीजन है वो पेरीफेरी पे होता है, ये पेरीफेरी पे होते हैं लिपिड मॉइटी के हेड रीजन कि भैया आपके सेंटर साइड में होता है, बीच में होता है कि पेरीफेरी पे होता है? जल्दी से बताओ भाई, पेरीफेरी पे के आउटसाइड होता है। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल मास्टर साहब, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही कहा आपने। अच्छा ध्यान से सुनेगा। और बेटा जी अगर हम बात करें आरबीसी की, बताइए आरबीसी, आरबीसी जिसे बोलते हैं इरेथ्रोसाइट, इरेथ्रोसाइट जो प्ला की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी, इरेथ्रोसाइट की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी, बताइए इस इरेथ्रोसाइट की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में आपका जो लिपिड कंटेंट है वो कितना परसेंट है? बताइए इरेथ्रोसाइट की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में लिपिड कंटेंट कितना सा है, कितना परसेंट है? मोनिका दीदी जल्दी से बताओ।
लिपिड कंटेंट कितना है? जल्दी से बोलो भाई, लिपिड कंटेंट इसमें कितना, जल्दी से बोलो बेटा, लिपिड कंटेंट कितना होता है? Lipid content it 40%, very good बेटा जी। और बताइए प्रोटीन कंटेंट कितना परसेंट है? प्रोटीन कंटेंट कितना परसेंट है? जल्दी से बोलो भाई, प्रोटीन कंटेंट कितना परसेंट है बेटा जी? जल्दी से बोलो, प्रोटीन कंटेंट कितना परसेंट है? प्रोटीन कंटेंट कितना परसेंट है? जल्दी से बोलो भाई, प्रोटीन कंटेंट, ए जल्दी बोलो, प्रोटीन कंटेंट कितना परसेंट? फास्ट फास्ट फास्ट, 52%, बहुत अच्छे। चलिए एक बात बता दिए बेटा जी, आपका 1972 में, नाइनटीन, 1972 में, 1972 में जो सेंगर और निकोलसन साहब ने एक मॉडल दिया था प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, उसका नाम क्या है? उस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के मॉडल का नाम क्या है? जल्दी से बोलो भाई, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के उस मॉडल का नाम क्या है? जल्दी से बोलो बेटा जी, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के उस मॉडल का नाम क्या है? Fluid mosaic model is the right answer, very good very good very good. और ये जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है बेटा, अब एक बात बता दिए, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो लिपिड बाइलेयर है, इसमें जो प्रोटीन कंटेंट है, ये प्रोटीन कितने टाइप का होता है बताइए? How many type of protein, how many type of protein present in the, in the plasma membrane, जल्दी से बताइए फास्ट। दो टाइप की है, एक है पेरिफेरल और एक है इंटीग्रल। अब बताइए इंटीग्रल प्रोटीन पेज नंबर 131 लास्ट लाइन में दिया गया है, बताइए इंटीग्रल प्रोटीन कितने टाइप की, how many type of integral protein. Can you enjoy this session? क्या आपको मजा आ रहा है, आपको कुछ खराब लग रहा है, आपको इसमें कुछ अमेंडमेंट चाहिए, कोई दिक्कत है, वो सारी बातें आप बिल्कुल बताइए कमेंट बॉक्स में, मैं उसको उसके अंदर अमेंडमेंट करूंगा और वो सारी दिक्कतों को दूर करने की कोशिश करूंगा। आप जल्दी से इस बात को बताइए सर, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है जल्दी से बताइए, जल्दी से जल्दी से, fast fast fast, I see your message. चलिए नहीं हो रहा है तो बेटा जी एक काम करिए, लाइक करिए, कमेंट करते रहिएगा। जब कमेंट करिएगा जब आपका सेशन पूरा हो जाए, आप जरूर बताइएगा कि आपको सेशन कैसा लगा हमारा, आपको इसमें क्या कमियां लगी ये जरूर बताइएगा। दूसरी बात, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया वो लाइक कर दें, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को थोड़ा सा सब्सक्राइब कर दें, ठीक है सर। चलिए आप बताइए कितने टाइप की, बहुत अच्छे, क्या बात है, क्या बात है, इतने सारे मुझे हार्ट भेज रहे हैं भैया पीडब्ल्यू की तरफ से, है क्या बात है यार। चलिए भैया कुणाल पटेल, कुणाल पटेल टोटली बोरिड और पार्शली बोरिड, कुणाल भाई क्या बात है, तुम्हारा स्वागत है, आप आ ही गए फिर, है ना। तो भैया आपका पार्शली बोरिड और कंप्लीटली बोरिड। आगे बढ़ते हैं सर। सर हमारी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, जो हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, बताइए इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे ट्रांसपोर्ट एक्टिव होता है मॉलिक्यूल का कि पैसिव होता है? ट्रांसपोर्ट ऑफ मॉलिक्यूल एक्टिव है कि पैसिव है? बताइए इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे मॉलिक्यूल का मूवमेंट एक्टिव है कि पैसिव है? जल्दी से बोलो भाई, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर मॉलिक्यूल का मूवमेंट एक्टिव है कि पैसिव है? जल्दी से बोलो भाई, एक्टिव है कि पैसिव है? फास्ट, दोनों है। चलिए बताइए किसमें होता है मूवमेंट, कौन सा मूवमेंट होता है अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट? दोनों में से कौन सा मूवमेंट है जो अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है? जल्दी से बताइए। एक्टिव, वेरी गुड बेटा। और कौन होता है along the concentration gradient? Along the concentration gradient, जल्दी से बोलो भाई, अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट।
पैसिव होता है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, very good, very good. Passive कौन है? अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट बहुत ही खूबसूरत सा क्वेश्चन आपके लेकर आए हम, बिल्कुल जमे रहिए, जुटे रहिए, मजा आ जाने वाली है आपको एकदम इस सेशन में, आपको एकदम ना मजा आने वाली है। हाँ हाँ भैया ध्यान से सुनेगा मेरी बात। तुम विजेता, तू विजेता है मेरे दोस्त, तू विजेता है मेरे दोस्त, तुझे कोई हरा नहीं सकता। तू विजेता है मेरे दोस्त, तुझे कोई हरा नहीं सकता। तू कुछ नहीं कर, कर सकता कहकर तुझे कोई डरा नहीं सकता, क्योंकि तू विजेता है मेरे दोस्त। डरना नहीं है, NEET कठिन है, ये है वो है, लड़ते रहना है। और एक बात और सुन लो, जिसने कहा कल, जिसने कहा कल, अगर तुमने कहा कल पढ़ लेंगे, जिसने कहा कल तो दिन गया ढल। और जिसने कहा परसों, जिसने कहा परसों करेंगे, बीत गए बरसों, बीत गए बरसों। और सुनो, और जिसने कहा आज, उसने किया राज। जिसने कहा आज, उसने किया राज। समझ रहे हैं भाई? और भैया अपन लोग तो आज नहीं अभी पे भरोसा कर रहे हैं, अभी का अभी इसका चीथड़े उड़ाएंगे हम लोग, है कि नहीं भैया? अभी का अभी, जिसने कहा कल, जिसने कहा कल, भैया कहना नहीं है वरना टल जाएगा दिन, दिन गया टल। और जिसने कहा परसों, बीत गए बरसों। और जिसने कहा आज, वही करेगा राज। तो राजा बनना है सर प्लीज। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है भैया, ध्यान से सुनेगा मेरी बात। कह रहा है सर अच्छा बताइए, सेल वॉल जो होती है, जो एल्गी की सेल वॉल है, किसकी सेल वॉल है? एल्गी की। एल्गी की जो सेल वॉल है, बताइए एल्गी की सेल वॉल किसकी बनी हुई है? जल्दी से बताइए, एल्गी की सेल वॉल किसकी बनी है? जल्दी से बताइए फास्ट। एल्गी की, चिंकू वर्मा, मोनिका, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, एल्गी की सेल वॉल में कौन कौन से कंपोनेंट हैं? हाँ चारों कंपोनेंट बताइए। गैलेक्टेंस, मैनेंस, हाँ कुछ लोग गैलेक्टेंस मैनेंस बता रहे हैं, जल्दी से बताओ, जल्दी से जल्दी से। एल्गी की सेल वॉल में कौन कौन से कंपोनेंट हैं? Cellulose, galactans, mannans and minerals, बिल्कुल सही बात है। और अदर प्लांट्स में क्या होता है? अदर प्लांट में जल्दी से बोलो भाई, अदर प्लांट में कौन से हैं? जल्दी से, जल्दी से फास्ट। अदर प्लांट में बेटा जी, अदर प्लांट में जल्दी से बोलो, अदर प्लांट में, अदर प्लांट में, हाँ जल्दी से। सेलुलोज, सेलुलोज, गैलेक्टेंस, मैनेंस, मिनरल्स, ये हो गया एल्गी में। सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन्स और प्रोटीन्स किसमें होते हैं आपके? ये पाए जाते हैं एनिमल, आपके अदर प्लांट्स में। चलिए बताइए, आपकी दो सेल, दो प्लांट सेल को आपस में जोड़े रखने का काम किसका है? दो प्लांट सेल को आपस में जोड़ के रखने का काम किसका है? जल्दी से बताइए, दो प्लांट सेल का आपस में जोड़ के रखने का काम किसका है? जल्दी से बताइए, दो प्लांट सेल को आपस में जोड़ के रखने का काम किसका है? दो प्लांट सेल को आपस में जोड़ के रखने का काम किसका है? जल्दी से बोलो भैया।
जल्दी से बोलो भाई, दो प्लांट सेल को आपस में जोड़ के रखने का काम किसका है? जल्दी से बोलो। बिल्कुल प्लास्मोडेस्मेटा का है भैया, मिडिल लैमिला का है। मिडिल लैमिला, मिडिल लैमिला का काम है आपस में सेल को जोड़े रखने का, ठीक है ना, एडहर करने का। प्लाज्मोडेस्मेटा जो होता है वो कम्युनिकेशन करा रहा है ना सर। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में कितने कितने सेल ऑर्गेनल्स हैं? एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में सेल ऑर्गेनल्स कितने हैं? जल्दी से बोलिए बताइए। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में सेल ऑर्गेनल्स कितने हैं? जल्दी से बोलो भाई। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में सेल ऑर्गेनल्स कितने हैं? चार सेल ऑर्गेनल है, बिल्कुल सही बात है। बताइए रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एसईआर और आरईआर, ध्यान से सुनेगा मेरी बात, जो एसईआर और आरईआर है, बिल्कुल मेरी बात ध्यान से सुनेगा, एसईआर और आरईआर, बेटा जी हमने बोला आपसे, हमने बोला एक है एसईआर, एक है एसईआर और एक है आपका आरईआर, क्योंकि आपका एक हो गया तो बेटा आर आर ई आर, ये आपके दो टाइप हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के। किसके? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के दो टाइप। दोनों में से बताइए कौन लिपिड सिंथेसिस करता है, दोनों में से लिपिड सिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? जल्दी से बताइए, लिपिड सिंथेसिस के लिए कौन है? बिल्कुल सही बात है, लिपिड के लिए यह है। अच्छा बताइए, प्रोटीन के प्रोटीन सिंथेसिस और सिक्रीशन के रिस्पॉन्सिबल कौन है? प्रोटीन सिंथेसिस और सिक्रीशन के रिस्पॉन्सिबल कौन है? जल्दी से बताइए, प्रोटीन सिंथेसिस और सिक्रीशन के रिस्पॉन्सिबल कौन है? जल्दी से बोलिए, प्रोटीन सिंथेसिस और सिक्रीशन के रिस्पॉन्सिबल कौन है? Come on come on come on quick fast, जल्दी से बताइए। आरईआर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्यारा सा क्वेश्चन बेटा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन, ध्यान से सुनेगा मेरी बात। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, गोल्गी एपरेटस किसने खोजा था? गोल्गी अपरेटस किसने खोजा था? जल्दी से बोलो भैया, क्या गोल्गी अपरेटस किसने खोजा था? Who discovered the Golgi apparatus in 1898? 1898 में गोल्गी अपरेटस किसने खोजा? कैमिलॉन गोल्गी साहब ने खोजा। बिल्कुल सही बात है सर, बिल्कुल सही बात है। स्लेडन और स्वान बोल रहे हैं, नितिन साक्या बहुत कूटेंगे भाई साहब, बहुत गलत बात है। चलिए बताइए, हमारा जो गोल्गी अपरेटस होता है, जो नियर द न्यूक्लियस होता है, नियर द न्यूक्लियस होता है, ध्यान से देखिएगा मेरी बात को, मेरी बात को ध्यान से सुनेगा। जो गोल्गी अपरेटस जो न्यूक्लियस के न्यूक्लियस के पड़ोस में होता है, इस गोल्गी अपरेटस का वो पार्ट जो न्यूक्लियस की साइड में है, इसे बताओ सिस फेस कहते हैं या इसको हम लोग ट्रांस फेस कहते हैं? जल्दी से बोलो भाई, सिस फेस कहते हैं कि ट्रांस फेस कहते हैं? क्या कहते हैं? Cis face. चलो बताओ बेटा जी, फॉर्मिंग फेस किसका नाम है? फॉर्मिंग फेस किसका नाम है? सिस फेस का नाम फॉर्मिंग फेस है कि ट्रांस फेस का? जल्दी से बोलो भाई, फॉर्मिंग फेस किसका नाम है? जल्दी से बोलो भाई, किसका काम है, किसका नाम है फॉर्मिंग फेस? सिस फेस का। अच्छा बताओ, मैचुरेटिंग फेस किसका नाम है? मैचुरेटिंग फेस किसका नाम है? ट्रांस फेस का। ट्रांस फेस का क्या है? मैचुरेटिंग फेस। ट्रांस फेस का क्या नाम है? मैचुरेटिंग फेस। अच्छा बताइए, आपका जो गोल्गी ऑपरेटस होता है, किसकी बात करें हम? गोल्गी ऑपरेटस, ध्यान से सुनेगा मेरी बात। हमारा जो गोल्गी ऑपरेटस है बेटा जी, ध्यान से मेरी बात को सुनेगा। हमारा जो गोल्गी ऑपरेटस है बेटा जी, ध्यान से सुनेगा मेरी बात। हमारा जो गोल्गी ऑपरेटस है, इस गोल्गी ऑपरेटस में एक बात ध्यान से देखिएगा, ये जो हमारा गोल्गी ऑपरेटस होता है बेटा जी, इस गोल्गी ऑपरेटस का काम बताओ, प्रोटीन को, प्रोटीन को कवर प्रोटीन के ऊपर वेसाइकल बनाना होता है कि प्रोटीन का प्रोटीन का मॉडिफिकेशन करता है? गोल्गी बॉडी बताइए बेटा जी, ये गोल्गी बॉडी प्रोटीन का मॉडिफिकेशन करता है कि उसके ऊपर से वेसाइकल बनाता है, पैकेजिंग करता है? भैया दोनों काम करता है। अच्छा बताओ, ये गोल्गी बॉडी ग्लाइकोप्रोटीन बनाता है कि ग्लाइकोलिपिड बनाता है? जल्दी से बोलो भाई, ग्लाइकोप्रोटीन बनाता है कि ग्लाइकोलिपिड बनाता है? जल्दी से बोलो भाई, ग्लाइकोप्रोटीन बनाता है, ग्लाइकोलिपिड, दोनों ही बनाता है। अच्छा ये फिगर जो आपके सामने रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, इसमें देखो सिस्टर्नी लाइक है और ट्यूब्यूल लाइक है, तो बताइए दोनों में से आपका ट्यूब्यूल में और सिस्टर्नी में से कौन सा स्ट्रक्चर है, कौन सा स्ट्रक्चर है बेटा जी, जो कौन सा स्ट्रक्चर है, ध्यान से सुनेगा मेरी बात, कौन सा स्ट्रक्चर है बेटा जी जो आपका स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बनाता है? दैट इज ट्यूबुलर स्ट्रक्चर। कौन सा स्ट्रक्चर है? ट्यूबुलर स्ट्रक्चर। चलिए इसके बाद बात आती है लाइसोसोम की। बताइए लाइसोसोम में जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं, लाइसोसोम में जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं बेटा जी, लाइसोसोम में जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं, ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम, ध्यान से मेरी बात सुनेगा, जो लाइसोसोम में हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं ये आपके एसिडिक पीएच पे काम करते हैं कि बेसिक पीएच पे काम करते हैं? जल्दी से बोलो भाई, किस पे काम करेंगे? एसिडिक पीएच पे काम करेंगे। बिल्कुल रतन कुमार राजपूत जी एकदम सही कह रहे हैं सर। सर जी ध्यान से सुनेगा मेरी बात, हमारा जो वैक्यूल है, बताइए वैक्यूल, वैक्यूल आपने कितने टाइप के पढ़े? How many type of vacuoles आपने पढ़े? वैक्यूल कितने टाइप के पढ़े? चार टाइप के। एक आपने पढ़ा लार्ज सेंट्रल वैक्यूल जो प्लांट में पाया जाता है, लार्ज सेंट्रल वैक्यूल है ना। दूसरा आपने क्या पढ़ा है? दूसरा आपने पढ़ा है गैस वैक्यूल प्रोकैरियोट्स में, और एक होता है कंट्रैक्टाइल वैक्यूल और एक होता है फूड वैक्यूल जो प्रोटिस्टा में पाया जा रहा है। हमारे प्लांट में, प्लांट में कौन सा पाया जाता है? सैप वैक्यूल। कौन सा वैक्यूल? सैप वैक्यूल। अब मेरी, मेरी बात का जवाब दीजिएगा भैया, हमारी जो प्लांट सेल होती है, प्लांट सेल में जो लार्ज सेंट्रल वैक्यूल होता है, ये हमारी सेल का, ये हमारी सेल का कितना परसेंट वॉल्यूम कवर करता है? जल्दी से बताओ कितना परसेंट वॉल्यूम कवर करता है, कितना परसेंट वॉल्यूम कवर करता है? 90%। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, 90% वॉल्यूम को कवर करेगा। अब एक बात बताइए, वैक्यूल का जो मेम्ब्रेन है, वैक्यूल का जो मेम्ब्रेन है, इस मेम्ब्रेन का नाम क्या है? जल्दी से बताइए, वैक्यूल की इस मेम्ब्रेन का नाम क्या है? Just name, name this membrane. इस मेम्ब्रेन का नाम क्या है? इस मेम्ब्रेन का नाम क्या है? Tonoplast is the right answer. Ratan Kumar ji ने सबसे पहले बताया टोनोप्लास्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताइए इस टोनोप्लास्ट पे, NEET का क्वेश्चन है भैया, टोनोप्लास्ट पे movement of molecule against the concentration gradient होता है कि अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है? टोनोप्लास्ट पे movement of molecule against the concentration gradient कि अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट? जल्दी से बोलो भाई, अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट या along the concentration gradient? Fast जल्दी से बोलो भाई, अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट या अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट? जल्दी से बोलो भाई, अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट या along the concentration, against the concentration gradient. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे भैया, माइटोकॉन्ड्रिया जो डबल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर है, डबल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर जो हमारा माइटोकॉन्ड्रिया है, इस माइटोकॉन्ड्रिया, इसका बताओ, इस माइटोकॉन्ड्रिया का बताइए शेप वेरी करेगा कि साइज वेरी करेगा? बताइए माइटोकॉन्ड्रिया का शेप वेरी करेगा कि साइज वेरी करेगा कि नंबर वेरी करेगा? जल्दी से बताइए, शेप वेरी करेगा कि साइज वेरी करेगा कि नंबर वेरी करेगा? तीनों चीजें वेरी करेंगी, बिल्कुल सही बात है। अच्छा एक बात बताइए, आपकी जो माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया ध्यान से सुनेगा मेरी बात, हमारी जो माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया की ये आउटर मेम्ब्रेन हो गई, ये हमारी inner membrane, inner membrane inner side में कुछ इस तरीके से आपके स्ट्रक्चर्स बनाती है जो सरफेस एरिया बढ़ाते हैं। और इन स्ट्रक्चर्स का नाम क्या है, जल्दी से बताइए। इन स्ट्रक्चर्स का नाम है जो इनर मेम्ब्रेन इनसाइड में बनाती है, इनका नाम क्या है? सिस्टर्नी होता है, बिल्कुल सही बात है। बताइए माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में ग्लाइकोलिसिस होती है कि क्रेब्स साइकिल होती है? जल्दी से बताइए, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में ग्लाइकोलिसिस होती है कि क्रेब्स साइकिल होती है? जल्दी से बताइए क्या होती है भैया, ग्लाइकोलिसिस की क्रेब्स साइकिल? जल्दी से बोलो भाई, यहां पर क्या होती है आपकी क्रेब्स साइकिल होगी और क्या होगा, लिंक रिएक्शन, बिल्कुल सही बात है। चलिए बताइए, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर राइबोसोम 70S होता है कि 80S होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर राइबोसोम बताइए 70S होता है कि 80S होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर राइबोसोम 70S की 80S, जल्दी से बताइए, 70S की 80S? हाँ 70S होगा, बिल्कुल सही बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे हमारा, बताइए हमारे पास जो प्लास्टिड्स हैं, प्लास्टिड्स कितने टाइप के, how many types of plastids, जल्दी से बोलो भैया। आपके पास जो प्लास्टिड्स होते हैं, प्लास्टिड्स कितने टाइप के हैं, जल्दी से बोलो भाई, प्लास्टिड्स कितने टाइप के, जल्दी से बोलो भाई, प्लास्टिड्स कितने टाइप के? तीन टाइप के भैया, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। अच्छा बताइए ल्यूकोप्लास्ट कितने टाइप का, how many type of leucoplast, जल्दी से बोलो भाई, how many type of leucoplast are present, जल्दी से बोलो भाई, how many type of leucoplast? बिल्कुल सही बात है, तीन बात प्रकार के, अमाइलोप्लास्ट, एलियोप्लास्ट और तीसरा तुम्हारा कौन सा होता है, एल्यूरोप्लास्ट। अच्छा एक बात बता दीजिए, हमारा जो प्लास्टिड होता है, हमारा जो प्लास्टिड है वो डबल मेम्ब्रेन बॉन्ड स्ट्रक्चर है कि सिंगल मेम्ब्रेन बॉन्ड स्ट्रक्चर है? बताइए बेटा, डबल मेम्ब्रेन बॉन्ड स्ट्रक्चर कि single membrane bond structure? Double membrane bond structure, बिल्कुल सही बात है। बताइए प्लास्टिड्स का साइज वेरी करेगा कि शेप वेरी करेगा कि नंबर वेरी करेगा? बताइए प्लास्टिड्स का साइज वेरी करेगा कि नंबर वेरी करेगा कि स-, आ, आ, बिल्कुल सही बात है, तीनों चीजें वेरी करेंगी। अच्छा बताइए इनर मेम्ब्रेन के अंदर, इनर मेम्ब्रेन के अंदर ये जो आपका स्पेस है, इनर मेम्ब्रेन ऑफ प्लास्टिड के अंदर ये जो स्पेस है, इनर मेम्ब्रेन के अंदर ये जो स्पेस है, इस स्पेस का नाम क्या है बताइए? इनर मेम्ब्रेन के अंदर, प्लास्टिड में इनर मेम्ब्रेन के अंदर ये जो स्पेस है, इस स्पेस का नाम क्या है? जल्दी से कम ऑन क्विक फास्ट, जल्दी से बोलो बेटा, इस स्पेस का नाम क्या है? इसका नाम है स्ट्रोमा। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। इस स्ट्रोमा के अंदर ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, इस स्ट्रोमा के अंदर मेरे बच्चों इस स्ट्रोमा के अंदर, ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, इस स्ट्रोमा के अंदर बेटा जी आपके जो क्वाइन लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, इन्हें कहते हैं थैलेक्वाइड्स। क्या कहते हैं? थैलेक्वाइड्स। अच्छा एक बात बता दो, थैलेक्वाइड जब आपके इस तरीके से कुछ स्ट्रक्चर बनाते हैं तो इन इस कंबाइंड स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ग्रेनम। क्या कहते हैं? ग्रेनम। क्या कहते हैं? ग्रेनम। इसे ग्रेनम कहते हैं। और बहुत सारे ग्रेनम बन जाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? ग्रेना। क्या कहते हैं? ग्रेना कहते हैं। अब बताइए ग्रेना आपस में जिस ट्यूब के द्वारा जुड़े होते हैं, ये ग्रेना आपस में जिस ट्यूब के द्वारा जुड़े होते हैं, इस ट्यूब का नाम क्या है? जल्दी से बोलो भाई, इन ट्यूब्स का नाम क्या है? इनका नाम है स्टोमा लैमेली। क्या नाम है बेटा? स्टोमा लैमेली। बहुत अच्छे। अच्छा, इन इन थैलेक्वाइड के अंदर क्या पाया जाता है? इनके अंदर पाया जाता है तुम्हारा क्लोरोफिल, यानी कि पिगमेंट्स पाए जाते हैं। और आपने पढ़ा होगा, आपने पढ़ा होगा एलजीडीएस, एलजीडीएस लाइट रिएक्शन ग्रेना में, डार्क रिएक्शन स्ट्रोमा में, लाइट रिएक्शन ग्रेना में, डार्क रिएक्शन स्ट्रोमा में, लार्ज लाइट रिएक्शन स्ट्रोमा ग्रेना में और लार्ज डार्क रिएक्शन स्ट्रोमा में। चलिए नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट बताइए, हमारे राइबोसोम के अंदर, हमारे प्लास्टिड के अंदर राइबोसोम कौन सा होता है? 70S होता है कि 80S होता है? जल्दी से बोलो भाई, 70S राइबोसोम होता है प्लास्टिड के अंदर कि 80S होता है? जल्दी से बताइए, 70S की 80S? 70S होगा। बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। बताइए हमारा जो राइबोसोम है, राइबोसोम को किसने खोजा था? किसने राइबोसोम को खोजा? जल्दी से बताओ भाई, राइबोसोम को किसने खोजा? जल्दी से बोलो भाई, राइबोसोम को किसने खोजा? राइबोसोम को किसने खोजा? जल्दी से बोलो भाई। ग्रेगर पैलेट साहब ने। किस ईयर में खोजा? किस ईयर में राइबोसोम को खोजा गया? जल्दी से बोलो भाई, राइबोसोम को किस ईयर में खोजा गया? जल्दी से बोलो भाई, राइबोसोम को किस ईयर में खोजा गया? फास्ट, जल्दी से बोलो भाई, किस ईयर में खोजा गया राइबोसोम को? 1953 में। बिल्कुल सही बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, please my request to all of you, please actively participate करिए। अगर आपको स्लो लग रहा है, फास्ट लग रहा है, जैसा भी लग रहा है, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। आई गिव माई 100%, मैं कोशिश करूंगा उसे सही करने की। चलिए बताइए, राइबोसोम आपके दो टाइप के, एक है 70S और एक है 80S, लेकिन इन दोनों में से कोई भी हो, दोनों में तो सब दो सब यूनिट होती हैं, एक लार्जेस्ट सब यूनिट और एक स्मॉलर सब यूनिट। जो 80S है, 80S की लार्जेस्ट सब यूनिट जो होती है वो हमारी होती है 60S। कितनी होती है? 60S। और स्मॉलर सब यूनिट जो होती है वो होती है हमारी 40S। क्लियर? अब यहां पर कह रहा है कि जो 70S होते हैं, 70S की लार्जेस्ट सब यूनिट होती है हमारी 50S। तो अब आप बताइए स्मॉलर सब यूनिट कौन सी होगी इसकी? 70S की स्मॉलर सब यूनिट बताइए, 70S की स्मॉलर सब यूनिट जल्दी से बताइए, 70S की स्मॉलर सब यूनिट जल्दी से बोलो बेटा, 70S की स्मॉलर सब यूनिट, 70S की स्मॉलर सब यूनिट क्या होगी? बिल्कुल सही बात है, आपकी 70S की जो स्मॉलर सब यूनिट होगी वो हमारी कौन सी होगी? 30S होगी। बहुत अच्छे। अच्छा, अब एक क्वेश्चन और यहां पर है, हमारा जो राइबोसोम है, ध्यान से सुनेगा मेरी बात, हमारा जो राइबोसोम है, राइबोसोम की लार्जेस्ट सब यूनिट और स्मॉलर सब यूनिट दोनों आपस में अलग अलग होती है, लेकिन जब ये आपस में जुड़ती हैं तो इसके लिए Mg डबल पॉजिटिव चाहिए। Mg डबल पॉजिटिव जो मेटल आयंस हैं ये चाहिए, लेकिन इनका कंसंट्रेशन कितना चाहिए ये मुझे बता दीजिए, इनका कंसंट्रेशन कितना चाहिए, कितना कंसंट्रेशन चाहिए Mg डबल पॉजिटिव का, जल्दी से बताइए। और नितिन राजपूत ने सबसे पहले आंसर दिया है और ये आंसर एकदम सही है, point zero जीरो वन मिलीमोलर इतना कंसंट्रेशन होगा तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। किसका point zero zero one millimolar होगा? एमजी डबल पॉजिटिव होगा। किसका होगा? एमजी डबल पॉजिटिव होगा। जल्दी से बताइए, साइटोस्केलेटन, साइटोस्केलेटन बनाने में जो प्रोटीन यूज होती है वो कितने टाइप की हैं? साइटोस्केलेटन में यूज होने वाली जो प्रोटीन है वो कितने टाइप की और उनका नाम बताइए। साइटोस्केलेटन में यूज होने वाली प्रोटीन कितने टाइप की है और उनका नाम जल्दी से बोलो भाई। साइटोस्केलेटन में साइटोस्केलेटन तीन टाइप की है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। एक होता है तुम्हारा यहां पर, इनके नाम बताइए, माइक्रोट्यूब्यूल, माइक्रोफिलामेंट और इंटरमीडिएट फिलामेंट। चलिए बताइए, फ्लैजिला, फ्लैजिला और सीलिया। अगर हम फ्लैजिला के स्ट्रक्चर की बात करें तो हमारा जो फ्लैजिला होता है, ध्यान से सुनेगा, हमारा हमारा जो फ्लैजिला है, फ्लैजिला का जो एक्सोनिम है उसमें नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट होता है या फिर नाइन प्लस जीरो का, जल्दी से बताइए। नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट होता है कि नाइन प्लस जीरो का, जल्दी से बताइए। नाइन प्लस टू का होता है, है ना। अब देखो भैया, यहां पर जो बीच वाले दो स्ट्रक्चर है, ये वाला जो सी वन और सी टू है, ये यहां पर ये जो ये जो स्ट्रक्चर है, ग्रीन कलर की जो लाइन दिख रही है, बताइए ये लाइनिंग क्या कहलाती है? ये आपस में जो इनको जोड़ रही है, इस स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं? जल्दी से बोलो भाई, ये स्ट्रक्चर क्या है, जल्दी से बोलो भाई। बिल्कुल श्रेया गुप्ता जी कह रहे हैं, श्रेया गुप्ता जी कह रहे हैं इसे हम ब्रिज कहते हैं, बिल्कुल सही बात है सर। चलिए अच्छा, अब एक बात बता दिए, जो हमारा सेंट्रियोल होता है, कौन होता है? सेंट्रियोल। अगर हम सेंट्रियोल्स की बात करें, किसकी बात करें? सेंट्रियोल्स की, तो सेंट्रियोल्स में जो अरेंजमेंट होता है, सेंट्रियोल्स को बनाने में जो अरेंजमेंट होता है वो नाइन प्लस टू होता है कि नाइन प्लस जीरो होता है? जल्दी से बोलो भाई, नाइन प्लस टू होता है कि नाइन प्लस जीरो होता है सेंट्रियोल को बनाने में? नाइन प्लस जीरो होता है, बहुत अच्छे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बताएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन बताएगा, ध्यान से सुनेगा भैया, भैया मेरी बात ध्यान से सुनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां पर जो फ्लैजिला है, फ्लैजिला के एक्सोनिम में ये डबलेट्स हैं आपके नाइन, डबलेट्स कितने? नाइन। तो बताइए सेंट्रियोल्स में ये नाइन डबलेट्स होते हैं कि नाइन ट्रिपलेट्स होते हैं? जो ये नाइन डबलेट्स हैं, ये डबलेट्स होते हैं नाइन सेंट्रियोल में कि सेंट्रियोल में नाइन ट्रिपलेट्स होते हैं? हाँ, ट्रिपलेट्स होते हैं, नाइन ट्रिपलेट्स होते हैं, नाइन डबलेट जितने लोग बोल रहे हैं वो गलत कह रहे हैं। बेटा जी आप इलेवेंथ में हैं, आप न्यू लाइट ज्वाइन करिए, हमें केवल एनसीईआरटी पढ़नी है, क्लियर है सर? आप न्यू लाइट के, न्यू लाइट के पेज पे जाकर के वहां से आपको कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा और उस कॉन्टैक्ट नंबर में आप कॉल करिए, आपको सारे सजेशंस मिलेंगे। ओके बेटा जी, सारी आपकी जो क्यूरीज हैं वो सारी की सारी पूरी हो जाएंगी। क्लियर है सर? क्योंकि हमारे यहाँ फाउंडेशन बैचेस भी चलते हैं, eleven foundation, nine foundation, ten foundation, eleventh का फाउंडेशन, ट्वेल्थ का फाउंडेशन, और फिर हमारा जो आपका ट्वेल्थ के बाद जो बच्चे प्रिपरेशन करते हैं वो भी बैचेस अलग अलग सेपरेट चलते हैं। हमारा एक अलग विंग है जिसमें नाइन और टेंथ के लिए अलग से प्रिपरेशन कराते हैं। तो आप कॉन्टेक्ट करिए न्यू लाइट का जो आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है ऑफिस का उस पर करिए, आपको मिल जाएगा इसी लिंक में, और उस पर आप बात करिए तो आपका ये सोल्यूशन भी, ये जो दिक्कत है वो दूर हो जाएगी। ओके बेटा जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट सर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस की अगर बात करें, बताइए न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस के अंदर जो न्यूक्लियर एनवेलप है, न्यूक्लियस के अंदर एक तो क्रोमेटिन होता है, एक न्यूक्लियोलस होता है और एक न्यूक्लियोप्लाज्म होता है। अब एक बात मुझे बताइए, न्यूक्लियर एनवेलप जो बीच में आपके जो पोर्स होते हैं, न्यूक्लियर एनवेलप के बीच में जो पोर होते हैं, वो पोर, पोर जो होते हैं वो किसकी मूवमेंट कराते हैं, आरएनए की कराते हैं कि डीएनए की कराते हैं? जल्दी से बताओ भाई, आरएनए की मूवमेंट करा रहे हैं कि डीएनए की मूवमेंट करा रहे हैं? इन न्यूक्लियर, न्यूक्लियस में जो आपके न्यूक्लियर पोर होते हैं, ये आपके आरएनए की मूवमेंट करा रहे हैं कि डीएनए की मूवमेंट करा रहे हैं? आरएनए और प्रोटीन दोनों की करा रहे हैं, आरएनए और प्रोटीन दोनों की करा रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। अच्छा भैया, मोस्ट, मोस्ट, मोस्ट कॉइल्ड या कह सकते हैं most condense form of DNA क्या है? Most condense form of DNA क्या है? जल्दी से बोलो भाई, most condense form of DNA क्या है? क्रोमोसोम, बिल्कुल सही बात है, क्रोमोसोम है। और अगर तुम्हें क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर को पढ़ना है तो आप सेल को, सेल साइकिल के किस स्टेज में देखोगे? अगर तुम्हें क्रोमोसोम देखना है तुम सेल साइकिल के किस स्टेज में देखोगे? जल्दी से बोलो भाई। अगर तुम्हें क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर देखना है तो तुम सेल साइकिल के किस स्टेज में देखोगे? तो देखोगे तुम मेटाफेज स्टेज में। और अगर तुम्हें न्यूक्लियस की स्टडी करनी है तो तुम किस फेज में देखोगे? जल्दी से बोलो भाई। तो तुम किस फेज में देखोगे? जल्दी से बोलो भाई। तो तुम देखोगे इंटरफेज में। बहुत सही, किसमें देखोगे? इंटरफेज। अच्छा बता दो बेटा, अच्छा एक बात मुझे आप ये बता दो कि तुम्हारा, तुम्हारा जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, लिविंग ऑर्गेनिज्म को, लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होता है वो सेल का बना होता है। और हम, हमारे जैसे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, ह्यूमन को, ह्यूमन को फूड में मेजर कंपोनेंट इस लार्ज अमाउंट में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट चाहिए कि विटामिन और मिनरल चाहिए? जल्दी से बोलो भाई। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट चाहिए कि विटामिन और मिनरल चाहिए? जल्दी से बोलो भाई। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट चाहिए कि विटामिन और मिनरल चाहिए? जल्दी से बोलो भाई। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट चाहिए, बिल्कुल सही बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है, जल्दी से बताइएगा भैया, Digestion क्या होता है? मैक्रोमोलिक्यूल को माइक्रोमोलिक्यूल में कन्वर्ट करना कि माइक्रो को मैक्रो में कन्वर्ट करना? जल्दी से बोलो भाई, what is the digestion? Macromolecule को माइक्रो में कन्वर्ट करना, ये होता है Digestion, बिल्कुल सही बात है। अच्छा, डाइजेस्टिव सिस्टम को पढ़ने के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम को पढ़ने के लिए हम लोगों ने इसको डिवाइड किया है कितने पार्ट में? डाइजेस्टिव सिस्टम को पढ़ने के लिए हम लोगों ने इसको डिवाइड किया दो पार्ट में, एक तो होता है एलिमेंट्री कैनाल और एक होती है एसेसरी ग्लैंड। तो एक बात बता दीजिए, एलिमेंट्री कैनाल का वो कौन सा पार्ट है जो ब्लाइंड सैक होता है? ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में एलिमेंट्री कैनाल का वो कौन सा पार्ट है जो ब्लाइंड सैक होता है? जल्दी से बोलो भाई, एलिमेंट्री कैनाल का वो कौन सा पार्ट होता है तो जो ब्लाइंड सैक होता है? Caecum is the right answer, caecum is the right answer. चलिए बताइए भैया, डीटीएच बक्कल कैविटी में लगा होता है, डीटीएस, डीटीएस लगा होता है, डीटीएच। तो D for diphyodont, T for thecodont और एच फॉर हेट्रोडॉन्ट। बेटा जी एक बात बता दो, ठीक, हेट्रोडॉन्ट कंडीशन में, हेट्रोडॉन्ट कंडीशन में होता है incisor, canine, premolar and molar. तो बताइए कौन से टीथ होते हैं, कौन से टीथ होते हैं जो ऑर्गेनिज्म की लाइफ में केवल, ह्यूमन के लाइफ में केवल एक बार निकलते हैं? वो कौन से टीथ है जो ह्यूमन की लाइफ में केवल एक बार निकलते हैं? जल्दी से बताइए। हाँ जल्दी से बोलो भाई, कौन से होते हैं? प्री मोलर नहीं, प्री मोलर के साथ साथ थर्ड मोलर, प्री मोलर के साथ साथ थर्ड मोलर, प्री मोलर के साथ साथ थर्ड मोलर, केवल विजडम टीथ नहीं, प्री मोलर के साथ साथ थर्ड मोलर, ठीक है, केवल प्री मोलर नहीं, केवल थर्ड मोलर नहीं, pre molar and third molar, ये दोनों ही क्या है, ये दोनों ही आपके क्या होते हैं, ये दोनों ही जो है आपके, ये क्या होते हैं बेटा जी, हमारे लाइफ में एक बार निकलते हैं। बताइए बेटा, स्टमक में कितने पार्ट होते हैं? How many part in the stomach? जल्दी से बोलो भाई, स्टमक में, ह्यूमन स्टमक में कितने पार्ट होते हैं? चार पार्ट होते हैं। कितने पार्ट होते हैं? चार, cardiac, fundus, pyloric and body. अच्छा बताइए, स्टमक के किस पार्ट में, स्टमक के किस पार्ट में ओइसोफेगस खुलता है? स्टमक के किस पार्ट में ओइसोफेगस खुलता है? जल्दी से बोलो भाई, स्टमक के किस पार्ट में ओइसोफेगस खुलता है? जल्दी से बोलो भाई, स्टमक के किस पार्ट में ओइसोफेगस ओपन होगा? जल्दी से बोलो भाई, स्टमक के किस पार्ट में? कार्डियक पार्ट में। अच्छा एक बात मुझे यह बता दीजिए, हमारा जो स्टमक होता है, हमारा जो स्टमक होता है, स्टमक के कार्डियक पार्ट में जब ओइसोफेगस ओपन हो रहा है तो यहां पर कौन सा स्फिंक्टर है, यहां पर यह कौन सा स्फिंक्टर काम कर रहा है, इस जगह पर यह स्फिंक्टर कौन सा है? जब कार्डियक पार्ट में, कार्डियक पार्ट ऑफ स्टमक में, कार्डियक पार्ट ऑफ स्टमक में जब ओइसोफेगस खुलता है तो यहां पर इस स्फिंक्टर का नाम क्या है? जल्दी से राइट डाउन करो, जल्दी से राइट डाउन करो, गैस्ट्रो ओइसोफेजल स्फिंक्टर। बहुत अच्छे, जल्दी से बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आपसे, हमारा जो स्टमक है, हमारा जो स्टमक होता है, स्टमक का जो पालोरिक पार्ट है, पालोरिक पार्ट ऑफ जो स्टमक होता है बेटा जी, हमारा जो पालोरिक पार्ट ऑफ स्टमक होता है वो डिओडिनम में खुलता है, और इन दोनों के बीच में यहां पर स्फिंक्टर कौन सा है? जल्दी से बोलो भाई, इन दोनों के बीच में ये स्फिंक्टर कौन सा है? जल्दी से बोलो भाई, इस स्फिंक्टर का नाम क्या है? इस स्फिंक्टर का नाम है पालोरिक स्फिंक्टर। और बहुत अच्छे कुणाल पटेल साहब ने बहुत अच्छे से आंसर दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है बताइए, जब ओइसोफेगस को, ओइसोफेगस से लगा करके एनस तक एलिमेंट्री कैनाल को जब हम क्रॉस सेक्शन में कट करते हैं तो उसकी कितनी लेयर्स हमको आउटर टू इनर दिखती हैं? चार लेयर दिखती हैं। बहुत अच्छे, पहला कौन सा है? सिरोसा, फिर कौन सा है? मस्कुलरिस, फिर कौन सा है? सबम्यूकोसा, और फिर कौन सा है? म्यूकोसा। अब एक बात बताइए, म्यूकोसा जो है, म्यूकोसा किस लेयर, म्यूकोसा किस रीजन में? डिओडिनम में, डिओ स्मॉल इंटेस्टाइन में, कि लार्ज इंटेस्टाइन में, कि स्टमक में, कि ओइसोफेगस में? म्यूकोसा मस्कुलरिस लेयर में, मस्कुलरिस लेयर जो होती है हमारी, जो मस्कुलरिस लेयर है, किस रीजन में ऑब्लिक फाइबर पाए जाते हैं? मस्कुलरिस लेयर के किस रीजन में ऑब्लिक फाइबर पाए जाते हैं? जल्दी से बोलो भाई। मस्कुलरिस, मस्कुलरिस लेयर जो होती है नॉर्मली इनर सर्कुलर और आउटर लॉन्गिट्यूडनल होती है, लेकिन मैं कह रहा हूं इस लेयर में ऑब्लिक फाइबर कहां पे पाए जाते हैं? ऑब्लिक कहां पाए जाते हैं? स्टमक में पाए जाते हैं। बहुत अच्छे। इन तीनों लेयर में से, इन तीनों लेयर में से बताइए, इन तीनों लेयर में से कौन बनाता है विलाई और रेग्यू? विलाई और रेग्यू कौन बनाता है? इन, इन चारों लेयर में से, इन चारों लेयर में से विलाई और रेग्यू कौन बनाता है? जल्दी से बताइए, विलाई और रेग्यू कौन बनाता है?
म्यूकोसा बनाती है, बिल्कुल सही बात है। अब ये जो म्यूकोसा जब स्टमक में पाई जाती है, म्यूकोसा कहां पाई जाती है? स्टमक में, तो उसे रेग्यू कहते हैं। और जो इंटेस्टाइन में पाई जाएगी तो आपकी म्यूकोसा, तो उसे हम क्या कहेंगे? विलाई। विलाइज जो होती हैं, विलाइज में जो ये लैक्टियल्स हैं, ये लैक्टियल्स क्या होते हैं? What is the lacteals? Villi के अंदर जो लैक्टियल्स हैं वो क्या है? What is the lacteals? जल्दी से बोलो भाई, जल्दी से बताइए। अख्तर खान जल्दी से बताइए। विलाई के अंदर जो लैक्टियल्स हैं, विलाई के अंदर जो लैक्टियल्स हैं, ये लैक्टियल्स क्या होते हैं? फास्ट जल्दी से बताइए। विलाई के अंदर जो ये लैक्टियल्स हैं, ये लैक्टियल्स क्या होते हैं? जल्दी से बोलो भैया। विलाई के अंदर जो लैक्टियल्स हैं, जल्दी से बोलो भैया। हाँ, लार्ज लिम्फ वेसल्स को कहते हैं। अच्छा बेटा जी, ये क्रिप्स क्या होता है? Crypts, what is the crypts? Crypts बताओ क्या, जल्दी से बोलो भाई, जल्दी से बोलो भाई। क्रिप्स होता है विलाई के बीच में छुपा हुआ जो पोर्शन, उसे हम क्रिप्स कहते हैं, और इसी में पाया जाता है क्रिप्स ऑफ लीवरकुन। जल्दी से बताइए सलेवरी ग्लैंड कितनी पेयर है? How many pair of salivary gland? How many pair of salivary gland? जल्दी से बोलो भाई। तीन पेयर होती है। वो सलेवरी ग्लैंड जो चीक्स में होती है उनका नाम बताइए। वो सलेवरी ग्लैंड जो चीक्स में है, जल्दी से बोलो भाई। चीक्स में जो सलेवरी ग्लैंड पाई जाती है उनका नाम क्या है? पैरोटिड। अच्छा बताओ बेटा जी, लीवर, हमारा जो लीवर लार्जेस्ट ग्लैंड होती है, लीवर जो लार्जेस्ट ग्लैंड है बेटा जी, लीवर जो लार्जेस्ट ग्लैंड है बेटा जी, लीवर जो लार्जेस्ट ग्लैंड है हमारा, जो बाइलोब्ड होता है, इस लीवर में ध्यान दीजिएगा इसका वेट कितना है? हाँ, वेट कितना है? एडल्ट ह्यूमन के लीवर का वेट कितना होता है? एडल्ट ह्यूमन के लीवर का वेट कितना होता है? 1.2 टू 1.5 केजी होता है, बिल्कुल सही बात है। अच्छा बताओ, लीवर में जो स्ट्रक्चर फंक्शन यूनिट हेपेटिक लोब्यूल्स हैं, हेपेटिक लोब्यूल्स के ऊपर से कौन सी कवरिंग होती है? जो प्रोटेक्टिव लेयर है हेपेटिक लोब्यूल्स के ऊपर से, उस कवरिंग का नाम क्या है? जल्दी से बोलो भाई। हेपेटिक लोब्यूल्स के ऊपर से जो प्रोटेक्टिव कवरिंग है, उस प्रोटेक्टिव कवरिंग का नाम क्या है? ग्लीसेंस कैप्सूल। क्या नाम होता है भैया? ग्लीसेंस कैप्सूल होता है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। हमारा जो लीवर है, लीवर से निकलती है हमारी हेपेटिक डक्ट, एक राइट हेपेटिक डक्ट और लेफ्ट हेपेटिक डक्ट, और ये हेपेटिक डक्ट मिलकर के क्या बनाती है बताइए? ये हेपेटिक डक्ट मिलकर के क्या बनाती है? ये हेपेटिक डक्ट, दो, दो हेपेटिक डक्ट मिलकर के क्या बनाती है? जल्दी से बताइए। ये हेपेटिक डक्ट मिलकर के क्या बनाती है? ये बनाती है कॉमन हेपेटिक डक्ट। क्या बनाती है? Common hepatic duct. यहीं पर आपका एक स्ट्रक्चर है गॉल ब्लेडर, जो गॉल ब्लेडर पाया जाता है, बताइए गॉल ब्लेडर की डक्ट का नाम क्या है? What is the name of duct of gall bladder? Gall bladder की डक्ट का नाम क्या है? जल्दी से बोलो भाई। गॉल ब्लेडर की डक्ट का नाम क्या है? जल्दी से बोलो भाई। गॉल ब्लेडर की डक्ट का नाम। आई वेट फॉर यू. मैं आपके क्वेश्चन के, मैं अपने क्वेश्चन के आंसर का वेट कर लूंगा, जल्दी से बताइए भैया। गॉल ब्लेडर की डक्ट का नाम क्या होता है? Cystic duct. इस डक्ट का नाम क्या है? इसका नाम है आपकी सिस्टिक डक्ट। भैया कॉमन हेपेटिक डक्ट और सिस्टिक डक्ट मिलकर के क्या बनाती है? Next question, common hepatic duct और सिस्टिक डक्ट मिलकर के क्या बनाती है?
जल्दी से बोलो भाई। कॉमन हेपेटिक डक्ट और सिस्टिक डक्ट मिलकर के क्या बनाती है? यह बनाती है कॉमन, कॉमन हेपेटिक डक्ट बनाती है, कॉमन हेपेटिक डक्ट। यहां पर आपका पाया जाता है एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर जिसे हम पेनक्रियाज कहते हैं। पेनक्रियाज का कितना परसेंट पोर्शन जो होता है वो एक्सोक्राइन होता है, 99% पार्ट। इसका 1% पार्ट क्या होता है? इंडोक्राइन। बताइए पेनक्रियाज से जो पेनक्रियाटिक जूस निकलता है, उन पेनक्रियाटिक जूसेस, जूसेस में जो एंजाइम्स हैं, उन एंजाइम्स के नाम बता दीजिए, राइट डाउन करिए। पेनक्रियाटिक जूस में पाए जाने वाले एंजाइम्स के नाम राइट डाउन करिए। ट्रिप्सिनोजन, काइमोट्रिप्सिनोजन, प्रोकार्बोक्सीपेप्टाइडेज, एमाइलेज, लाइपेज और न्यूक्लिएज। क्लियर है सर? अब बताइए इन छह में से, छह में से कौन सा एंजाइम है जो सबसे पहले एक्टिवेट होता है? इन छह एंजाइम में से, पेनक्रियाटिक जूस के इन छह एंजाइम में से कौन सा एंजाइम है जो सबसे पहले एक्टिवेट होता है? जल्दी से बोलो भाई। ट्रिप्सिनोजन सबसे पहले एक्टिवेट होता है। कौन सबसे पहले एक्टिवेट होता है? ट्रिप्सिनोजन। अब बताइए जो ट्रिप्सिनोजन है, ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट कौन सा एंजाइम कराता है? कौन सा एंजाइम है जो ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट कराता है? जल्दी से बोलो भाई। कौन सा एंजाइम है जो ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट कराता है? फास्ट जल्दी से बताइए। ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कौन कन्वर्ट कराता है यार? जल्दी से बोलो, थक गए हो क्या? बोलो भाई। हाँ जल्दी से। इंटेरोकाइनेस, बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। चलिए अच्छा, ये जो डक्ट है, इस डक्ट का नाम होता है पेनक्रियाटिक डक्ट। क्या नाम होता है? पेनक्रियाटिक डक्ट। अब बताइए जो कॉमन, कॉमन बाइल डक्ट है, ये जाकर के जब पेनक्रियाटिक डक्ट में खुलेगी तो इस डक्ट का नाम क्या कहलाता है? इसे कहते हैं common hepatopancreatic duct. Common hepatopancreatic duct जब डिओडिनम में खुलती है तो बताइए यहां पर जो स्फिंक्टर है उस स्फिंक्टर का नाम बताइए। जब कॉमन हेपेटोपैनक्रियाटिक डक्ट डिओडिनम में खुलती है तो वहां पर जो स्फिंक्टर होता है, स्फिंक्टर ऑफ ओडाई, क्या बात है अंजलि यादव जी, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स किया आपने। Sphincter of Oddi is the right answer, बिल्कुल सही बात है, sphincter of Oddi is the right answer. चलिए बहुत अच्छे, बोलो ये बात समझ में आ रही है आपको? ये सेशन अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है? यू जस्ट टेल मी। और अगर अच्छा लग रहा है तो थोड़ा सा लाइक करिए, थोड़ा सा शेयर करिए, ताकि यहां पर बच्चों की प्रेजेंस बढ़े और हम सारे टीचरों का, टीचर्स का थोड़ा सा मॉरल, मॉरल बढ़ेगा, हमारे आने वाले टीचर्स और अच्छे से आपको डिलीवरी कर पाए और, और अच्छे से मेहनत कर पाए। तो आपको थोड़ा सा पार्टिसिपेट करना है, थोड़ा सा इस लिंक को थोड़ा सा शेयर करिए, थोड़ा सा लाइक करिए सर, है ना, ताकि हम लोग को थोड़ा सा मेहनत का थोड़ा सा फल मिले, है ना, हमें ऐसा लगे कि हाँ हम कुछ काम जो कर रहे हैं वो आप उसको अप्रिसिएट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, है ना। तो प्रेजेंस बढ़ाइए तो अच्छा लगेगा। हाँ हाँ, च-, चेतन मीना, चेतन साहब कह रहे हैं हाय ज्योति, हेलो चेतन, हमसे बात करो भाई, ज्योति से बाद में बात करना बेटा। चलिए इधर आइए, चलिए लक्ष्य अपने दिमाग में रखिए सर, भटकने का नहीं सर, है ना सर, अगर आप डाइवर्ट होंगे तो गलत बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। नितिन राजपूत, त्रिवेणी संगम प्रयाग, हेलो बेटा। चलिए विशाल, मिसाल, चलिए आ, हाँ इशिता शुक्ला, चलिए बहुत अच्छे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपके लिए है, बताइए प्यारे प्यारे बच्चों, हमारा जो इंटेस्टाइनल जूस है, इंटेस्टाइनल जूस जिसे हम कहते हैं complete digestive juice, intestinal juice जो कंप्लीट डाइजेस्टिव जूस है, ये कंप्लीट डाइजेस्टिव जूस में मेजर कितने टाइप के एंजाइम्स हैं, मेजर कितने टाइप के एंजाइम्स हैं, जल्दी से बताइए।
जल्दी से बताइए। डॉक्टर एम एस त्रिवेदी संगम प्रयाग, बहुत अच्छा हूं बेटा मैं। चलिए आगे बताइए, कितने टाइप के हैं? चार टाइप के। ये पांच टाइप के कौन बता रहा है? नितिन राजपूत बता रहे हैं पांच टाइप के। पांच टाइप के नहीं है, कितने टाइप के? चार टाइप के। डाइसैक्राइडेजेस, डाइपेप्टाइडेजेस, लाइपेजेस, न्यूक्लियोसाइडेजेस। अच्छा बताइए, जो हमारा गैस्ट्रिक जूस है, किसकी बात कर रहे हैं हम? गैस्ट्रिक जूस की बात करें। हमारा जो गैस्ट्रिक जूस है उसको बनाने के लिए कितनी गैस्ट्रिक ग्लैंड्स की जरूरत पड़ती है? जल्दी से बताइए, कितने टाइप की गैस्ट्रिक ग्लैंड्स पाई जाती है हमारे स्टमक में? बताइए कितने टाइप की गैस्ट्रिक ग्लैंड्स है? तीन टाइप की, म्यूकस नेक सेल, पेप्टिक और चीफ सेल, पैराइटल और ऑक्जेंटिक सेल। बताइए इन तीनों में से कौन निकालता है इंट्रिंसिक फैक्टर? कौन सी कौन सी कौन सी ग्लैंड है जो इंट्रिंसिक फैक्टर निकालती है? जल्दी से बोलो भाई। हाँ अच्छा, ओमकार बोल रहे हैं, ठीक है, चलिए कौन सी निकालती है सर? पैराइटल। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपसे, कौन सी गैस्ट्रिक ग्लैंड है? देखिए सर तीन टाइप की गैस्ट्रिक ग्लैंड है बेटा जी। कितने टाइप की गैस्ट्रिक ग्लैंड है? तीन टाइप की। एक है म्यूकस नेक सेल, जिस जो म्यूकस निकालती है, पेप्टिक और चीफ सेल जो निकालती है पेप्सिनोजन, पैराइटल और ऑक्सेंटिक सेल क्या निकालती है? एचसीएल और इंट्रिंसिक फैक्टर, है ना। NEET में क्वेश्चन आया, इन तीनों में से, इन तीनों में से कौन सी ग्लैंड है जो इरेथ्रोपोइसिस में मदद करती है? बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए। पैराइटल और ऑक्सेंटिक सेल। देखिए पैराइटल और ऑक्सेंटिक सेल निकालती है इंट्रिंसिक फैक्टर, और इंट्रिंसिक फैक्टर विटामिन बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब करता है। और ये क्वेश्चन NEET 2016 में यहां से आया है सर। तो इंट्रिंसिक फैक्टर क्या करता है? विटामिन बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब करता है, विटामिन बी ट्वेल्व माइटोसिस करने में मदद करती है। और जब हमारी आरबीसी बनेगी तो माइटोसिस से ही बनेगी। क्लियर है सर? चलिए तो आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं इस, इसी क्रम में। सर हमारे स्टमक में एक एंजाइम है, हमारे स्टमक में एक एंजाइम होता है रेनिन। तो उस रेनिन का spelling R E double N I N है कि R E N I N है? जल्दी से बताइए इनमें से कौन है? R E double N I N है कि R E N I N है? जल्दी से बोलो भाई, इस रेनिन का स्पेलिंग क्या है? जल्दी से बोलो भाई। बेटा ये चैप्टर है digestion and absorption, chapter 16 है, ह्यूमन फिजियोलॉजी का पहला chapter. Rennin, yes, R E double N I N. और ये वाला जो रेनिन है वो हमारे ये निकलता है जेजी एपरेटस से, जो कि हमारे पाया जाता है जस्टा ग्लोमेरुलर ऑपरेटस, हमारी किडनी में पाया जाता है। क्लियर है सर? जस्टा ग्लोमेरुलर ऑपरेटस कहां पाया जाता है? हमारी किडनी में पाया जाता है। चलिए देन इसके बाद बेटा एक बात बताइए, ये जो रेनिन है, रेनिन जब स्टमक से निकलता है, ध्यान दीजिएगा, जब रेनिन जब स्टमक से निकलता है तो निकलता है ये प्रो रेनिन के फॉर्म में, है ना, R E double N I N. तो बताइए प्रो रेनिन को R E double N I N में कौन कन्वर्ट करता है? प्रो रेनिन को रेनिन में कौन कन्वर्ट करता है? प्रो रेनिन को रेनिन में कौन कन्वर्ट करता है? जल्दी से बोलो भाई। प्रो रेनिन को रेनिन में कौन कन्वर्ट करता है? प्रशांत वर्मा एचसीएल कन्वर्ट करता है। बहुत अच्छे, एचसीएल। बताइए निकलने वाला जो एचसीएल है, हमारे, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में जो निकलने वाला एचसीएल है, इस एचसीएल का पीएच बताइए। एचसीएल का पीएच जल्दी से बोलो भाई। एचसीएल का पीएच जल्दी से बोलो भाई। एचसीएल का पीएच कितना है? 1.8, 1.8 है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। एचसीएल का पीएच कितना है? 1.8 है। बहुत अच्छे। चलिए बताइए मैक्सिमम Absorption कहां होता है? स्टमक में, इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन में कि लार्ज इंटेस्टाइन में कि माउथ में? मैक्सिमम Absorption कहां होता है? मैक्सिमम Absorption कहां होता है? मैक्सिमम Absorption कहां होता है? मैक्सिमम Absorption कहां है? मैक्सिमम Absorption कहां है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। मैक्सिमम Absorption कहां पर है भाई? मैक्सिमम Absorption कहां पर है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। मैक्सिमम Absorption कहां पर है? स्मॉल इंटेस्टाइन में होगा। बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट बताइए भैया, नेक्स्ट बताइए। अगर हम कहें, अगर हम आपसे एक बात कहें, अगर हम आपसे कहें कि वन कैलोरी, वन कैलोरी बराबर क्या होता है? What is the one calorie? One calorie किसका वैल्यू है? वन कैलोरी किसका वैल्यू है? हेलो हिमांशु पटेल बेटा, hello, very good, good morning. One calorie किसका वैल्यू है? उस हीट एनर्जी का जब हमें वन ग्राम, वन ग्राम वाटर को, वन ग्राम वाटर का मान लिया टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस है, ठीक, तो इस वन ग्राम वाटर का टेम्परेचर हमने 26 डिग्री सेल्सियस कर दिया, तो यहां पर इंक्रीज कितना डिग्री किया? वन डिग्री। तो वन ग्राम वाटर का वन डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने के लिए हमें जितनी हीट एनर्जी देनी पड़ती है, that is the one calorie, that is the one calorie, है ना। Increase in the heat energy in one gram, बिल्कुल सही नारायण सिंह, बिल्कुल सही बात है। चलिए अगर हम कहें कि वन किलो कैलोरी क्या है, what is the one kilo calorie, जल्दी से राइट डाउन करो, समझ में आ रहा है ना सर? वन किलो कैलोरी क्या है, फास्ट आंसर करिए। वन किलो कैलोरी जल्दी से बोलो भाई, वन किलो कैलोरी बेटा जी, one kilo calorie, one kilo calorie क्या है? तो यहां पर चीजें जस्ट अपोजिट हो जाएंगी। अपोजिट हो जाएंगी मतलब क्या भैया, वन केजी वाटर, वन किलोग्राम वाटर का वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाने में जितना हीट एनर्जी देना पड़ता है वो हमारा क्या हो गया, वन किलो कैलोरी। क्लियर है भैया? डन। चलिए बताइए जॉइंडिस क्या होता है, व्हाट इज जॉइंडिस? जॉइंडिस क्या होता है जल्दी से बताइए, व्हाट इज द जॉइंडिस? जॉइंडिस में क्या होता है? लीवर डिसफंक्शनिंग को जॉइंडिस कहते हैं। लीवर डिसफंक्शनिंग को हम लोग क्या कहते हैं? जॉइंडिस। क्लियर है सर? हाँ नेहा साक्या बिल्कुल सही बात। लीवर अफेक्टेड होगा तो उसे हम क्या कहेंगे? जॉइंडिस कहेंगे। अच्छा बेटा जी एक बात बता दो, एक बात बता दो, माल्टोज, माल्टोज डाइसैकेराइड है कि पॉलीसैकेराइड है? माल्टोज क्या है? माल्टोज डाइसैकेराइड है कि पॉलीसैकेराइड है? जल्दी से बोलो भाई, माल्टोज डाइसैकेराइड है कि पॉलीसैकेराइड है? जल्दी से बोलो भाई, माल्टोज डाइसैकेराइड की पॉलीसैकेराइड?
डाइसेक्राइड। तो कौन कौन से कंपोनेंट मिलकर के माल्टोज बनता है? जल्दी से बोलो भाई, माल्टोज किस किस से मिलकर के माल्टोज बनता है? Maltose, glucose plus glucose is maltose, बिल्कुल सही बात है सर। बताइए लैक्टोज किससे मिलकर बनता है? लैक्टोज, लैक्टोज जो डाइसेक्राइड है वो दो कौन से कंपोनेंट है? Glucose plus galactose is the right answer, बिल्कुल सही बात है सर। चलिए नेक्स्ट बताइए, सुक्रोज किससे मिलकर बनता है? सुक्रोज, सुक्रोज में कौन से दो दो मोनोमर्स हैं? बिल्कुल glucose plus fructose is the right answer, बिल्कुल सही बात है, क्या बात है, बहुत अच्छे बच्चों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ बेटा जी मुझे आप, आपका जो पीईएम है भैया, पीईएम इसका फुल फॉर्म बताओ भाई, पीईएम का नाम बताइए, पीईएम का फुल फॉर्म बताइए, पीईएम का फुल फॉर्म बताइए जल्दी से, पीईएम का फुल फॉर्म जल्दी से बोलो भाई, पीईएम का फुल फॉर्म क्या है? पीईएम का फुल फॉर्म क्या है? बिल्कुल सही बात है, आशीष कटियार, अंशी कटियार ने एकदम सही बताया है, प्रोटीन एनर्जी माल फंक्शनिंग। तो बताइए एक है क्वासरकोर और एक है मेरिस्मस, दोनों में से इन्फेंट में कौन सा होता है? मेरिस्मस और क्वासरकोर में से इन्फेंट में कौन सा होता है? जल्दी से बोलो भाई, मेरिस्मस और क्वासरकोर में से इन्फेंट में कौन सा होता है? जल्दी से बोलो भाई, मेरिस्मस और क्वासरकोर में से इन्फेंट में किसमें होता, कौन सा होता है? इन्फेंट्स में कौन सा होगा? बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, क्या बात है भैया, इन्फेंट्स में होगा मेरिस्मस। बहुत अच्छे बच्चों। चलिए अब आपके लिए हम 20 क्वेश्चंस लेकर आए हैं, 20 क्वेश्चंस, और ये रैपिड डिवीजन है सर, रैपिड। चलिए fast, are you ready for guys? ये 20 क्वेश्चंस हैं, हमें फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं। बताइए सारे बच्चा लोग रेडी हैं? बहुत तेजी के साथ आंसर करना है। चलिए बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए, रिस्पॉन्स करिए। Are you ready new session के लिए? जल्दी से बोलो भाई। बिल्कुल आंसर भी आ गया। फर्स्ट सॉ करी करी जिसने सेल को, वो क्या है? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट को, next and next fill in the blank, भैया यहां पर फिल इन द ब्लैंक्स में क्या आएगा? 1838, 1838, यहां पे बात क्या आएगा? ए जर्मन बॉटनिस्ट कौन थे 1838 में? हाँ बिल्कुल जल्दी से बताइए, Matthew Schleiden is the right answer, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। चलिए next question, next question, 1839 British zoologist reported the cell had दिन, तो इसमें क्या हो जाएगा? इसमें आंसर क्या होगा? जल्दी से जल्दी से, फास्ट फास्ट फास्ट, मैं देख रहा हूं, मैं कमेंट बॉक्स में देख रहा हूं आपके कमेंट। चलिए जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, फास्ट। क्वेश्चन दिख रहा है सबको? सबको क्वेश्चन दिख रहा है? जल्दी से बोलो भाई, क्या बात है साहब। 1838 में कौन आया था? स्वान आया था, और इन्होंने क्या बताया? प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में। Very good. Next question, Rudolf Virchow first explain किया था सेल डिवीजन को, तो भैया रोडोल्फ विर्चो ने इसको कब एक्सप्लेन किया था? किस ईयर में, किस ईयर में, किस ईयर में, किस ईयर में भैया एक्सप्लेन किया था? भैया 1855 है ना सर? बहुत अच्छे बहुत अच्छे, फास्ट फास्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, animal cell contain another non membrane bond, animal, animal cell contain another non membrane bound organelle, क्या कहेंगे? जल्दी से बोलो भाई, कौन सा नॉन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल कौन सा एनिमल सेल में? जल्दी से बोलो भाई, fast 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 fast. Yes, ribosome नहीं है, सेंट्रियोल है, सेंट्रियोल। यहां पर आंसर क्या जाएगा?
यहां पर आंसर क्या जाएगा बोलो, जल्दी से बोलो भाई। यहां पर आंसर जाएगा तुम्हारा सेंट्रियोल जाएगा। Next question, next question, mycoplasma smallest cell only कितना होता है सर? माइकोप्लाज्मा कितना होता है? Point three. And back while the bacteria, bacteria कितना, जल्दी से बोलो भाई, बैक्टीरिया कितना है बोलो भाई, बैक्टीरिया कितना है? Three to five micrometer. Yes yes yes. आगे बढ़ते हैं, fast, come on fast. Human red blood cell about diameter कितना, जल्दी से फास्ट, जल्दी से फास्ट आंसर करो, फास्ट जल्दी से, कितना होगा? Seven micrometer is the right answer, seven micrometer right answer. चलिए next, four basic shape of bacteria, red rod shape कौन सा होगा? रॉड शेप क्या होगा? बेसिलस। स्फेरिकल कौन होगा? स्पाइरल। कॉमा शेप कौन कौन सा होगा? विब्रियो। और स्पाइरल कौन होगा? कोकाई। चलिए next, next, in addition to genomic DNA many bacteria have small outside genome and the small DNA and the these small DNA are called. जल्दी से बोलो भाई, क्या फिल इन द ब्लैंक्स में क्या आएगा? जल्दी से बोलो भाई। यहां पर आ जाएगा तुम्हारा सर्कुलर डीएनए, क्या आ जाएगा? सर्कुलर डीएनए आउटसाइड। और दूसरा जो यहां पर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा? वो आएगा तुम्हारा प्लाज्मिड। क्या आ जाएगा? प्लाज्मिड। कमान क्विक फास्ट, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। Next question, next question, no no organelle like the one the eukaryotes are found in the prokaryote except, जल्दी से बोलो एक्सेप्ट फॉर, इसका आंसर क्या होगा? जल्दी से बोलो भाई, राइबोसोम। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ribosome. Next question, next question, glycocalyx could be the loose sheath, और ये इसे हम क्या कहते हैं? Loose sheath. Fill in the blank, it may be thick और टफ। जल्दी से बोलो भाई, फर्स्ट क्या जल्दी से फर्स्ट और second fill in the blank को करो। ये कौन सी है? स्लिमी लेयर होगी, स्लिमी लेयर है ना। ग्लाइकोकैलिक्स या, सो, या तो कैसी हो सकती है, या तो हो सकती है तुम्हारी स्लाइम लेयर, और या तो कैसी हो सकती है भैया, या तो हो सकती है capsulated. Next question, next question, twelve question, जल्दी से जल्दी से fast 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 fast, जल्दी से जल्दी से करो भैया। The, the, uh, the filling the blanks are elongated tubule structure made up of the special protein. चलिए बताइए ट्वेल्व क्वेश्चन में क्या भरेंगे आप, क्या जल्दी से बोलिए। Pili, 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 yes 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 yes, very good. Prokaryotic cell में हम लोगों ने पढ़ा था। Next, in prokaryotic ribosome, in prokaryotic ribosome किसकी बात कर रहा है? Prokaryotic ribosome associated with the plasma membrane and they are about, ये होते हैं, जल्दी से बोलो भाई कितनी लेंथ के, बताया था मैंने आपको 15 नैनोमीटर टू 20 नैनोमीटर इनकी लेंथ होती है। Next question, next question, animal cell have filling the blank which which are absent in the most of all plant cell, जल्दी all part of the cell. 14 question का आंसर दीजिए फास्ट, जल्दी से बोलो भाई। हाँ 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 चलिए मैं आ जाता हूं, बताइए। हाँ सेल वॉल नहीं, सेल वॉल नहीं, सेल वॉल नहीं सर प्लीज हिंदी में। हाँ अच्छा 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 जल्दी से बताइए। Animal cell have which are absent in almost, क्या कह रहा है सर, क्या होगा? 14 क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बोलो भाई। Centriole is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्या कह रहा है, detail structure of cell membrane are was studied only the after the advancement of electron microscope in, बताओ 15 में क्या होगा? 15, 15 इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप कब खोजा गया? 1950। ओके सर, चलिए आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं। In human beings the membrane of eukaryotes, मेम्ब्रेन ऑफ इरेथ्रोसाइट्स, जिन्हें बोलते हैं हम लोग आपका अप्रोक्सीमेटली, कह रहा है इसमें प्रोटीन कंटेंट कितना है, लिपिड कंटेंट कितना है। प्रोटीन कंटेंट इज 52% और लिपिड कंटेंट इज 40%। अभी अभी पढ़ाया था मैंने, रिवीजन किया था। Next, in an improve model of structure of membrane was proposed by, improve model किसने प्रपोज किया, इंप्रूव मॉडल किसने प्रपोज किया, जल्दी से बोलो भाई। 17 क्वेश्चन का आंसर किसने, सेंगर एंड निकोलसन साहब ने। कब किया था, 1972, है ना, 1970, 1972 में किया था सर। और इसे भैया नाम क्या दिया गया था, इसे नाम दिया गया था फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। क्या नाम दिया गया था, fluid mosaic model. Very good, rapid fire, rapid fire, एकदम रैपिड फायर। चलिए रैपिड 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 रैपिड, ए भैया ए अरे wait minute, wait a minute, wait a minute, just wait a minute. चलिए हाँ आ गया, ओके सर, क्लियर। चलिए next question, next question, Golgi cisternae are arrange near the nucleus with distinct convex, convex face को क्या कहेंगे, जल्दी से बोलो भाई। Convex face, convex 18 question, convex face को क्या कहेंगे और कॉन्केव को क्या बोलेंगे, जल्दी से बोलो भाई। सिस फेस, कॉन्वेक्स कौन सा होता है, कॉन्वेक्स कौन सा होता है, सिस फेस और फार्मिंग फेस, इसे हम लोग क्या कहते हैं, सिस फेस, या फिर इसे हम लोग क्या कहते हैं, फार्मिंग फेस। और कॉन्केव कौन सा होगा, कॉन्केव कौन सा होगा बोलो भाई, कॉन्केव कौन सा है सर, जल्दी से बोलो भाई, फार्मिंग मैचुरेशन फेस को कहते हैं। नेक्स्ट भैया, नेक्स्ट क्वेश्चन, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में कौन कौन सी चीजें आएंगी, जल्दी से बोलो भाई, राइट डाउन करो, राइट डाउन करो फास्ट, बहुत तेजी के साथ, बहुत तेजी के साथ, जल्दी से जल्दी से जल्दी से, फास्ट फास्ट बेटा जी, फास्ट फास्ट रिस्पॉन्स करिए, जल्दी से फास्ट रिस्पॉन्स करिए। कह रहा एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम इंक्लूड्स, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में पाया जाता है, क्या पाया जाता है, ईआर पाया जाता है, है कि नहीं, गोल्गी ऑपरेटस है ना, गोल्गी बॉडी पाया जाएगा, और क्या पाया जाएगा, गोल्गी कॉम्प्लेक्स पाया जाएगा, लाइसोसोम पाया जाएगा, और क्या पाए जाएंगे, वैक्यूल्स पाए जाएंगे, है भैया। 20 question, short and long arm of the sub metacentric chromosome, कह रहा है कि यहां पर जो शॉर्ट आर्म है, शॉर्ट आर्म को हम लोग क्या कहते हैं, NEET में आया क्वेश्चन है, इसे बोलते हैं पी आर्म, और बेटा लॉन्ग आर्म को क्या बोलते हैं, क्यू आर्म कहते हैं, है ना sir. Next question, concept of omni cellular और e cellular regard the cell division first propose by, पहली बार ये किसने प्रपोज किया था, बोलो भैया, फर्स्ट टाइम ये किसने प्रपोज किया था, जल्दी से बोलो भैया, फर्स्ट टाइम ये किसने प्रपोज किया था, रोडल्फ विर्चो इन 1855। बहुत अच्छे बच्चों, Rudolf Virchow in 1855। Golgi complex participate in the formation of, Golgi body किसके फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करता है, जल्दी से बोलो भाई, सिक्रीशन ऑफ वेसाइकल्स में, बहुत अच्छे, सिक्रीशन ऑफ वेसाइकल्स में। मेरे बच्चों, मेरे जुनून का नतीजा जरूर निकलेगा, तुम देख लेना, ये जो मेरा जुनून है ना, इसका नतीजा तुम जरूर निकालोगे, है ना। इसी स्याही समुंदर से नूर निकलेगा। तुम मेरे समुंदर हो, यूट्यूब पे मेरे सारे बच्चे क्या हैं, समुंदर हैं, उसी से क्या निकलेगा, नूर निकलेगा। और भैया ना तुम्हारे, ना तुम्हारे टीचर से, ना तुम्हारे माता पिता से, तुम्हारा NEET का एग्जाम तो केवल तुम ही तुम्हारे हाथों से ही निकलेगा।
वो तुम्हारे हाथों से ही निकलेगा। क्या बोलते हैं ना, हम सफर से ना किसी, ना हम नसी से, ये तुम्हारे पांव का कांटा केवल तुम ही से निकलेगा। समझ रहे ना सर? मेहनत तुम्ही को करनी पड़ेगी, किसी और से तुम्हारे पांव का कांटा नहीं निकलेगा। हाँ, हम लोग आपको गाइड कर सकते हैं, बता सकते हैं कि आपको ऐसे करना है या कैसे करना है, उसमें हम लोग केवल अपना कंट्रीब्यूशन इस तरीके से देख सकते हैं, लेकिन आपको मेहनत आपको ही करनी है। आपकी मेहनत है उसी का आपको रिजल्ट मिलेगा, और किसी के करने से कुछ नहीं होगा। बात समझना मेरी बात। और I hope आप सभी को हमारा ये session अच्छा लगा होगा, आपको इसमें, आपको इसका बेनिफिट मिला होगा, है ना सर? आपको अगर इसको बेनिफिट मिला है तो भैया आप बिल्कुल भी कमेंट में बताइएगा, और अगर कोई आपको दिक्कत हुई है आप बिल्कुल कमेंट में बताइएगा कि आपको क्या दिक्कतें हुई हैं, हम उसके ऊपर काम करेंगे। क्लियर है सर? भैया ध्यान से सुनेगा और मेरी कही हुई हर एक बात को याद जरूर रखना भाई साहब। आज मैंने आपसे दो चार बातें कही हैं। मैंने क्या कहा है भैया? मैंने आपसे कहा है अगर तुम उस इंसान को ढूंढ रहे हो जो तुम्हें ऊपर ले जाए, तुम्हारे, तुम्हें सफल बनाए, तो वो केवल तुम हो। और हाथ बांधने, बांधकर, हाथ बांधे क्यों खड़े हो हादसों के सामने, और हाथ से कुछ नहीं है तुम्हारे हौसलों के सामने। तो भैया मेरी बात को ध्यान रखिएगा। और मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, बहुत अच्छा लगा आपसे, बहुत इंजॉय किया मैंने इस session को। आपने, आपको ये session कैसा लगा? अब आगे का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन session है हमारा cell the unit of life का, वो हमारे बहुत ही प्यारे से, बहुत ही स्मार्ट से और बहुत ही एनर्जेटिक, बहुत ही, बहुत ही क्वालिफाइड डॉक्टर सर, सर हमारे डॉक्टर मनीष सर जो हैं आपको इस चैप्टर के questions कराएंगे, है ना। और वो इतने अच्छे तरीके से questions को एक्सप्लेन करते हैं ना, एकदम आपका पूरा चैप्टर ना एकदम हो जाएगा ना रवाड़ी, रबड़ी मलाई जैसा, एकदम उठा के भाई साहब एकदम ना मक्खन मलाई, है ना, एकदम मस्त तरीके से आपका जो है क्वेश्चन कराने आ रहे हैं हमारे बहुत ही प्यारे से सर डॉक्टर मनीष सर। आइए सर, सारे बच्चे आपका बहुत सारा इंतजार कर रहे हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
सर आपने तो एकदम धुआंधार session कराया, मजा आ गया हमको भी।
Thank you sir, thank you sir.
पूरे डेढ़ घंटे हम भी देख रहे थे आपका session.
अच्छा सर, थैंक यू सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए सर।
Thank you sir. तो प्यारे बच्चों, आप लोगों ने बहुत ही धुआंधार session देखा डॉक्टर हरिओम सर का, जिन्होंने आज एकदम रौला कर दिया, एकदम धुआं धुआं कर दिया। चलिए आप लोगों ने रैपिड फायर कर लिया होगा, प्लस एनसीईआरटी भी कर लिया होगा। चलिए आप तैयार हो जाइए क्वेश्चन session के लिए। चलिए सब लोग रेडी हैं क्या? बोलिए, एवरीवन इज रेडी? हाँ हाँ, धुआंधार वाटरफॉल पूरा एकदम झक्कास। क्या भैया पवन जी इतना लेट करेंगे? तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने पेश है, 2021 का, 2022 का क्वेश्चन है। चलिए जवाब दीजिए फटाक से। मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक, सब मेटासेंट्रिक, टीलोसेंट्रिक का मैचिंग आया था, तो आपको ये भी अंदाजा हो जाएगा कि कैसा क्वेश्चन आता है। भाई 2022 का क्वेश्चन है, जवाब दीजिए। तो यानी बेटा ये कम से कम चार बार क्वेश्चन आया है, चार बार कम से कम ये क्वेश्चन आया है पोजीशन ऑफ सेंट्रोमियर। तो देखो भैया हमको तो कुछ नहीं पता है, अगर हम देखें और ढूंढें तो हमको लगता है कि मेटासेंट्रिक में मिडिल वर्ड ढूंढना चाहिए। मेटासेंट्रिक में क्या? मिडिल। लो भैया यहाँ पे क्या आ गया? मिडिल। तो ए हो गया थर्ड। लो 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 लो, हे देखो, हे देखो आंसर चौथा दिख रहा है कि नहीं तुम लोगों को? चौथा ऑप्शन ही नहीं दिख रहा है बेचारों को, क्या करें। लो अब दिख गया होगा। अब देखो ए थर्ड, लो आंसर आ गया, काम खत्म, टेंशन नहीं लेने का। बनाओ की मैचिंग आए, बनाओ की मैचिंग आए। तो भैया हमको मेटासेंट्रिक में मिडिल देखना होता है, एक्रोसेंट्रिक में देखना होता है क्लोज टू इट्स एंड, अपने एंड के समीप हो। सब मेटासेंट्रिक में देखना होता है स्लाइटली अवे फ्रॉम मिडिल, और टीलोसेंट्रिक में देखना होता है टर्मिनल या एट द एंड। क्लियर हो गया बेटा? क्लियर क्लियर। तो ए हो गया थर्ड, बी हो गया फर्स्ट, सी हो गया फोर, डी हो गया सेकंड। कर ले जाएंगे आप लोग, हाँ टेंशन नहीं लेने का, सिलेक्शन करके दूसरों को टेंशन दो कि भैया हमने ले लिया, तुम्हारे जो हेटर हैं। Which of the following statement with respect to endoplasmic reticulum is incorrect? कम से कम बेटा अभी यही क्वेश्चन देखना, दूसरी तीसरी बार रिवाइज हुआ होगा। S E R is devoid of ribosome, in prokaryote only R E R present, S E R the site of lipid synthesis, R E R has ribosome attach to E R. तो बेटा पूछा गया इनकरेक्ट, तो भैया आपको पता होगा कि प्रोकैरियोट में membrane bound cell organelle absent होते हैं। फिर तो बोलो प्रोकैरियोट में membrane bound cell organelle absent होते हैं, सिर्फ एक ही सेल ऑर्गेनल होता है प्रोकैरियोट में जिसका नाम होता है राइबोसोम, सेवेंटी वन टाइप का होता है, वही प्रेजेंट होता है जो कि नॉन मेम्ब्रेनस होता है। उसको छोड़ के बाकी कोई भी मेम्ब्रेनस सिस्टम आपका प्रोकैरियोट में नहीं पाया जाता है। तो भाई प्रोकैरियोट में आर ई आर की बात है, छोड़ दो। बाकी आपको पता है एस ई आर में राइबोसोम नहीं होगा, स्मूथ होगा, आर ई आर में राइबोसोम होगा, एस ई आर लिपिड बनाएगा, आर ई आर प्रोटीन बनाएगा। Which of the following is an incorrect statement? चलिए बताइए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। Microbodies are present both in plant and animal cell. The perinuclear space form a barrier between the materials present inside the nucleus and the cytoplasm. Nuclear pore act as a passage for protein and RNA molecule in both direction. Mature sieve tube element possesses a conspicuous nucleus. बेटा आपको पता है कि माइक्रोबॉडीज प्लांट और एनिमल में दोनों में पाई जाती है, दो प्रकार की होती है बेटा। एक होता है ग्लाइऑक्सीसोम, एक का नाम होता है ग्लाइऑक्सीसोम और एक का नाम होता है परऑक्सीसोम।
परऑक्सीसोम बेटा प्लांट और एनिमल दोनों में पाया जाता है, और ग्लाइऑक्सीसोम खाली प्लांट में पाया जाता है, जर्मिनेटिंग सीड में दिखता है, ऑक्सीडेशन ऑफ फैट करता है। ठीक है, काम खत्म। पेरी न्यूक्लियर स्पेस, अरे आउटर और इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच की जो स्पेस होता है उसको बोलते हैं पेरी न्यूक्लियर स्पेस। डायमीटर अगर पूछा जाए तो कभी बचवा लोग बता देना 10 से 50 नैनोमीटर। फिर तो बोलो 10 से 50 नैनोमीटर इंपॉर्टेंट है। और न्यूक्लियर पोर है भैया, फ्यूजन ऑफ दो मेम्ब्रेन, दोनों मेम्ब्रेन के फ्यूजन से बनेगी, और अंदर की चीज बाहर, बाहर की चीज अंदर। लेकिन सीव ट्यूब में आपका जो मैच्योर होता है वहां पे न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, और लिखा है कॉन्स्पिक्यूअस, इसलिए गलत हो जाएगा। और इसके अलावा एक एग्जांपल होगा आरबीसी। आरबीसी एनिमल सेल में पाया जाता है और सीव ट्यूब प्लांट सेल में पाया जाता है, जिसमें न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसमें न्यूक्लियस एक से ज्यादा पाया जाता है, जैसे कि पैरामीशियम कॉडेटम, एक माइक्रो और एक मैक्रो। माइक्रो न्यूक्लियस उसका रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व होगा और मैक्रो न्यूक्लियस उसके मेटाबॉलिक फंक्शन को देखेगा। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, मैचिंग का फटाक से जवाब दीजिए। पहले देखिए पूरा ऑप्शन दिख रहा है कि नहीं आप लोगों को। हाँ ठीक है, थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। लो चलिए मैच करो, मैच करो। क्रिस्टी, थैलाक्वाइड, सेंट्रोमियर, सिस्टर्नी। तो बेटा आपको पता है क्रिस्टी होता है इनफोल्डिंग ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, ए हो गया थर्ड, ए थर्ड। लो ऐसा क्या हो गया सेकंड आंसर, इसको कहते हैं प्रो प्लेयर। कौन सा player? Pro player. Pro player वही होता है कि जो मैचिंग को एक बार में या दो बार में निकाल लें। अगर आपने चारों मैचिंग कराई मतलब कि आप प्रो प्लेयर नहीं है, नूब हो, और आपको क्वेश्चन जैसे कई सारे बच्चे मिलते हैं सर बायो करने में डेढ़ घंटा लग गया, इसीलिए लगता है, इसीलिए लगता है। थाइलाकॉइड बेटा आपका पाया जाएगा, मेम्ब्रेनस सैक होगा स्टोमा प्लास्टिड में, सेंट्रोमियर आपका प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन होता है और सिस्टर्नी होता है। Disc shaped sac in Golgi apparatus, point five to one micrometer इसका क्या होता है डायमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन द लो दूसरी बार आया भाई, दूसरी बार आया, 2022 में भी आया और 2021 में आया है, अभी तुमको दिखाया था 2022 में मैचिंग करके आया है और 2021 में एक के बारे में पूछ लिया। अगर मिडिल होगा तो कौन सा होगा, मिडिल होगा तो कौन सा होगा? हाँ बेटा फास्ट करा रहे हैं, पांच क्वेश्चन हो गया। मिडिल होगा तो कौन सा होगा बेटा आपका मेटासेंट्रिक। तो मिडिल होगा तो metacentric, close to its end होगा तो acrocentric, slightly away from middle होगा तो सब मेटासेंट्रिक, टर्मिनल होगा या एट द एंड होगा तो टीलोसेंट्रिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 2021 का इंडो मेम्ब्रेन सिस्टम का कौन कौन सा होगा, कौन कौन से सेल ऑर्गेनल बेटा इंडो मेम्ब्रेन सिस्टम में आते हैं, कौन कौन से सेल ऑर्गेनल इंडो मेम्ब्रेन सिस्टम में आते हैं?
यस, तो बेटा एक फार्मूला आपको याद होगा, गर्ल वी। क्या याद होगा? Girl V, Golgi body, endoplasmic reticulum, lysosome and vacuole. Mitochondria, peroxisome और आपका क्लोरोप्लास्ट ए नहीं आते हैं। तो देखिए यहां पे दिया माइटोकॉन्ड्रिया, यहां पे दिया माइटोकॉन्ड्रिया, यहां पे दिया है माइटोकॉन्ड्रिया। इसको अगर हम पूरा ना पढ़े तो पहला आंसर आ गया। तो बेटा इसको एलिमिनेशन रूल से करोगे तो बहुत तेजी से हो गया, नहीं तो आपको हर ऑप्शन को ढंग से पढ़ना पड़ेगा। देखो इसमें देखा मैंने माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं आता है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं आता है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं आता है। या परऑक्सीसोम ढूंढो या तो क्लोरोप्लास्ट, जिनमें नहीं है वो आंसर हो गया। तो तेजी से करने का तरीका सीखिए आप लोग, आप तो कर लेते हो, बहुत अच्छे बच्चे हो। चलिए बच्चा next question, which is the important site of formation of glycoprotein and glycolipid in eukaryotic cell? Golgi bodies, polysomes, endoplasmic reticulum, peroxisomes. चलिए बच्चों जवाब दीजिए। यस, तो बेटा ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड आ जाए, देखो प्रोटीन अगर अकेला हो तो आरईआर, लिपिड अकेला हो तो आपका एसईआर, लेकिन अगर ग्लाइको वर्ड आ जाए तो मोस्ट केस में आंसर क्या हो जाएगा बेटा? गोल्गी बॉडीज। क्या हो जाएगा? गोल्गी बॉडीज। ठीक है, पॉलीसोम बेटा सिंगल एमआरएनए से ढेर सारे राइबोसोम जो जुड़ते हैं उसको बोलते हैं पॉलीसोम या polyribosome. Next question, which of the following statement about inclusion bodies is incorrect? Inclusion bodies के बारे में कौन सी बात इनकरेक्ट है? चलिए जवाब दीजिए। They lie free in the cytoplasm, these represent reserve material in cytoplasm, they are not bound any membrane system, these are involve in ingestion of food particle. Yes, तो बेटा आपको पता होगा कि ये इंजेशन वगैरह में नहीं होते हैं, ये फ्रीली साइटोप्लाज्म में पड़े होते हैं, कोई भी न्यूक्लियर, कोई भी इसमें मेम्ब्रेन की बाउंड्री नहीं होती। और तीसरा काम होता है इसका स्टोरेज ऑफ फूड या रिजर्व मटेरियल। ये तीन इसके फंक्शन हैं, चौथा इसका फंक्शन नहीं है। और इसके एग्जाम्पल्स भी एक बार आया हुआ है। एग्जाम्पल है glycogen granule, phosphate granule and cyanophycean granule. Glycogen granule, cyanophycean and phosphate granules. Which of the following statement is not correct? NEET 2019 का क्वेश्चन है। Lysosomes are formed by the process of packaging in the endoplasmic reticulum. Lysosome have numerous hydrolytic enzyme. Hydrolytic enzyme of lysosome are active under acidic pH. Lysosomes are membrane bound structure. तो बेटा आपको पता है लाइसोसोम बनता है गोल्गी बॉडी के कॉन्केव ट्रांस मैच्योरिंग फेस पे। तो बेटा ये क्या लिखा है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। सुनो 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 सुनो, ये तो गलत हो गया ना, ये तो गलत हो गया। और पूछा है इनकरेक्ट, तो पहला आंसर मिल गया हमें। तो बनता कहां पे, ये भी तो याद होना चाहिए, बनता कहां पे बेटा? गोल्जी अपरेटस में। गोल्जी अपरेटस के दो फेस होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स, एक होता है concave. Convex cis forming, concave trans maturing. ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास होगा, वहीं से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का प्रोटीन और लिपिड इससे फ्यूज होगा और मैच्योर होकर निकलता है concave trans and maturing phase से।
दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सेक्रेटरी वेसिकल्स और एक होता है लाइसोसोम। लाइसोसोम में हाइड्रोलिटिक एंजाइम पाए जाएंगे और एक ऐसे होते हैं, ऑप्टिमम पीएच इसका होता है 5.0, एसिडिक पीएच पे बेटा एक्टिव होता है, मेम्ब्रेन बाउंड होता है। The concept of omnis cella e cella regarding cell division was first proposed by Aristotle, Rudolf Virchow, Theodor Schwann, Schleiden. तो बेटा आपको पता है रुडोल्फ विर्को इन 1855 इन्होंने दिया था omnis cella e cella, a cell arise from pre existing cells. और बच्चा आपको याद होगा कि अरिस्टोटल आपका फादर ऑफ बायोलॉजी कहलाते हैं। इन्होंने प्लांट को तीन ग्रुप में डिवाइड किया था, प्लांट में तीन होता ट्री, श्रब एंड हर्ब, और एनिमल को दो ग्रुप में डिवाइड किया था, Anima and Inima, without red blood and with red blood. Theodor Schwann year है इनका 1839 और बेटा स्लाइडेन का है 1838। इन्होंने प्लांट सेल पे देखा था, थियोडर ने प्लांट और एनिमल दोनों को देखा था। एनिमल सेल को देखा तो बाहरी बाउंड्री प्लाज्मा मेम्ब्रेन बताया था और प्लांट सेल को देखा तो बाहरी बाउंड्री सेल वॉल बताया था। और इन्होंने, इन्होंने ही थियोडर स्वान ने ही सेल को एज अ हाइपोथेसिस दिया था और दोनों ने मिलकर दिया था सेल थ्योरी। लेकिन बेटा सेल थ्योरी ये एक्सप्लेन नहीं कर पाई कि एक सेल कैसे आती है, उसको एक्सप्लेन कर दिया रुडोल्फ विर्को ने, ऑमनिस सेल्ला ई सेल्ला। तो क्वेश्चन बन सकता है who modified cell theory, who extended cell theory, और यानी किसने सेल थ्योरी को मॉडिफाई या एक्सटेंड किया, तो आंसर आ जाएगा Rudolf Virchow. Next question, which of the following statement regarding mitochondria is incorrect? NEET 2019 का क्वेश्चन है। माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में कौन सी बात गलत है? चलिए बच्चा जवाब दीजिए। तो बेटा देखते हैं, mitochondrial matrix contain single circular DNA molecule and ribosome, सही है भाई। माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट दोनों में बेटा डीएनए पाए जाते हैं, डबल स्टैंडर्ड होता है, सिंगल होता है और कैसा होता है, सर्कुलर होता है। आउटर मेम्ब्रेन परमिएबल होता है, ये भी बात सही है। Enzyme of electron transport are embedded in outer membrane, अरे गलत हो गया। आउटर मेम्ब्रेन पे काम धंधा नहीं होता, आउटर मेम्ब्रेन पे कोई भी काम धंधा नहीं होता, हमेशा किस मेम्ब्रेन पे होगा, इनर मेम्ब्रेन पे होगा, क्योंकि इनर मेम्ब्रेन अंदर की तरफ इनफोल्ड हो जाती है, सरफेस एरिया बढ़ जाता है, क्रिस्टी कहते हैं, वहीं पे चलता है आपका ईटीएस, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। अच्छा कल हो चुका है, हाँ यार ये तो सही कहा तुमने। The shorter and longer arms of sub metacentric chromosome refer to as. चलिए शॉर्टर और लॉन्गर आर्म को क्या कहते हैं, दोबारा कर लो, कोई दिक्कत नहीं, जहर नहीं हो जाएगा। तो बेटा याद कर लीजिएगा S P L Q, shorter arm को पी आर्म, लॉन्गर आर्म को क्या बोलते हैं बेटा, क्यू आर्म। तो पहले क्या है, शॉर्टर, तो बेटा पी आ जाएगा, फिर लॉन्गर है तो क्यू हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी।
क्या बात है, क्या बात है भाई, क्या बात है। अरे कोई दिक्कत नहीं, दोबारा करो, हम है ना, तुमको कुछ ना कुछ नया तो देंगे ही। Which of the following pair of organelle does not contain DNA? कौन सा ऑर्गेनल है जिसमें डीएनए नहीं पाया जाता? तो आपको पता होगा न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर डीएनए होता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर डीएनए होता है। तो इसका मतलब जहां जहां माइटोकॉन्ड्रिया या क्लोरोप्लास्ट होगा वो ऑप्शन नहीं होगा, ए नहीं होगा, ए नहीं होगा, आपका क्लोरोप्लास्ट है तो नहीं होगा, आंसर क्या आ जाएगा डी। इसी को बोलते हैं एलिमिनेशन रूल कि भैया जहां पे क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया न्यूक्लियस होगा वहां पे डीएनए पाया जाएगा। पूछा क्या है, डीएनए कहां नहीं पाया जाता, आंसर हो जाएगा लाइसोसोम एंड वैक्यूल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है, क्या क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया और जो न्यूक्लियस के अंदर डीएनए है दोनों सेम होते हैं कि अलग-अलग होते हैं? मतलब ऑर्गेनल और न्यूक्लियस के अंदर का डीएनए सेम होता है कि अलग होता है भाई? सेम होता है कि अलग होता है? जल्दी डिफरेंट डिफरेंट, अलग अलग, यस राइट। ना ना ना, देखो यही बात है, कई बच्चे सेम भी बोल रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा बेटा, जो न्यूक्लियस के अंदर का डीएनए पाया जाता है वो डबल स्टैंडर्ड लीनियर होता है। फिर से बोल रहा हूं, डबल स्टैंडर्ड लीनियर होता है, जबकि क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर का जो डीएनए होता है वो कैसा होता है, डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर। ध्यान से सुनिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना सर। रोहन बेटा वो राइबोसोम की बात कर रहे हो तुम। मैचिंग का क्वेश्चन है, चलिए मैच करिए फटाक से। चलो बचवा सो गए क्या? ठीक है गगनदीप, हिंदी में बोल रहे हैं यार, अंग्रेजी कहाँ बोल रहे हैं। Golgi apparatus, lysosome, vacuole, ribosome, matching करना है। चलिए भाई मैच करिए। तो Golgi apparatus, glycoprotein and glycolipid, A third, दो ऑप्शन हो गए, दो ऑप्शन गए। अब बेटा हमें देखना है, बी देख लो, बी क्या है, lysosome, lysosome digesting biomolecule, B हो गया फोर, आंसर हो गया फर्स्ट, दो में मिल गया आपका, कभी कभी एक में, कभी कभी दो में। वैक्यूल आपका एक्सक्रीटरी वेस्ट को स्टोर हाउस बोलते हैं, 90% होता है, large central vacuole in plant cell, sap vacuole कहलाता है। और इसमें जो भी चीजें रखे जाती है वो अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट रखी जाती हैं। और सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर मेंटेन करने में किसका रोल होता है, वैक्यूल, और वैक्यूल की मेम्ब्रेन को बोलते हैं टोनोप्लास्ट। राइबोसोम प्रोटीन फैक्ट्री बोलते हैं, सेवेंटी एस टाइप पाया जाता है प्रोकैरियोट में, और सेवेंटी एस और एटी एस दोनों पाया जाता है यूकैरियोटिक में। Which are the following is true for nucleolus, 2018 question है, चलिए जवाब दीजिए। और उससे पहले सभी लोग एक बार लाइक मार दो यार, जल्दी से लाइक मार दो।
तो बेटा न्यूक्लियोलस एमार्फस स्ट्रक्चर होता है, बिना किसी मेम्ब्रेन से ढका होता है, स्फेरिकल होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म में पाया जाता है और इसका काम होता है active ribosomal RNA synthesis. R RNA आगे चल के राइबोसोम बनाएगा, आगे चल के प्रोटीन बनाएगा। तो larger nucleoli are present in dividing cell, ये बात तो गलत हो जाएगी। It is a membrane bound structure नहीं होगा। It take part in spindle fibre नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा? It is a active site for ribosomal RNA synthesis. याद रखिएगा, ऐसा सेल जो एक्टिवली प्रोटीन बनाएगा वहां पे लार्जर और न्यूमरस न्यूक्लियोलाई पाए जाएंगे। तो न्यूक्लियोलाई ज्यादा बड़े होंगे, नंबर संख्या ज्यादा होगी, तो आर आर एन ए ज्यादा बनेगा, आर आर एन ए ज्यादा बनेगा तो राइबोसोम ज्यादा बनेगा, राइबोसोम ज्यादा बनेगा तो प्रोटीन ज्यादा बनेगा। लेकिन डिवाइडिंग सेल में इसकी जरूरत नहीं होती है क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाती है। The Golgi complex participate in, Golgi complex किसमें पार्टिसिपेट करेगा? Fatty acid breakdown, formation of secretory vesicles, respiration in bacteria, activation of amino acid. तो आज ही बताया गया है कि भैया गोल्जी कॉम्प्लेक्स के जो ट्रांस मैच्योरिंग कॉन्केव फेज होता है वहां से निकलता है secretory vesicles and lysosome. Lysosome pH होता है एक्टिव एसिडिक पीएच में, और सेक्रेटरी वेसिकल का काम होता है कुछ ही चीज को सेक्रेट करना, कोई भी वाल मटेरियल वगैरह बनाना। फैटी एसिड का ब्रेकडाउन बेटा आपका परऑक्सीसोम करता है, जो कि एक माइक्रोबॉडीज है। Which of the following event does not occur in rough endoplasmic reticulum? इनमें से कौन सी बात रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में नहीं होगी? NEET 2018 क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं कितने लोग जवाब देते हैं। गुड मॉर्निंग बच्चा, राम मूरत जी गुड मॉर्निंग। तो जरा देखिए, प्रोटीन बनाना होता है, प्रोटीन ग्लाइकोसाइलेशन होल्ड रखिए। एक्चुअली ये फंक्शन किसका होता है? गोल्गी बॉडीज का होता है। क्लीवेज ऑफ सिग्नल पेप्टाइड, ये भी सही है, ट्रू है। लेकिन बेटा क्यों? क्योंकि सिग्नल पेप्टाइड प्रोटीन के बने होते हैं, तो ये भी बना सकता है। लेकिन आपको पता है लिपिड नहीं बनाता है। लिपिड हमेशा कौन बनाता है? एसईआर। अब ऐसे केस में बी और डी में मुझे किसको प्रेफर करना पड़ जाएगा? डी को। भाई साहब सुनो सुनो सुनो, अगर यहां पे मैं फास्फोलिपिड ना देता, ऑल कर देता या कुछ और कर देता, तो आंसर क्या हो जाता? बी। तो ग्लाइकोप्रोटीन या ग्लाइकोलिपिड वर्ड किसके लिए आता है? गोल्गी बॉडीज के लिए आता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना बचवा? बोलो क्लियर हुआ? लेकिन ये 100% एसईआर नहीं बनाएगा, क्योंकि ग्लाइकोसिडेशन आपका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से स्टार्ट होता है, फाइनली कहां पे कंप्लीट होता है आपका? गोल्गी बॉडीज में। क्लियर? कई सारे बच्चों को हो सकता है कंफ्यूजन हो, तो कभी-कभी क्वेश्चन आंसर के हिसाब से करना पड़ता है, आंसर क्वेश्चन के हिसाब से करना पड़ता है कि कैसा क्वेश्चन है।
चलिए next question, select the incorrect match. तो इसमें बेटा 2018 में दो ऑप्शन ऐसे आ गए थे, तीन ऑप्शन ऐसे आ गए थे जो आपके एनसीईआरटी के बियॉन्ड थे, आउट। चलिए, Lampbruch chromosome, diplotene bivalent chromosome, allosome sex chromosome, सब metacentric L shaped chromosome, polytene oocyte of chromosome of amphibians. Yes right, it is D. तो बेटा याद रखना चाहिए कि जो पॉलीटीन क्रोमोसोम होता है वो पाया जाता है salivary gland, salivary glands of amphibians. कहां पाया जाता है? सलाइवरी ग्लैंड्स ऑफ एम्फीबियंस। तो ये बात तो गलत हो जाएगी। अब बेटा ये, ये जो क्वेश्चन है एनसीईआरटी में डायरेक्ट तो नहीं दिया है, लेकिन एनसीईआरटी का जब आप सेल साइकिल पढ़ोगे तो वहां पे जब प्रोफेज वन मियोसिस का डिप्लोटीन स्टेज पढ़ोगे तो वहां पे लिखा होगा कि, कि ऊसाइट ऑफ एम्फीबियंस या ऊसाइट ऑफ वर्टिब्रेट में diplotene stage can last for many time, मतलब लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए मंथ्स तक लास्ट कर सकती है। तो वहां पे एक क्रोमोसोम बनता है डिप्लोटीन बाइवेलेंट, इसको बोलते हैं लैम्ब्रुस क्रोमोसोम, और ये पाया जाता है oocyte of, oocyte of vertebrates. तो एग्जाम्पल याद होना चाहिए, लैम्ब्रुस, ये दोनों बड़े-बड़े क्रोमोसोम होते हैं, लॉन्गर को बहुत लार्जेस्ट क्रोमोसोम होते हैं। लैम्ब्रुस पाया जाता है डिप्लोटीन स्टेज में, कहाँ पे? Oocyte of vertebrates. Polytene chromosome कहाँ पाया जाता है बेटा? सलाइवरी ग्लैंड ऑफ एम्फीबियंस। ठीक है, सब मेटासेंट्रिक एल होता है, एलोसोम और autosome, allosome and autosome. Autosome जो आपका एक से लेके बाईस तक होता है, जो बॉडी कैरेक्टर को डिसाइड करता है, सोमैटिक कैरेक्टर को, उसको बोलते हैं ऑटोसोम। और जो सेक्स को डिसाइड करता है उसको बोलते हैं एलोसोम, यानी सेक्स क्रोमोसोम। मेल में आपका होगा एक्स वाई, फीमेल में होगा एक्स एंड एक्स। अब जरा देखिए, अरे ब्रिजेश ठीक है, शांत रहो। अब इसके बाद जरा देखिए कि इसका पॉलीटीन का दूसरा नाम बेटा हम लोग बोल देते हैं, इसमें एक रिंग नुमा स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसका नाम होता है बालबियानी रिंग। क्या नाम होता है? बालबियानी रिंग्स। ठीक है ना। अब एक बार क्वेश्चन आया था, इतना ज्यादा डिटेल में अब नहीं जाया जाता है। एक बार क्वेश्चन आया था कि active site for protein and RNA synthesis that is Balbiani ring in polytene chromosome. बस इतना याद कर लीजिए। Which of the following cell organelle is responsible for extracting energy for carbohydrate to form ATP? Ribosome, chloroplast, mitochondria and lysosome. चलिए जवाब दीजिए।
तो जैसे ही एटीपी आ जाए, एनर्जी आ जाए, आपका आंसर क्या होना चाहिए? माइटोकॉन्ड्रियन। माइटोकॉन्ड्रियन में आपको पता होगा क्रेब्स साइकिल और ईटीएस चलती है। ईटीएस में आपका एटीपी का फॉर्मेशन होता है, जिसको बोलते हैं energy currency of the cell. और माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोलते हैं बेटा? Power house of the cell. Select the mismatch. Mismatch मतलब होता है गलत मैचिंग बताना। चलिए जवाब दीजिए। Gas vacuole, green bacteria, large central vacuole, animal cell, protist, eukaryote, methanogens, prokaryote. तो बहुत ही आसान आंसर हो गया। चलिए जरा देखते हैं। गैस वैक्यूल आपका ग्रीन बैक्टीरिया, सल्फर बैक्टीरिया, इन सब में पाया जाता है। लार्ज सेंट्रल वैक्यूल ये तो बेटा एनिमल सेल में नहीं होती, कहाँ होती है? प्लांट सेल में होती है, जिसका नाम होता है सैप वैक्यूल। यही गलत हो जाएगा। प्रोटिस्टा आपका यूकैरियोट होता है, मिथेनोजन बेटा आपका प्रोकैरियोट होता है, आर्की बैक्टीरिया होता है। चलिए next question, select the wrong statement. Bacterial cell wall is made up of peptidoglycan. Pili and fimbriae are mainly involved in motility of bacterial cells. Cyanobacteria lack flagellated cells. Mycoplasma is a wall-less microorganism. Welcome Ram Murat, बढ़िया है, 11 से ही तैयारी कर रहे हो, बहुत बढ़िया, इसी को कहते हैं डेडिकेशन। तो बेटा आपको पता होगा कि पेप्टाइडोग्लाइकन का बना होता है, लेकिन पिलाई एंड फिम्ब्री ये बेटा मोटिलिटी में नहीं इन्वॉल्व होते हैं। मोटिलिटी में आता है फ्लैजेला। पिलाई में स्पेशल प्रोटीन पाया जाता है जिसका नाम होता है पाइलिन। पिलाई हेल्प करता है बेटा कंजुगेशन ट्यूब बनाने का, और जो आपका फिम्ब्री होता है वो अटैचमेंट टू सरफेस, यानी कि दोनों का फंक्शन मोटिलिटी नहीं होगा। साइनोबैक्टीरिया में फ्लैजिलेटेड सेल एब्सेंट होता है और माइकोप्लाज्मा बेटा वॉललेस होता है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म है यानी बैक्टीरिया में यानी प्रोकैरियोट में सेल वॉल हर जगह नहीं पाई जाती है, किसमें? माइकोप्लाज्मा में एब्सेंट होती है। 0.3 माइक्रोमीटर लेंथ होती है इसकी। और बेटा अगर देखा जाए तो स्मॉलेस्ट लिविंग सेल नोन होते हैं and can survive without oxygen, ये ऑक्सीजन के बिना भी सर्वाइव हो सकते हैं। A cell organelle containing hydrolytic enzyme, देखिए कितनी बार ये क्वेश्चन आया। Lysosome, microsome, ribosome, mesosome. Yes it is. तो हाइड्रोलिटिक एंजाइम हो जाएगा बेटा, क्या हो जाएगा? लाइसोसोम। क्या हो जाएगा? लाइसोसोम। मीजोसोम आपका पता होगा, ये आपका बैक्टीरिया में पाया जाता है, इनफोल्डिंग होता है, रेस्पिरेशन फंक्शन होता है। माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट आर, 2016 का बेटा statement 1, semi autonomous organelle, statement B, form by division of pre existing organelles and they contain DNA but lack protein synthesizing machinery.
थैंक यू गगनदीप बच्चा। सब अपना अपना मेहनत करते हैं यार, सब अच्छे हैं, ऐसा नहीं है, सबका अपना अपना पसंद है। अगर हम लोग देखा जाए बेटा माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट सेमी ऑटोनॉमस, मतलब ये अपनी खुद की प्रोटीन बना लेते हैं, खुद की प्रोटीन बना लेते हैं, लेकिन बेटा ये कुछ प्रोटीन के लिए डिपेंडेंट होते हैं, किस पे? न्यूक्लियस पे। तो पूरी तरह से डिपेंडेंट नहीं है, इसलिए क्या बोलोगे? सेमी ऑटोनॉमस। ये बेटा डिवीजन से बनते हैं, डीएनए आरएनए और राइबोसोम पाया जाता है, लेकिन लिखा क्या है? लैक प्रोटीन सिंथेसाइजिंग मशीनरी। ये बात गलत है, इसमें प्रोटीन सिंथेसाइजिंग मशीनरी पाई जाती है, अगर ना पाई जाती तो सेमी ऑटोनॉमस नहीं बोलते। तो पहला सही दूसरा गलत, ए ट्रू बी फॉल्स। पहला आंसर सारे बच्चों ने सही जवाब दिया, नहीं भाई बी नहीं होगा, पहला सही है, सेमी ऑटोनॉमस है, सेमी ऑटोनॉमस है बेटा, याद रखिएगा, ठीक है ना। ऑटोनॉमस होता है आपका न्यूक्लियस, वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं होता, वो अपनी पूरी की पूरी प्रोटीन बना लेता है, इसलिए बॉस ऑफ द सेल बोलते हैं न्यूक्लियस को। चलिए next question, microtubule are the constitute of, microtubule कौन कौन से स्ट्रक्चर को बनाएंगे? चलिए भाई जवाब दीजिए। तो बेटा आपको पता है क्रोमेटिन आपका डीएनए का पार्ट है, इसको नहीं बनाएगा। न्यूक्लियोसोम नहीं बनाएगा क्योंकि ये डीएनए का पार्ट बनता है, डीएनए और हिस्टोन मिलके। सीलिया फ्लैजिला, लेकिन परऑक्सीसोम एक सेल ऑर्गेनेल है, नहीं बनाएगा। तो देखो एलिमिनेशन रूल से हमने फटाक से आपको जवाब दे दिया, इट इज डी, ठीक है। चलिए next question, which one of the following cell organelle is enclose by a single membrane? कौन कौन से सिंगल मेम्ब्रेन है बेटा? अच्छी चल रही है मेहनत और करो, और क्या, अगर सारे जवाब दे रहे हो तो बढ़िया है, ये तो अच्छी बात है ना। लाइसोसोम्स, न्यूक्लियाई, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट। तो बेटा सिंगल मेम्ब्रेन आपके, आपको पता होगा कौन होगा, लाइसोसोम। बाकी ये कैसे होता है, डबल मेम्ब्रेन बाउंड, ठीक है। <coughs> चलिए next question, water soluble pigment found in plant vacuoles, carotenoid, anthocyanin, xanthophyll, chlorophyll. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बेटा, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो अगर आपने बायोमोलिक्यूल वाला पार्ट पढ़ा होगा तो वहां पे ये आंसर दिया जाता है कि एंथोसाइनिन एक पर्पल पिगमेंट होता है जो पाया जाता है वैक्यूल में। कहाँ पाया जाता है बेटा आपका? वैक्यूल में। और एक कैसा होता है? वाटर सॉल्युबल होता है। कैसा होता है? वाटर सॉल्युबल। बाकी ये बेटा आपके क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट इनमें पाए जाते हैं। और एक ऐसे होते हैं फैट सॉल्युबल, जिनमें से क्लोरोफिल और कैरोटिनॉइड पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट में, और कैरोटिनॉइड के टाइप कैरोटीन और जेंथोफिल पाए जाते हैं बेटा आपके क्रोमोप्लास्ट में।
चलिए मैचिंग का क्वेश्चन है, तुरंत मैच करके जवाब दीजिए हमें। कॉलम वन का कॉलम टू से मैच करना है, जल्दी जवाब दीजिए, फास्ट कमान। तो बेटा हमने देखा थायलाक्वाइड, थायलाक्वाइड क्या होता है आपका, स्टोमा में आपका पाया जाएगा flat membranous sac, grana thylakoid, एक के ऊपर एक लगा होगा। तो बेटा ए हो गया थर्ड, ए हो गया थर्ड, कई सारे ऑप्शन हैं। चलिए आप देखो बी करके देख लेते हैं। बी हो जाएगा क्रिस्टी, इनफोल्डिंग ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, बी हो गया फोर, तो ए थर्ड बी फोर, बाकी ये ऑप्शन गए। अब इसमें सी करके देख लो, सी है सिस्टर्नी, सिस्टर्नी होता है डिस्क शेप्ड गोल्जी अपरेटस। दूसरी बार रिपीट हो रहा है क्वेश्चन, याद आ रहा है, एक क्वेश्चन रिपीट है, तो आंसर हो जाएगा बी। अच्छा सी हो गया फर्स्ट, तो आंसर हो जाएगा डी। रिपीट, सेम क्वेश्चन अभी मैंने आपको कराया था, रिपीट है। चलिए next question, which of the following structure is not found in prokaryotic cell. तो जो भी मेम्ब्रेन बाउंड वो चीज होगी वो प्रोकैरियोट में नहीं पाई जाती हैं, जैसे कि आपका न्यूक्लियर एनवेलप, कौन होता है बेटा, न्यूक्लियर एनवेलप नहीं पाया जाता है, इसका मतलब वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है, बाकी चीजें पाई जाती हैं। Cellular organelle with membranes are, कौन कौन से सेलुलर ऑर्गेनल है जो मेम्ब्रेनस होते हैं? तो बेटा याद रखिएगा मेम्ब्रेन वाले सेल ऑर्गेनल ज्यादा हैं, ए मेम्ब्रेन वाले कम हैं। तो ऐसे क्वेश्चन करने के लिए इतना मेहनत मत करिए, जिस जिस ऑप्शन में विदाउट मेम्ब्रेन वाला है उसको हटा दीजिए, वही आंसर हो जाएगा, बच जाएगा दूसरा। तो राइबोसोम नहीं होता है, राइबोसोम नहीं होता, राइबोसोम नहीं होता, आंसर क्या आ गया सेकंड। तो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में आंसर निकालिए आप, टाइम लगाइला तो गैला। फिर से एक बार सुनो, देहाती भाषा में बोलते हैं टाइम लगाइला तो गैला, क्यों? क्योंकि NEET is the management of time. तीन घंटे बीस मिनट आप तो मिलने लगे हैं, बीस मिनट मान लो तुम्हारा फॉर्मेलिटी में इन्विजिलेटर खा जाता है तो तीन ही घंटे रहता है, तो तीन घंटे में करना है। अगर उसी पेपर को मैं किसी को दे दूं, कहूं एक दिन में करना है, तो मुझे लग रहा है हर बच्चा मेहनत करके सात सौ बीस नंबर ला सकता है। यानी मेन मैटर क्या है, टाइम। और उसी में धाक धुक धाक धुक करता है दिल, और उसी में लग जाता है टाइम किल। और फिर तो बोलो कितना अच्छा बना, उसी में करता है धाक धुक धाक धुक दिल, और हो जाता है तुम्हारा टाइम किल, और इसीलिए एग्जाम हो जाता है स्पिल। फैक्ट है भाई। चलिए next question, which one of the following are not membrane bound. देखो वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, इनमें से कौन मेम्ब्रेन बाउंड नहीं है? लाइसोसोम, मीजोसोम, वैक्यूल, राइबोसोम।
तो कौन हो जाएगा बेटा? राइबोसोम ए मेम्ब्रेनस होता है। तो बताओ ऐसे ऐसे क्वेश्चन आएंगे, मनाओ कि ऐसा क्वेश्चन आए, फोड़ के चले आओ। चलिए next question, DNA is not present in, आज ही मैंने डिस्कस किया है। तो डीएनए तीन जगह पाया जाता है, न्यूक्लियस के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, क्लोरोप्लास्ट के अंदर। न्यूक्लियस के अंदर जो होता है वो double membrane, double stranded new, double stranded linear होता है, और माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में बेटा डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर होता है। तो राइबोसोम के अंदर डीएनए नहीं पाया जाएगा। राइबोसोम के लिए एक वर्ड और लिखा जाता है ऑर्गेनल्स विद इन ऑर्गेनल। एक ऐसा ऑर्गेनल जो दूसरे ऑर्गेनल के अंदर पाया जाता है, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट के अंदर, एंड आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पे भी पाया जाता है। कौन सा? राइबोसोम। चलिए भैया, nuclear envelope is the derivative of microtubule, RER, SER, membrane of Golgi complex. अगर आपको फिगर याद होगा तो आपको याद आ रहा होगा कि आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, फिर आता है आरईआर, फिर आता है एसईआर। इसका मतलब अगर मैं बोलूं कि आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से कौन कनेक्टेड होता है, आरईआर, तो इसी से बना होगा, तो क्या हो जाएगा? आरईआर। सीक्वेंस पूरा याद रखिएगा, आउटर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, उसके बाद RER, then SER. The structure that are formed by stacking of organized flattened membranous sac in the chloroplast are stroma lamellae, stroma cristae, grana. एक के ऊपर एक लगाने आना चाहिए तो क्या बनेगा बेटा? ग्रेना। एक के ऊपर एक लगेगा तो बेटा ग्रेना, सिंगुलर बोलेंगे ग्रेनम। एक ग्रेनम को दूसरे ग्रेनम से जोड़ने वाला स्ट्रक्चर स्ट्रोमा लैमेली। चलिए next, select the correct matching in the following pair. जल्दी से जवाब दा, एकदम फोड़ डाला इस क्वेश्चन को। वेलकम ब्रिजेश। तो आरईआर, आरईआर क्या करेगा बेटा? ग्लाइकोजन नहीं बनाएगा, कार्बोहाइड्रेट नहीं बनाता है, ऑक्सीडेशन नहीं करेगा, फैट ऑक्सीडेशन नहीं कर सकता है, सिंथेसिस करता है। तो एसईआर करेगा सिंथेसिस ऑफ लिपिड, ऑक्सीडेशन नहीं करता बेटा। ऑक्सीडेशन करने के लिए आपको आते हैं peroxisome and glyoxysome. The chromosome in which centromere is situated close to one end. देखो कितनी बार बोले यार, ये मुझे लग रहा है चौथी बार क्वेश्चन आ गया। सब metacentric, acrocentric, telocentric and metacentric है वर्ड याद रखिएगा। मेटासेंट्रिक में मिडिल वर्ड आएगा, सब मेटासेंट्रिक में slightly away from middle, acrocentric में क्लोज टू वन एंड और टीलोसेंट्रिक में टर्मिनल या एट द एंड। तो ये क्या हो जाएगा? क्लोज है तो क्या हो जाएगा? एक्रोसेंट्रिक। और बनेगा जो आर्म एक एक्सट्रीमली शॉर्ट और एक वेरी लॉन्ग आर्म।
Which one of the following is not an inclusion body found in prokaryote? आज ही बताया अभी, इंक्लूजन बॉडी किसी भी मेम्ब्रेन से नहीं घिरे होते हैं, साइटोप्लाज्म में फ्रीली प्रेजेंट होते हैं, रिजर्व मटेरियल के स्टोरेज में काम आते हैं। तीन एग्जांपल एनसीईआरटी में दिया गया है आपका, glycogen granule, phosphate and cyanophycean granule. क्या नहीं होगा? पॉलीसोम। पॉलीसोम सिंगल एमआरएनए से ढेर सारे आरएनए, राइबोसोम का जुड़ना क्या कहलाता है? पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम। चलिए next question, the solid linear cytoskeletal element, element मतलब साइटोस्केलेटन में किसका डायमीटर सिक्स नैनोमीटर होता है? तीन होते हैं, माइक्रोट्यूब्यूल, माइक्रोफिलामेंट, इंटरमीडिएट फिलामेंट। इनमें से किसका होता है बेटा आपका सिक्स नैनोमीटर? तो ये होता है माइक्रोफिलामेंट का। तो माइक्रोफिलामेंट सिक्स, इंटरमीडिएट बेटा टेन और माइक्रोट्यूब्यूल होता है पच्चीस नैनोमीटर। ये एग्जैक्ट डेटा नहीं है, लेकिन ये आपके मोस्ट प्रिफर्ड डेटा है। क्लियर? तो कहने का मतलब सबसे छोटा माइक्रोफिलामेंट, उसके बाद इंटरमीडिएट, और सबसे मोटा जो होगा वो कौन होगा बेटा आपका? माइक्रोट्यूब्यूल्स होगा। इंटरमीडिएट फिलामेंट बना होता है आपका केराटिन प्रोटीन का, प्रोटीन जो होते हैं केराटिन प्रोटीन का बना होता है। माइक्रोफिलामेंट बेटा आपका बना होता है एक्टिन का, और माइक्रोट्यूब्यूल बना होता है ट्यूबुलिन प्रोटीन का। लैमिन्स आपके ये भी प्रोटीनिशियस स्ट्रक्चर होते हैं, ये डीएनए को जो प्रोटीन से जोड़ने वाले स्ट्रक्चर होते हैं, यानी ये न्यूक्लियोप्लाज्म में पाए जाएंगे, डीएनए को प्रोटीन से जोड़ेंगे। The osmotic expansion of cell kept in water is chiefly regulated by, तो सेल के ऑस्मोटिक प्रेशर को कौन मेंटेन करता है? Yes, it is vacuole. Vacuole की मेम्ब्रेन को बोलते हैं टोनोप्लास्ट, याद रखिएगा। लार्ज सेंट्रल होता है, सब वैक्यूल होता है। ऐसी चीज जो सेल के लिए उपयोगी नहीं होती हैं उसको क्या करता है? अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट में कहां भर देता है? वैक्यूल के अंदर भर देता है। वैक्यूल इतना बड़ा हो सकता है कि सेल का वॉल्यूम नाइन्टी परसेंट तक ऑक्यूपाई कर सकता है। चलिए मैचिंग का क्वेश्चन आ गया, फटाक से फोड़ो इसको। two thousand fourteen matching, centriole, chlorophyll, cristae, ribozymes. जल्दी जल्दी जल्दी। तो बेटा तुमको पता है सेंट्रियोल आपका बनाता है basal body of cilia and flagella, A four, दो ऑप्शन गया। अब चलिए बी देख लेते हैं। बी है क्लोरोफिल, तो क्लोरोफिल कहाँ पाया जाता है बेटा आपका? क्लोरोफिल थाइलाकॉइड में पाया जाता है, ग्रेना थाइलाकॉइड। तो हो जाएगा बी हो जाएगा two, A four B two, answer हो गया पहला। क्रिस्टी इनफोल्डिंग ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया और राइबोजाइम होता है बेटा न्यूक्लिक एसिड। Twenty three S R R N A, A act as enzyme, क्या बोलते हैं बेटा इसको? राइबोजाइम। चलिए next question, Golgi complex plays a major role. कितनी बार आएगा गोल्जी कॉम्प्लेक्स का रोल? मुझे लग रहा है कि घुमा फिरा question Golgi body endoplasmic reticulum पे ही टिका हुआ है इस चैप्टर में।
तो ये हो जाएगा ट्रांसलेशन, यानी प्रोटीन बनने के बाद उसका प्रोटीन का मॉडिफिकेशन और जो लिपिड बना था उसका ग्लाइकोसाइडेशन। तो हो जाएगा मॉडिफिकेशन, पैकेजिंग, ग्लाइकोसाइडेशन, सारे वर्ड आते हैं। एक स्ट्रक्चर दिया गया है और पूछा गया है, है कौन और इसका फंक्शन क्या है। तो है कौन तो मैंने लेबलिंग कर दिया है, फंक्शन आप बता दो। तो बेटा अगर इसके ऊपर राइबोसोम पा जाएगा तो आर ई आर बोलेंगे, हालांकि ये लेबलिंग गलत है, गोल्जी अपरेटस नहीं है, ये क्या है, एस ई आर है, गलत लेबलिंग हो गया है। तो rough endoplasmic reticulum formation of glycoprotein, नहीं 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 नहीं, प्रोटीन होना चाहिए, ग्लाइकोप्रोटीन नहीं होना चाहिए। अगर ऑप्शन प्रोटीन मिलता तो ठीक है, नहीं तो हम इसको मानेंगे। Rough endoplasmic reticulum protein synthesis, अब हो गया बी, इसीलिए मैंने उस वाले क्वेश्चन में होल्ड करवाया था, याद करो। तो यानी रियल फंक्शन क्या है, प्रोटीन। अगर मान लो ये ऑप्शन ना होता तो मजबूरी में तुम्हें इसको टिक करना पड़ता, लेकिन जब दोनों दिया है तो हम किसको करेंगे, प्रोटीन को, इसीलिए वहां पर होल्ड कराया था। A major site for synthesis of lipid is symplast, nucleoplasm, R E R, S E R. तो पूरा चैप्टर याद रखो, ये जो पूरा चैप्टर दो जगह केंद्रित है, एक है बेटा आपका वैक्यूल, दूसरा है आपका क्रोमोसोम वाला पोजीशन ऑफ सेंट्रोमियर, और तीसरा है R E R, S E R, Golgi body. तो बेटा लिपिड कौन बनाता है, एस ई आर। सोचने का नहीं, आंसर देने का तुरंत। चलिए next question, the term glycocalyx is use for. Glycocalyx outer most layer होती है बैक्टीरिया की, सबसे पहले ग्लाइकोकैलिक्स, उसके बाद सेल वॉल, उसके बाद प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन। तो बेटा क्या हो जाएगा, a layer present between cell wall and membrane, तो ये तो गलत हो जाएगा। सबसे बाहरी लेयर है, सेल वॉल होती नहीं, सेल वॉल तो अलग खुद होती है, तो हो जाएगी a layer surrounding the wall of bacteria, a layer surrounding the wall of bacteria. Clear? नहीं नहीं, सेल वॉल क्या होगा, सेल वॉल तो ऑलरेडी है। तो याद रखिएगा सबसे बाहरी लेयर होती है ग्लाइकोकैलिक्स, उसके बाद होती है सेल वॉल, उसके बाद होती है सेल मेम्ब्रेन। यानी सेल वॉल के बाहर की जो लेयर है वो क्या कहलाएगी, ग्लाइकोकैलिक्स। और खास बात है ग्लाइकोकैलिक्स के दो काम होते हैं, सेल को रिकॉग्निशन में मदद करता है, बैक्टीरिया के सेल को प्रोटेक्ट करता है, और टिश्यू से, होस्ट के टिश्यू से चिपकने में मदद करता है ग्लाइकोकैलिक्स। फंक्शन भी याद रखना। Which of the following type of plastid does not contain stored food material? अरे तो ल्यूकोप्लास्ट जो कलरलेस प्लास्टिड होता है वो स्टोरेज करता है फूड का, elaioplast fats and oil, fats and oil, aleuroplast protein का, एमाइलोप्लास्ट स्टार्च का। तो मुझे लगा सारे बच्चों को याद होगा। क्रोमोप्लास्ट और क्लोरोप्लास्ट का स्टोरेज का फंक्शन नहीं होता। चलो ये नेक्स्ट, दिया है फिगर, पहचानो कौन। फिगर इतना प्यारा हमारा दुलारा लग रहा है माइटोकॉन्ड्रिया, तुमको दिख भी रहा होगा, हो सकता ना दिख रहा हो। तो कुछ ऐसा बना है फिगर में, ये ऐसे ऐसे घुमा वाला, यानी माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। इसका मतलब इसको बोलते हैं power house of the cell. तो क्या करेगा, सेलुलर एनर्जी बनाएगा in the form of ATP. लो ऐसे ऐसे क्वेश्चन है, तुम लोग धुआं धुआं कर दो, क्या कर दो, धुआं धुआं। Select the correct statement from the following regarding cell membrane, 2012 question है, जल्दी से जवाब दीजिए बच्चा। Sodium and potassium ion move across cell membrane by passive. अरे ना बचवा, सोडियम पोटेशियम आ जाएगा तो एक्टिव होना चाहिए। सोडियम आया नहीं कि एक्टिव लगाया नहीं तुमने, फिर तो बोलो सोडियम आया नहीं कि एक्टिव लगाया नहीं। Protein makeup 60 to 70% of the cell membrane, ये तो गलत हो जाएगा भाई, 52% बनाता है, 40% लिपिड और 8 से 10% carbohydrate. Lipids are arrange in bilayer with polar head toward inner part, नहीं नहीं नहीं, पोलर हेड बाहर होता है और टेल होता है अंदर की तरफ, तो ये बात भी गलत हो जाएगी। तो अपने आप आंसर क्या हो जाएगा, डी। फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसने दिया था, सिंगर एंड निकोलसन, ईयर है 1972, ईयर है 1972। मोस्ट एक्सेप्टेड मॉडल है fluid mosaic model. What is true about ribosome, जल्दी से जवाब दो, फोड़ फाड़ दो इसको, तो जल्दी फोड़ दो, मुझे लगता है तुम लोग तुरंत फोड़ोगे और मुझे जवाब मिलते ही मैं आगे बढ़ जाऊंगा। तो द प्रोकैरियोटिक राइबोसोम एटी एस गलत, कैसा होता है, seventy S. These are compose of ribonucleic acid and protein, सही है भाई, राइबोसोमल आरएनए और प्रोटीन का बना होता है। क्या पूछा है, ट्रू, लो हो गए मिलकर। These are found only in eukaryotic, नहीं, यूकैरियोट और प्रोकैरियोट दोनों में पाया जाता है। यूकैरियोट में 70 और एटी एस और प्रोकैरियोट में seventy S. These are self splicing intron of some RNAs, ठीक है भाई। Which one of the following does not differ in E. coli and Chlamydomonas? Ribosomes, chromosomal organization, cell wall, cell membrane. नहीं बच्चा, एक्चुअली आज हमारा एक टेस्ट है जिस टेस्ट का टॉपिक है cell the unit of life and digestion, उन दो चैप्टर का आज ये होगा। हाँ हाँ, स्प्लाइसिंग अकेले बेटा आरएनए से होता है। ई कोलाई मतलब बैक्टीरिया, क्लेमाइडोमोनास ई कोलाई मतलब प्रोकैरियोट और क्लेमाइडोमोनास यूकैरियोट। और आपको पता है प्रोकैरियोट में मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर नहीं पाए जाते हैं। तो अगर हम बात करें राइबोसोम दोनों में पाया जाता है, लेकिन दोनों में अलग अलग होता है, ये अलग बात है। क्रोमो तो ये बेटा नॉट डिफर है, तो ये तो डिफर करेगा, यहाँ पे सेवेंटी एस होगा, यहाँ पे एट्टी और सेवेंटी दोनों होगा। क्रोमोसोमल ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पे क्रोमोसोम बनता ही नहीं है और वहां पे हिस्टोन और नॉन हिस्टोन से मिलकर क्रोमोसोम बनता है। सेल वॉल, इसका पेप्टाइडोग्लाइकन, उसका सेलुलोजिक हो सकता है या एब्सेंट हो सकता है, लेकिन सेल मेम्ब्रेन एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो बैक्टीरिया ले लो, चाहे प्लांट ले लो, चाहे एनिमल ले लो, हर जगह क्या होता है, कॉमन। इसलिए एक वर्ड लिखा जाता है कि सेल मेम्ब्रेन इज यूनिवर्सल। लेकिन याद रखिएगा, कहां ऐसी जगह है जिसका सेल मेम्ब्रेन बाकी सारे से अलग होती है? कौन सा ऐसा एग्जाम्पल है जिसका सेल मेम्ब्रेन बैक्टीरिया यूकैरियोट से अलग होती है? Yes, this is archaebacteria. Very good Shreya, it is archaebacteria. तो बेटा आर्की बैक्टीरिया का क्या होगा, अलग होगा, ध्यान रखिएगा। क्लियर? चलिए next question, which one of the following cellular part is correctly described? चलो फोड़ो, फोड़ दो, फोड़ दो, फोड़ दो। देखो thylakoid, flattened membranous sac forming the grana of chloroplast. लो मिल गया, पहला आंसर मिल गया मैं, आंसर तो मिल ही गया, पहला हो गया। थाइलाकॉइड कहां पाया जाता है बेटा? ग्रेना ऑफ क्लोरोप्लास्ट में, फ्लैटेंड मेम्ब्रेनस सैक होते हैं, एक के ऊपर एक लगे होते हैं। सेंट्रियोल नहीं होगा, ये क्या होगा? न्यूक्लियोलस। न्यूक्लियोलस होता है राइबोसोमल आरएनए की सिंथेसिस। राइबोसोम क्लोरोप्लास्ट में एटीएस नहीं होता, सेवेंटी एस होता है, इसलिए गलत हो जाएगा। लाइसोसोम एक्टिव होता है एसिडिक पीएच पे, और जिसका पीएच होता है 5.0, ए दिया 8.5। तो सोचो कितना आसान आसान क्वेश्चन आते थे पहले। Which of the following structure is an organelle within an organelle? ये तो आज ही मैंने डिस्कस किया था कि ऐसा स्ट्रक्चर बताओ जो ऑर्गेनल है लेकिन किसी और ऑर्गेनल के अंदर पाया जाता है। पोल करवाओ, ठीक है बेटा करवाते हैं, ये थोड़ा स्पीड में करवाना है, नेक्स्ट टाइम कभी ऐसा होगा तो पोलिंग वाला करवा देंगे। तो बेटा राइबोसोम, राइबोसोम खुद ऑर्गेनल है और जो दूसरे ऑर्गेनल जैसे कि प्लास्टिड और माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। Peptide synthesis inside a cell take place in, देखो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, राइबोसोम। पेप्टाइड मतलब कि पेप्टाइड बॉन्ड मतलब प्रोटीन, प्रोटीन फैक्ट्री क्या बोलते हैं, राइबोसोम। प्रोटीन फैक्ट्री क्या होता है बेटा, ribosome. Last question, important site for formation of glycoprotein and glycolipid. तो बेटा ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड आया नहीं कि आंसर तुमने गोल्जी अपरेटस लगाया नहीं। क्लियर?
तो बेटा ये खत्म होता है session. अब हमारे सामने हमारे बहुत ही सीनियर टीचर संगम सर आ रहे हैं, जो आपको कराएंगे Digestion चैप्टर का questions. तो वेलकम सर, आइए आप इनके मार्गदर्शन में बेटा बने रहिए, session को एंजॉय करिए। और मुझे लग रहा है कि सर ज़्यादा देर का session नहीं होगा, अब आधे घंटे का है, तो बेटा आप बने रहिए, फिर उसके बाद अच्छे से टेस्ट दीजिए। सर 2023 की preparation हाँ बेटा करवा देंगे। तो वेलकम सर, थैंक यू बच्चों, बाय बाय, टेक केयर। और जिन्होंने लाइक नहीं मारा एक बार लाइक कर दो जोरदार से। तो ठीक है बेटा, पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, न्यू लाइट इंस्टीट्यूट।
गुड मॉर्निंग बच्चों। चले भाई, बिना लेट किए हुए मिशन को आगे बढ़ाया जाए। तो दोनों लोगों के धुआंधार डिस्कशन के बाद अब कुछ ज़्यादा गुंजाइश बचती नहीं है भाई। चले भाई, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, सिलेक्ट द इनकरेक्ट मैच। बेटा इनकरेक्ट मैच को सिलेक्ट करना है। फिगर पर ध्यान से देखें और मिशन को आगे बढ़ाएं। तो बेटा A part is called as ileum, B part is called jejunum and C part is called oesophagus, C part is called oesophagus, D part is called pharynx, E part is called parotid salivary gland and F is called sub maxillary salivary gland. तो बेटा सारे पार्ट को आइडेंटिफाई किया गया और जरा करेक्ट ऑप्शन को देखें। ए मेजर साइट होती है Absorption की, it is called ileum, it is true. B long coiled middle portion of the large intestine jejunum, बाकी तो सारा केस ठीक है, it is not a part of large intestine, it is part of small intestine. Salivary gland located on the cheek, E parotid gland, parotid gland है, this is called true. Tube passing through the neck diaphragm called oesophagus.
बेटा जरा ध्यान करके बताओ बेटा, इनमें से कौन सा पार्ट है, इनमें से कौन सा पार्ट है जहां सिरोसा एब्सेंट होती है? वो कौन सा पार्ट है एलिमेंट्री केनाल का जहां सिरोसा एब्सेंट होती है? एलिमेंट्री केनाल का कौन सा पार्ट है जहां सिरोसा एब्सेंट होती है? यस अमन शेख, आइसोफेगस। तो आइसोफेगस में सिरोसा एब्सेंट होती है। बेटा इनमें से कौन सा पार्ट है जहां, इनमें से कौन सा पार्ट है जहां की मस्कुलेरिस लेयर ट्रिपल लेयर्ड होती है? कौन सा पार्ट है जहां मस्कुलेरिस लेयर ट्रिपल लेयर्ड होती है? मस्कुलेरिस लेयर ट्रिपल लेयर्ड कहां होती? यस बेटा, स्टमक। स्टमक। मैक्सिमम Absorption बेटा इनमें से कहां Absorption देखने को मिलता है? कौन सा पार्ट है एलिमेंट्री केनाल का जहां Absorption देखने को मिलता है? बेटा कौन से पार्ट में Absorption देखने को मिलता है? Yes Mohammad Shahid, very good बेटा। Absorption हमें देखने को मिलता है जेजुनम और इलियम में, मैक्सिमम Absorption इलियम में देखने को मिलता है। जेजुनम और इलियम दोनों में, और मैक्सिमम Absorption देखने को मिलता है इलियम में। सेलेक्ट द करेक्ट मैचिंग। बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर फोकस करें और जरा करेक्ट मैचिंग को सेलेक्ट करें। तो A is called incisor, B is called canine and C is called premolar and third is called molar. तो जरा करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करें। 102 correct option is Nidhi Sharma D, Anuradha bio C. बेटा सी कहां से होगा जरा ध्यान से देखें। ए इंसीजर है, बी कैनाइन है, सी प्रीमोलर है और डी मोलर है। So correct option is option D. बेटा इनमें से कौन सा टीथ ह्यूमन बीइंग में है जिसका नंबर 8 होगा? बेटा इनमें से कौन से टीथ है जिनका नंबर 8 होगा? ह्यूमन बीइंग में number of teeth eight, eight is, number of teeth 8 कौन कौन से होंगे? कौन कौन से टीथ हैं जिनका नंबर 8 होगा? ह्यूमन बीइंग में कितने टीथ हैं जिनका नंबर 8 है?
Incisor, premolar and incisor. तो देखो भाई 21 23 का अरेंजमेंट तो दो ये है, दो ये है, चारों हाफ में रैमी में आठ आठ होंगे, इंसीजर एंड प्रीमोलर। बेटा ह्यूमन बीइंग में कितने टीथ ऐसे हैं जिनमें तीन रूट पाई जाती हैं? कितने टीथ हैं with three root? In human being how many teeth have three root? How many teeth have three root? Total number of teeth जिसमें तीन रूट होंगे। यस अल्फा बॉय ट्वेल्व, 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 थ्री रूट होंगे ट्वेल्व। बेटा इनमें से कौन सा टीथ होता है जो प्राइमरी डेंटेशन में नहीं पाया जाता? कौन सा टीथ है जो प्राइमरी डेंटेशन में मिसिंग होता है? कौन सा टीथ प्राइमरी डेंटेशन में मिसिंग होता है? कौन सा टीथ प्राइमरी डेंटेशन में मिसिंग होते हैं? यस, प्रीमोलर। तो premolar are absent in primary dentition. Primary dentition एक टू वन जीरो टू अपान टू वन जीरो टू। बेटा ये तो मोलर का रिप्रेजेंटेशन है, मोलर तो है, एक मोलर गायब होता है लेकिन टाइप ऑफ टीथ तो प्रेजेंट है, पर प्रीमोलर एब्सेंट होता है। बेटा ह्यूमन डेंटेशन में कौन, ह्यूमन डेंटेशन में कौन मोनोफियोडांट अरेंजमेंट शो करता है? ह्यूमन डेंटेशन में कौन से टीथ मोनोफियोडांट? ह्यूमन डेंटेशन में कौन से टीथ मोनोफियोडांट होंगे? ह्यूमन डेंटेशन में कौन से टीथ मोनोफियोडांट? मोनोफियोडांट। तो बेटा देखो मोनोफियोडांट तो हो गए प्रीमोलर और एक थर्ड मोलर जो होता है वो मोनोफियोडांट हाफ रैमी में टू वन, मतलब हाफ रैमी में तीन टीथ ऐसे होते हैं जो मोनोफियोडांट और टोटल बारह टीथ मोनोफियोडांट शो करते हैं। Select the correct match, correct matching को सेलेक्ट करो भाई।
तो A is called pyloric part, B is called cardiac part and C is called fundus part and this portion is called as body. Body. तो A fund pyloric, B cardiac, C fundus. A तो A pyloric, B cardiac, C fundus. So correct option is option D. अब बेटा जरा ध्यान से बताना है बेटा, कौन सा पार्ट स्टमक का टुवर्ड डायाफ्राम होता है? कौन सा पार्ट स्टमक का टुवर्ड डायाफ्राम? स्टमक का कौन सा पार्ट डायाफ्राम के पास होता है? स्टमक का कौन सा part? Yes Nidhi Sinha, fundus near diaphragm. बेटा कौन सा पार्ट होता है जहाँ गैस्ट्रो, जहाँ वो कौन सा पार्ट है जिससे मस्कुलर इंस्फिंक्टर जुड़ता है? Muscular sphincter attach with which part? Muscular sphincter कौन से पार्ट से जुड़ता है? मस्कुलर स्फिंक्टर स्टमक के कौन से पार्ट से जुड़ता है? Yes Mohammad Shahid, very good. बेटा muscular sphincter means gastro oesophageal sphincter, और ये जुड़ता है कार्डियक पार्ट से। मस्कुलर स्फिंक्टर जुड़ता है कार्डियक पार्ट से। बेटा स्टमक का कौन सा पार्ट है जो इलियम ड्यूडेनम से जुड़ता है, और कौन सा पार्ट ड्यूडेनम से जुड़ता है? स्टमक का कौन सा पार्ट ड्यूडेनम से? पाइलोरिक, पाइलोरिक, पाइलोरिक। बेटा वो कौन सा इंस्फिंक्टर है जो पाइलोरिक को ड्यूडेनम से सेपरेट कराता है? Sphincter present in pyloric part of stomach and duodenum. Stomach जो, स्टमक जो पाइलोरिक, यस विद्युत, पाइलोरिक स्फिंक्टर, पाइलोरिक स्फिंक्टर। बेटा जो स्टमक होता है उसका शेप कैसा होता है? What is the shape of stomach? बेटा स्टमक का शेप कैसा होता है? स्टमक का शेप कैसा होता है? Yes, J shape. Alimentary canal का कौन सा पार्ट सी शेप होता है? एलिमेंट्री केनाल का कौन सा पार्ट सी शेप होता है? Part of alimentary canal which is C shape, C shape, yes duodenum.
Duodenum. Select the incorrect matching. Incorrect matching को जरा सेलेक्ट करना है, इनकरेक्ट मैचिंग को सेलेक्ट करना है। चलो भाई ध्यान से देखो, inner most layer called mucosa, B called sub mucosa and C called longitudinal muscles, D called circular muscles. ये हो गई मस्कुलेरिस लेयर और जो आउटर लेयर ये हो गई सिरोसा। अब जरा इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग जरा सेलेक्ट करें बेटा। ए म्यूकोसा है, क्या ये माइक्रोविलाई फॉर्म करती? ए म्यूकोसा है, ये माइक्रोविलाई फॉर्म करती, this is true. B सब म्यूकोसा है, have blood and lymph vessel, this is true. D inner circular muscles हैं, डी इनर सर्कुलर मसल्स हैं, this is also true. Serosa outer most, most layer होती है, मीजोथीलियम कहलाती है, बट बेटा ये मोस्ट कनेक्टिव टिश्यू नहीं रखती है, ये सम कनेक्टिव टिश्यू रखती है। So correct option is yes Vidyut, some connective tissue. बेटा क्या हमको मालूम है कि कौन से कनेक्टिव टिश्यू देखने को मिलते हैं? बेटा which type of connective tissue present in serosa layer? Which type of connective tissue present in serosa layer? कौन से यस, हर्ष नारायण शुक्ला, मोहम्मद शाहिद, बेटा एरियोलर टिश्यूज। बेटा कौन सी एपिथेलियम देखने को मिलती है? कौन सी एपिथेलियम सिरोसा? कौन सी epithelium serosa? Mohammad Shahid, very good बेटा, स्क्वामस एपिथेलियम, स्क्वामस एपिथेलियम। बेटा कौन सी लेयर है जिसमें blood vessel, blood vessel, lymph और ग्लैंड देखने को मिलती है? गट की कौन सी लेयर है जिसमें ब्लड वेसल, लिम्फ और ग्लैंड देखने को मिलती हैं? ब्लड वेसल, लिम्फ और ग्लैंड कहां देखने को मिलती हैं?
सब म्यूकोसा, सब म्यूकोसा, सब म्यूकोसा। बेटा ये दो तीन ब्लड वेसल और लिम्फ वेसल ग्लैंड ये म्यूकोसा में भी देखने को मिलती है और सब म्यूकोसा में भी देखने को मिलती है। सब म्यूकोसा में नर्व सेल पाई जाती है और म्यूकोसा में नर्व सेल एब्सेंट होती है। Mucosa as well as sub mucosa both have lymph vessel, blood vessel, gland, but only nerve cell absent in mucosa, present in submucosa. Yes, Gagandeep Singh Patel. Select the correct match. बेटा करेक्ट मैचिंग को सेलेक्ट करना है। तो ए तो हो गया बेटा वेन, बी हो गई क्रिप्ट, सी हो गया, बी हो गई क्रिप्ट और सी हो गई आर्टरी, आर्टरी और डी हो गई लैक्टियल और ई हो गई विलाई। आप जरा करेक्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करें। A vein, B crypt, lacteal, E villi. तो ए वेन है, बी क्रिप्ट है, डी लैक्टियल है और ई विलाई है। So correct option is option first. अरे भाई डी नहीं है, ध्यान से देखो। ओ हो हो बेटा इसको सी कर लेना है ना। Select the correct matching, figure को आइडेंटिफाई, वो बेटा दोनों को, दोनों ऑप्शन सेम हो गए तो फर्स्ट भी हो सकता था, डी भी हो सकता था। अगर हम उसको सी कर लेते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन बना रहेगा। सेलेक्ट द करेक्ट मैचिंग, बेटा फिगर को आइडेंटिफाई करें और करेक्ट मैचिंग को जरा सेलेक्ट करें। तो A is called as a cystic duct, duct of gall bladder. B is called duct of liver, which is called hepatic duct. C is called common bile duct and D is called pancreatic duct. अब जरा करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करें भाई। 106 correct option is option B.
बेटा हिपैटोपैंक्रियाटिक डक्ट, हिपैटोपैंक्रियाटिक डक्ट की ओपनिंग कौन से इंस्फिंक्टर से गार्ड होती है? Sphincter present in opening of hepatopancreatic duct, कौन सा स्फिंक्टर? यस अनुराधा बायो, विद्युत, Nidhi Sharma, sphincter of Oddi, sphincter of Oddi. बेटा पैंक्रियास, पैंक्रियास एक्सोक्राइन ग्लैंड होती है या इंडोक्राइन ग्लैंड होती है? Pancreas is a exocrine gland और endocrine gland? Pancreas is a exocrine gland और इंडोक्राइन ग्लैंड, बोथ। इसलिए इसे ड्यूल ग्लैंड भी कहते हैं, हीट्रोक्राइन ग्लैंड भी कहते हैं। 99% एक्सोक्राइन होती है, यूनिट एसनी कहलाती है, और 1% इंडोक्राइन आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस, बोथ। चले भाई क्वेश्चन नंबर 1, सकस इंट्रिकस इज रिफर्ड एज। बेटा किसे सकस इंट्रिकस कहा जाता है? सकस इंट्रिकस को आप किस तौर पर जानते हैं? Succus entericus also called as a, तो बेटा succus entericus is called as a intestinal juice. It is secreted by intestinal gland which is a secretion of goblet cell, Paneth cell and Brunner's gland. तीन ग्लैंड का सीक्रीशन बनाता है इंटेस्टाइनल जूस, और यही जूस फाइनल प्रोडक्ट बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। गैस्ट्रिक जूस गैस्ट्रिक ग्लैंड से सीक्रेट होता है। काइम फूड का वो फॉर्म होता है जो स्टमक में होता है। पैंक्रियाटिक जूस पैंक्रियास से सीक्रेट होता है। तो succus entericus is called as a intestinal juice. Sphincter of Oddi is present at, बेटा स्फिंक्टर ऑफ ओडी कहां पाया जाता है? यस अहमद खान, बेटा first sphincter of Oddi present in, तो स्फिंक्टर ऑफ ओडी पाया जाता है जो हिपैटोपैंक्रियाटिक डक्ट होती है जो ड्यूडनम में खुलती है, इसकी ओपनिंग स्फिंक्टर ऑफ ओडाई गार्ड करती है। तो it is not present in ileocaecal junction, not in jejunum duodenum, not gastroesophageal junction, it is present in hepatopancreatic duct. Yes Sandeep Pal, Ahmad Khan, Meenakshi Patel.
Identify the correct statement reference to human digestive system. Human digestive system के अकॉर्डिंग कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, जरा आइडेंटिफाई करें। तो बेटा करेक्ट स्टेटमेंट को ध्यान में देना है। फर्स्ट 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 तो देखो भाई, serosa inner most layer alimentary canal की नहीं होती, it is outer most. So this statement is false. Ileum opens into small intestine, ये स्मॉल नहीं लार्ज इंटेस्टाइन में खुलती है। So this statement is also for. Vermiform appendix rise from duodenum, duodenum, no, it is part of caecum. So this statement is also false. But ileum is a highly coiled part of the small intestine. बेटा वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स फंक्शनल ऑर्गन है या वेस्टिजियल ऑर्गन है? Vermiform appendix is a functional organ और vestigial organ? Vermiform appendix is a functional organ और vestigial organ? Yes, it is a vestigial organ. बेटा it is a normal organ और lymphoid organ? It is normal organ और lymphoid organ? Vermiform appendix is a lymphoid organ और normal organ? Yes Mohammad Said, lymphoid organ, lymphoid organ. The enzyme enterokinase helps in conversion of, कौन सा एंजाइम एंटीरोकाइनेस एंजाइम किसके कन्वर्जन में मदद करता है? एंटीरोकाइनेस एंजाइम किसके क-, या सेलुलोज डाइजेशन कराता है भाई अमन से? तो देखो भाई सीजनोजिन से सीजन ऐसा कोई एंजाइम मिला ही नहीं बॉडी में। और पेप्सिनोजिन में का पेप्सिन में कन्वर्जन एचसीएल की प्रेजेंस में, प्रोटीन इनटू पॉलीपेप्टाइड, अरे प्रोटीन भी पॉलीपेप्टाइड होती ही है, तो ये तो कन्वर्जन पॉसिबल ही नहीं। ट्रिप्सिनोजिन को ट्रिप्सिन में बदलने वाला एंजाइम। फोर्थ, बेटा वो कौन सा एंजाइम है, वो कौन सा एंजाइम है जो प्रोटीन डाइजेशन, वो कौन सा एंजाइम है जो प्रोटीन डाइजेशन नहीं कराता लेकिन हेल्प करता है? वो एंजाइम जो प्रोटीन को ब्रेक कराने में मदद नहीं करता पर प्रोटीन के डाइजेशन में मदद करता है।
वो कौन सा एंजाइम है जो प्रोटीन को ब्रेक नहीं कराता बट प्रोटीन डाइजेशन में मदद करता है? Yes, enterokinase. Match the following structure with their respective location in organ. जरा स्ट्रक्चर को उनके लोकेशन के साथ आइडेंटिफाई करना है, मैच कराना है। तो बेटा ग्लीसन कैप्सूल प्रोटेक्टिव कवर है लीवर की फंक्शनल यूनिट का, कनेक्टिव टिश्यूज से मिलकर बनता। आइसलेट ऑफ लैंगरहैंस पेंक्रियास में देखने को मिलती, ब्रूनर्स ग्लैंड ड्यूडनम में मिलता है और क्रिप्ट ऑफ लबरकन स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं। So correct matching is D. बेटा ड्यू ब्रूनर्स ग्लैंड म्यूकोसल ग्लैंड होती है या सब mucosal gland? Brunner's gland is a mucosal gland और सब mucosal gland? Brunner's gland is a mucosal और सब म्यूकोसल? यस, सब म्यूकोसल। बेटा क्या सीक्रेट करती है? Brunner's gland secrete which component? Is is सब म्यूकोसल सीक्रेट। क्या सीक्रेट करती है भाई? ब्रूनर्स ग्लैंड क्या सीक्रेट करती है? Mucus. Identify the cell whose secretion protect lining of GI tract from the various enzyme. वो कौन सी ग्लैंड है जिसका सीक्रीशन जीआई ट्रैक्ट को एंजाइमेट, एंजाइमेटिक एक्शन से बचाता है? यस कृष्णा गुप्ता, कौन सी सेल है? तो बेटा जीआई ट्रैक्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए म्यूकस चाहिए और म्यूकस को सीक्रेट करने वाली सेल होती है गोबलेट सेल। अब बेटा गोबलेट सेल म्यूकोसल सेल है या ना, या सब mucosal? Goblet cell is a mucosal और सब mucosal? Goblet cell is a mucosal और सब म्यूकोसल? म्यूकोसल। बेटा यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर? यूनिसेलुलर और यस समन से बाइकार्बोनेट आल्सो। बेटा यूनिसेलुलर और multi cellular? Unicellular. Match the item given column first with the column second, choose the correct option.
तो rennin milk protein digestive enzyme है, फ्रक्टोज फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट से एब्जॉर्ब होगा, एंटीरोकाइनेस ट्रिप्सिनोजिन को का एक्टिवेटर है, ऑक्सेंटिक सेल रिस्पॉन्सिबल है, विटामिन ऑक्सेंटिक सेल का सीक्रीशन रिस्पॉन्सिबल है विटामिन बी ट्वेल्व के Absorption में। तो seven correct of matching is D D D, very good. बेटा विटामिन टी बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब कराने के लिए कौन से फैक्टर की रिक्वायरमेंट होती है? कौन सा फैक्टर विटामिन बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब कराता है? A factor responsible for absorption of vitamin B twelve, S C I F, Castle intrinsic factor. बेटा ह्यूमन बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व कहां सिंथेसाइज होता है? ह्यूमन बॉडी में विटामिन ट्वेल्व कहां सिंथेसाइज होता है? ह्यूमन बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व कहां सिंथेसाइज हो सकता है? ह्यूमन बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व कहां सिंथेसाइज होता है? तो बेटा याद करेंगे जो सीकम में सिम्बियोटिक बैक्टीरिया पाए जाते हैं वो क्या बनाते हैं? विटामिन बी ट्वेल्व। सीकम में पाए जाने वाले सिम्बियोटिक बैक्टीरिया, सीकम में पाए जाने वाले सिम्बियोटिक बैक्टीरिया विटामिन बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब कर बनाते हैं। Which type of, which of the following term describe human dentition? बेटा ह्यूमन डेंटेशन के लिए करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा? ह्यूमन डेंटेशन के लिए करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा? तो देखो भाई ह्यूमन बीइंग में होमोडांट अरेंजमेंट नहीं मिलता, होमोडांट अरेंजमेंट नहीं मिलता, प्लूरोडांट अरेंजमेंट नहीं मिलता, तो केवल मिलेगा क्या? थीकोडांट। बेटा अगर टीथ जॉ सॉकेट में लगे, अगर टीथ जॉ सॉकेट में लगे तो अरेंजमेंट थीकोडांट, टू टाइप रिप्लेसमेंट तो डेफियोडांट, फोर डिफरेंट टाइप के टीथ मिले तो इन्हें हीट्रोडांट कहा गया। तो correct sequence of the dentition in human being is thecodont, diphyodont and heterodont. Which of the following gastric cell indirectly help in erythropoiesis? कौन सी सेल इनडायरेक्टली इरिथ्रोपोइसिस को इफेक्ट करती है?
कौन सी सेल इनडायरेक्टली इरिथ्रोपोइसिस को हेल्प करती है? D D D D D. चले भाई, तो देखो भाई, इरिथ्रोपोइसिस के लिए हमें जरूरत पड़ती है वो सेल जो ह्यूमन बॉडी में एफ ई थ्री को एफ ई टू में बदलती है। ये क-, ये कन्वर्जन कास्टल इंट्रिंसिक फैक्टर, ये कन्वर्जन, ये कन्वर्जन बेटा एच सी एल की प्रेजेंस में होता है और जो ये एच सी एल है ये सीक्रेट होता है पेराइटल सेल और ऑक्सेंटिक सेल की प्रेजेंस से। तो पेराइटल सेल सीक्रेट करता है एच सी एल को, जो फेरिक को फेरस में, फेरस को फेरिक में बदलती है, और ये आयरन जरूरी होता है हीमोग्लोबिन। अगर एच सी एल की कमी हो जाती है तो एनीमिया देखने को मिलती है। Next, which cell of the crypt of Lieberkuhn secrete antibacterial lysozyme? Crypt of Lieberkuhn की कौन सी सेल लाइसोजाइम सीक्रेट कर? यस, पर्नेशियस अमेनिया, वेरी गुड बेटा। कौन सी सेल क्रिप्ट ऑफ लबरखन की एंटीबैक्टीरियल लाइसोजाइम सीक्रेट करती है? विद्युत, वेरी गुड बेटा। It is called as a Paneth cell. ये सीक्रेट करती है antibacterial enzyme which is called lysozyme. बेटा ये लाइसोजाइम और कौन सी ग्लैंड के सीक्रीशन में मिलता है? Lysozyme also present in secretion of which gland? Lysozyme और कौन से ग्लैंड के सीक्रीशन में मिलता है? लाइसोजाइम और कौन से ग्लैंड की सीक्रीशन में? हर्ष नारायण शुक्ला, वेरी गुड बेटा। ये हमें सलेवरी ग्लैंड के सीक्रीशन में भी देखने को मिला है। तो zymogen cell inactive protein digest protein enzyme secreted cells होती हैं, कूफर सेल फैगोसाइटिक सेल होती हैं, लीवर में पाई जाती हैं। Which of the following option best represent the enzyme composition of pancreatic juice? इनमें से कौन सा एंजाइम कंपोजिशन पैंक्रियाटिक जूस में देखने को मिलता है? कौन सा एंजाइम कंपोजिशन पैंक्रियाटिक जूस में देखने को मिलता है?
पैंक्रियाटिक जूस में कौन सा कॉम्बिनेशन मिलता है? तो देखो भाई, पैंक्रियाटिक जूस में पेप्सिन नहीं मिलता, पेप्सिन गैस्ट्रिक जूस का पार्ट है, तो फर्स्ट ऑप्शन चला गया। दूसरे ऑप्शन में भी हमें क्या मिल गया? पेप्सिन, तो ये दूसरा ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया। क्योंकि गैस्ट्रिक जूस में रेनिन भी मिलता है इसलिए ये फोर्थ ऑप्शन भी चला गया। तो अब अपने पास बच क्या गया? Third option, lipase, amylase, trypsinogen, procarboxypeptidase. बेटा कौन सा एंजाइम है जो सलेवरी ग्लैंड, कौन सा एंजाइम है जो सलेवरी ग्लैंड सीक्रीशन में भी मिलेगा, गैस्ट्रिक ग्लैंड सीक्रीशन में भी मिलेगा, पैंक्रियास के सीक्रीस पैंक्रियाटिक जूस में भी मिलेगा और इंटेस्टाइनल जूस में भी मिलेगा। कौन सा एंजाइम है जो सब में देखने को मिलेगा? कौन सा? मोहम्मद शाहिद, वेरी गुड बेटा। एमाइलेज नहीं होता भैया, गैस्ट्रिक जूस में एमाइलेज नहीं है, लेकिन सब में लाइपेस की प्रेजेंस होती है, भले एक्टिवेट हो या इनएक्टिवेट हो। लिंगुअल लाइपेस सलेवरी ग्लैंड में, गैस्ट्रिक लाइपेस गैस्ट्रिक जूस में पाया जाता है। पैंक्रियाटिक लाइपेस भी आपने एक्शन में देखा है और इंटेस्टाइनल लाइपेस भी देखा है। A baby boy is 2 year admitted to play school, school and passes the dental checkup. Dentist observed that the boy had 20 teeth, which teeth were absent. बेटा छोटे बच्चे में 20 दांत पाए गए, हम लोगों ने डिस्कस किया था अभी कौन से दांत मिसिंग होते हैं। तो प्राइमरी डेंटेशन में कौन से टीथ मिसिंग होते हैं? प्राइमरी डेंटेशन में कौन से टीथ मिसिंग होते हैं? प्राइमरी टीथ में कौन से, प्राइमरी डेंटेशन में कौन से, यस डिस्कस कर चुके थे, प्रीमोलर एब्सेंट होते हैं। Which hormone is, which hormone do not stimulate production of, which hormone do stimulate the production of pancreatic juice and bicarbonate? कौन सा हार्मोन पैंक्रियाटिक जूस बाइकार्बोनेट के सीक्रीशन को स्टिमुलेट करता है? 13। तो देखो भाई, इंसुलिन का कोई रोल नहीं, एपिनेफ्रिन का कोई रोल नहीं, ग्लूकेगन का कोई रोल नहीं, cholecystokinin and secretin responsible for pancreatic juice and bicarbonate.
Which of the following is following guard the opening of hepatopancreatic duct into duodenum? हम लोग ऑलरेडी इसको डिस्कस कर चुके हैं, it is case of sphincter of Oddi. Vidyut fourteenth B. The stomach gastric acid is secreted by, बेटा स्टमक में गैस्ट्रिक एसिड का सीक्रीशन कौन करता है? स्टमक में गैस्ट्रिक एसिड का सीक्रीशन कौन करता है? In the stomach gastric acid, gastric acid का मतलब हो गया एचसीएल, और एचसीएल का सीक्रीशन कौन करता है? Parietal cell और oxyntic cell. The enzyme that is not present in succus entericus, बेटा कौन सा, कौन सा एंजाइम सकस इंट्रिकस में नहीं पाया जाता? कौन सा एंजाइम सकस इंट्रिकस में नहीं पाया जाता? देखो भाई, न्यूक्लियोसाइडेस, न्यूक्लियोसाइडेस न्यूक्लियोसाइड को पेंटोज शुगर और नाइट्रोजनस बेस में तोड़ता है और ये सकस इंट्रिकस में पाया जाता। लाइपेस सकस इंट्रिकस में पाया जाता, डाइसैकेराइडेस माल्टेस पाया जाता, लेकिन न्यूक्लियस का पाया जाना पैंक्रियाटिक जूस की प्रॉपर्टी है, तो इंटेस्टाइन सकस इंट्रिकस में न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। यह Shalini Singh, Meenakshi Patel D. Next, the primary dentition human differ from permanent dentition in, in not having the following type of teeth. बेटा प्राइमरी डेंटेशन परमानेंट डेंटेशन से डिफर होता है क्योंकि प्राइमरी डेंटेशन में कौन से टीथ नहीं मिलते? प्राइमरी डेंटेशन में कौन? Yes, premolar. Gastric juice of infant contain, बेटा बच्चों के गैस्ट्रिक जूस में कौन से एंजाइम की प्रेजेंस होती है? बच्चों के गैस्ट्रिक जूस में कौन सी एंजाइम की प्रेजेंस होती है? बेटा वहां टाइप ऑफ टीथ की बात पूछी जा रही, नंबर ऑफ टीथ की नहीं, इसलिए हम लोग मोलर को कंसीडर नहीं करेंगे, मोलर तो पाए गए हैं दो।
यस, तो देखो भाई गैस्ट्रिक जूस में एमाइलेज देखने को नहीं मिलता, गैस्ट्रिक जूस में माल्टेज देखने को नहीं मिलेगा और गैस्ट्रिक जूस में न्यूक्लियस देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन पेप्सिनोजिन मिलेगा, लाइपेस मिलेगा, रेनिन मिलेगा। So gastric juice of infant contain rennin. बेटा कौन सा एंजाइम मिल्क प्रोटीन डाइजेस्टिव, कौन सा एंजाइम मिल्क प्रोटीन डाइजेशन में मदद करता है? कौन सा enzyme milk milk protein digestive? Rennin. तो rennin responsible for milk protein. बेटा जो काम रेनिन बच्चों में करता है, जो काम रेनिन बच्चों में करता है, बड़ों में वही काम कौन सा एंजाइम करता है? रेनिन जो काम बच्चों में करता है वही बड़ों में कौन करता है? काइमोट्रिप्सिन। यस हर्ष नारायण शुक्ला, वही काम बड़ों में काइमोट्रिप्सिन करता है। और आज का last question, which of the following statement is not correct? बेटा इनमें से नॉट करेक्ट स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है। तो oxyntic cells are present in mucosa of stomach and secrete HCl। तो oxyntic cell mucosa of stomach में पाई जाती है, HCl को सीक्रेट करती है। Acini are present in pancreas and secrete carboxypeptidase. बेटा एसनी एक्सोक्राइन पार्ट की यूनिट है पैंक्रियास में और वो पैंक्रियाटिक जूस को सीक्रेट करती जिसमें कार्बोक्सीपेप्टिडेज पाया जाता है। ब्रूनर्स ग्लैंड प्रेजेंट होती है सब म्यूकोसा ऑफ स्टमक, स्टमक में नहीं है और सीक्रेट पेप्सिनोजिन, ये पेप्सिनोजिन को सीक्रेट नहीं करती, ये म्यूकस को सीक्रेट करती है। So C option is false और हमें इनकरेक्ट ही देखना है। और goblet cell mucosa of intestine में पाई जाती है जो म्यूकस को सीक्रेट करती है। This statement is also true. तो क्वेश्चन नंबर 19, इनकरेक्ट स्टेटमेंट इज सी। तो बच्चों ये था कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ आपके टेस्ट की तैयारी कराने का उद्देश्य। तो थैंक यू सो मच बेटा इतने समय तक साथ देने के लिए। तो बेस्ट ऑफ लक फॉर आज के टेस्ट के लिए। तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट मिशन के साथ। Thank you so much.